हेलो एंड welcome, स्वागत है आप लोगों का। उम्मीद है कि आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे, आप लोगों की तैयारी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। मेरा नाम है गौरव शर्मा और हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं tribes of MP, Madhya Pradesh की जो जनजातियां हैं इनके बारे में हर एक तथ्य को, हर एक फैक्ट को हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। तो स्वागत है आप लोगों का। ये एक ऐसा सेशन है जिसमें आप लोग जनजाति से संबंधित हर एक फैक्ट को, हर एक पॉइंट को यहीं से कवर करके जाएंगे। जब भी हम लोग मध्य प्रदेश की जनजातियों का डेटा सर्च करते हैं या ट्राइब ऑफ एमपी को पढ़ने की कोशिश करते हैं तो हमको सामान्यतः एक अधूरा डेटा मिलता है, एक कम डेटा आपको देखने को मिलता है। हमारा यही प्रयास रहेगा कि इस लेक्चर में हम हर एक फैक्ट को आपके सामने लेकर आएं। ये जो लेक्चर है, आने वाला आपका जो पेपर है 24 अप्रैल, 24 अप्रैल को mppsc prelims का जो पेपर होगा, इसी के साथ में MP PSI, MP constable, पटवारी, हर एक जगह आपको ये हेल्प करने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं कहानी को। हम लोग क्या देखेंगे सर, सबसे पहले हम यहाँ पर जानेंगे सामान्य परिचय। सबसे पहला अपना जो तरीका है वो यही है कि हम लोग देखते हैं सामान्य परिचय, जिसको आप लोग कहते हैं general introduction. General introduction about tribe, कि बेसिकली ट्राइब आपके पास होते क्या है। फिर हम लोग यहाँ पर देखेंगे इनके जो संवैधानिक प्रावधान हैं। फिर हम लोग यहाँ पर देखेंगे जो आपके संवैधानिक प्रावधान हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो जनजातियां हैं, इन जनजातियों के लिए क्या प्रावधान आपके पास किया गया है। संवैधानिक प्रावधान के बाद हम लोग देखेंगे जनगणना, जो मध्य प्रदेश की जनगणना है कि इस जनगणना में इनका क्या स्थान है, कि किसकी आबादी सबसे ज्यादा है, किसकी आबादी सबसे कम है। जनरल इंट्रोडक्शन हम लोग यहाँ पर देखेंगे। जनरल इंट्रोडक्शन आप इसको कह सकते हैं। दूसरे नंबर पर हम लोग देखेंगे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन। कॉन्स्टिट्यूशनल आपके जो प्रोविजंस हैं, इन प्रोविजंस को यहाँ पर जानेंगे रिलेटेड जनजाति। सेंसस में इनका जो डेटा है, ये डेटा आपको यहाँ पर बताएंगे। और इसके बाद फिर हम लोग आगे जाके देखेंगे कि जो बैकवर्ड tribes हैं, है ना, इसके बाद हम लोग देखेंगे कि जो हमारी स्पेशल बैकवर्ड tribes हैं मध्य प्रदेश की, अति पिछड़ी जनजाति हैं, ये कौन है, अति पिछड़ी जनजातियों के बारे में जानेंगे। और उसके बाद हम एक मैप देखेंगे पूरा मध्य प्रदेश की जनजातियों का कि कहाँ पर कौन सी जनजाति आपके पास निवास करती है, नक्शा आपको बताएंगे। और नक्शा के बाद हम लोग देखेंगे एमपी की जो ट्राइब है, एमपी की जो जनजातियां हैं, इनको हम लोग पढ़ना स्टार्ट करेंगे। और इसके बाद हम लोग यहाँ पर देखेंगे जो जनजाति आपके पास व्यक्तित्व हैं, इन व्यक्तित्व के बारे में। और इसके बाद इसी क्लास में हम आपको सॉल्व कराएंगे जनजातियों से संबंधित जो भी आपके पास एमसीक्यू होते हैं वो सारे के सारे एमसीक्यू।
तो अपना ये पढ़ने का तरीका रहेगा। सबसे पहला सामान्य परिचय, जनरल इंट्रोडक्शन, पता होना चाहिए कि जनजाति है क्या, कहाँ से आई, ये सब कुछ, ये होते कौन है, ये हम लोग देखें। इसके बाद फिर हम लोग देखेंगे संवैधानिक प्रावधान। अगर संविधान आप लोगों के लिए बनाया गया है तो हर एक व्यक्ति के लिए बनाया गया है, सबके लिए बनाया गया है। इनके लिए क्या व्यवस्था की गई है, ऐसे कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं, ऐसे कौन-कौन से अनुच्छेद हैं जो जनजातियों से संबंधित हैं और भारत के संविधान में उनका वर्णन आपके पास किया गया है। आफ्टर दैट हम लोग देखेंगे जनगणना, जैसे कौन सा ऐसा जिला है जहां सर्वाधिक जनजाति पाई जाती है, कौन सी जनजाति बड़ी है, कौन सी छोटी है, यह आपको बताया जाएगा। और फिर हम बात करेंगे बैकवर्ड, स्पेशल बैकवर्ड tribes, अति पिछड़ी जनजाति आपने देखा होगा, स्पेशल बैकवर्ड ट्राइब, अति पिछड़ी जनजाति मध्य प्रदेश के संदर्भ में मैप आपको बताएंगे, एक नक्शा बताएंगे कौन सी जनजाति कहाँ पाई जाती है। फिर हम लोग एमपी के tribes के बारे में बात करेंगे, जैसे कि भील, बैगा, बहरिया, सहरिया, ठीक है, ये जो कुछ इंपॉर्टेंट जनजाति हैं इनके बारे में हर एक तथ्य को सीखेंगे। और उसके बाद हम जनजाति व्यक्तित्व और फिर हम लोग बात करेंगे जो एमसीक्यू है, इनसे संबंधित जितने भी आपके पास क्वेश्चन हो सकते हैं सब कुछ आपको यहाँ पर बताया जाएगा। चलिए भाई शुरू करते हैं कहानी को, देखते हैं इनका सामान्य परिचय। देखिए सबसे पहले तो आप ये समझिए कि जो जनजाति है, ये जनजाति है क्या, ठीक है। सबसे पहले तो यही हमारे सामने क्लियर नहीं है कि जनजाति शब्द आपके पास होता क्या है। ये जो जनजाति शब्द है, इस जनजाति शब्द के जो प्रतिपादक हैं, ये जनजाति जो शब्द आपके पास दिया गया है वह दिया गया है ठक्कर बप्पा के द्वारा, ठीक है। ठक्कर जो बप्पा है, इन ठक्कर बप्पा ने बोला है, ये शब्द दिया है आपके पास जनजाति, याद रखिएगा। अब ये जो शब्द आपको देखने को मिलता है हमारे संविधान में आ जाता है, कहीं ना कहीं सामान्यतः आपको देखने को मिल जाता है, लेकिन प्राचीन काल में हम इनको जानते थे किसके नाम से, आदिवासी के नाम से। जो भी आपके पास जनजाति हैं इनको हम लोग जानते थे आदिवासी के नाम से, याद रखिएगा, आदिवासी कहते थे। और आदिवासी आपके पास जो शब्द है, इस आदिवासी शब्द का अपने आप में एक मीनिंग होता है। आदि का मतलब होता है सर प्राचीन, आदि का मतलब होता है आपके पास प्राचीन, प्राचीन जैसा आप लोग कह सकते हैं ओल्ड, या जिसको हम लोग कहते हैं शुरुआत, जहां से किसी चीज की शुरुआत हुई है, स्टार्टिंग हुई है। और वासी का मतलब आपके पास यहाँ पर होता है रहने वाले, रहने वाले। तो आदिवासी का सीधा सा मतलब आपके पास क्या है सब, वो ये है कि आदिवासी उनको बोला जाता है, उस वर्ग को, उस समूह को कहते हैं जो प्राचीन काल से, जो परंपराओं की जब से शुरुआत हुई है, मानव सभ्यता की जब से शुरुआत हुई है, वहां से आपके पास वो रह रहे हैं, वो आदिवासी हैं। क्योंकि आदि शब्द का मतलब होता है प्राचीन, इसका मतलब होता है ओल्ड, इसका मतलब होता है बिगिनिंग, इसका मतलब होता है स्टार्टिंग। वहां से जहां से मानव सभ्यता की उत्पत्ति हुई उसी समय से ये लोग यहाँ पे निवासरत हैं, इसीलिए हम इनको क्या कहते हैं, आदिवासी कहते हैं। हम आदिवासी शब्द का मतलब बेटा कभी भी निम्न नहीं होता, छोटा नहीं होता। हमारी मानसिकता काफी ज्यादा छोटी हो चुकी है, काफी बहुत छोटे लोग हम यहाँ पर बन गए हैं मानसिकता के आधार पर, इसी <coughs> इसीलिए आदिवासी को हम लोग क्या कहते हैं, छोटा बोलते हैं। क्योंकि आदिवासी शब्द का मीनिंग तो वो लोग हैं जो पुराने समय से रह रहे हैं और वैसे के वैसे अभी भी बने हुए हैं, हम उनको यहाँ पर क्या कहते हैं, आदिवासी कहते हैं, याद रखिएगा। तो आदिवासी क्यों कहते हैं सर? क्योंकि ये प्राचीन काल से आपके पास रहने वाले हैं। हमारे जो महात्मा गांधी हैं, इन महात्मा गांधी के द्वारा जो जनजाति हैं इनके लिए गिरही शब्द का प्रयोग किया गया था। आपसे कोई पूछेगा कि जो गिरही शब्द है, ये गिरही शब्द किसने यूज किया है? महात्मा गांधी ने किया है। और इसका मीनिंग क्या होता है सर? इसका मीनिंग होता है वह वर्ग जो पर्वतों में निवास करता है। देखिए प्राचीन काल में जितनी भी हमारी जनजाति थी, जितने भी आपके tribes हुआ करते थे, ये पर्वत, माउंटेन और हिल्स में ही तो रहते थे, इसीलिए गिरही शब्द प्रयोग किया है महात्मा गांधी ने। अनुसूचित जनजाति आप जिनको कहते हैं, जनजाति आप इनको जिसे कहते हैं या आदिवासी जिसे कहते हैं। आदिवासी का मतलब देखो बेटा क्या है, प्राचीन है, ओल्ड, सबसे मानव सभ्यता की शुरुआत हुई वहां से रहने वाले। जनजाति शब्द की अगर हम लोग बात करें तो ये हमारे ठक्कर बप्पा इसके प्रतिपादक हैं। ठक्कर बप्पा ने इसका प्रतिपादन किया है और इन्होंने ही एक वर्ग, एक ऐसा वर्ग जो जंगल में आपके पास रहता है, जंगल में रहने वाला जो समूह है उसको इनके द्वारा जनजाति बोला गया। तो जनजाति शब्द के प्रतिपादक कौन है? आप बताएंगे ठक्कर बप्पा। ठक्कर बप्पा कौन है? ठक्कर बप्पा को जो जनजाति है ये अपना मसीहा मानते हैं, याद रखिए मसीहा या आप लोग कह सकते हैं ये इनके फादर रहे हैं जनजातियों के। आदिवासी शब्द का मीनिंग क्या होता है सर? आदिवासी शब्द का मीनिंग होता है प्राचीन काल से रहने वाले लोग, और महात्मा गांधी ने इनको गृही शब्द यहाँ पर बोला है। क्या बोला है महात्मा गांधी ने? गृही शब्द से इनको यहाँ पर संबोधित किया है, याद रखिए। तो जनजाति शब्द के बारे में आपको पता चल गया है, आदिवासी शब्द का मीनिंग आपको पता चल गया है और गृही शब्द का मतलब आपको पता चल गया है कि गृही शब्द आपके पास क्या होता है, याद रखिए। ठीक है भाई, चलो अब देखो प्रैक्टिकली ये क्या होते हैं, आप जरा इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। हमारा जो संविधान है, हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, इस संविधान में जनजातियों के लिए एक शब्द लिखा गया है। संविधान में एक शब्द लिखा गया है एसटी। देखो बेटा, एसटी का मतलब होता है अनुसूचित अनुसूचित जनजाति। इसका मतलब आप समझिएगा, गलत नहीं होता है जिस तरीके से आप इसको गलत प्रयोग करते हैं, अनुसूचित जनजाति। और एक शब्द होता है एससी, एससी का मतलब होता है अनुसूचित जाति, इसका मीनिंग होता है अनुसूचित जाति, याद रखिएगा। अब ये जाति और जनजाति में पहले तो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, तो प्लीज आप इसको क्लियर कर लीजिए। पहले आप इसको क्लियर कर लें कि अनुसूचित जाति का मतलब आपके पास क्या होता है। अनुसूचित जाति का मतलब होता है एससी और अनुसूचित जनजाति का मतलब क्या होता है सर, इसका मतलब होता है आपके पास एसटी। अब कंफ्यूज मत होना, ये एससी और एसटी किस आधार पर है, आप जरा इसको समझिए। देखो, भारत के संविधान में चार आपके पास व्यवस्थाएं दी गई हैं। एक व्यवस्था को आप लोग यहाँ पर जानते हैं जनरल के नाम से, एक व्यवस्था को आप लोग यहाँ पर जानते हैं ओबीसी के नाम से, एक व्यवस्था को आप लोग जानते हैं एससी के नाम से और एक व्यवस्था को आप लोग जानते हैं एसटी के नाम से। ये जो व्यवस्थाएं हैं, ये जो हमने स्ट्रक्चर यहाँ पर बनाया है, जो सिस्टम हमने यहाँ पर बनाया है, इस सिस्टम को लेकर लोगों की सोच थोड़ी सी गलत है। लोगों को ऐसा लगता है कि हम जनरल में आते हैं मतलब हम लोग सुप्रीम हैं, हमको, हम लोग सब कुछ हैं। ओबीसी वालों को लगता है हम छोटे भगवान, इनको लगता है कि हमारा कोई वजूद ही नहीं है, ऐसा नहीं है। ये जो चार कैटेगरी यहाँ पर बनाई गई हैं, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी, इसके पीछे आधार है सर। इसका जो आपके पास आधार है वो है संसाधनों का अधिकतम प्रयोग। जिस वर्ग ने अपने रिसोर्सेस जो हैं, अपने जो संसाधन हैं, इन संसाधनों का प्रयोग कितनी मात्रा में किया है, संसाधनों का प्रयोग कितनी मात्रा में किया है, या ये जो समाज की मुख्य धारा है, समाज की आपके पास जो मुख्य धारा है या मेन स्ट्रीम ऑफ सोसाइटी में कहाँ खड़े हुए हैं, या अपने जो अधिकार हैं, इन अधिकारों की रक्षा करना कौन कितना जानता है, रक्षा करने में कौन आपके पास अग्रणी है, इसके आधार पर ये चार कैटेगरी यहाँ पर डिसाइड की गई हैं। ये जो कैटेगरी है किसी भी व्यक्ति को ऊंचा और नीचा बनाने की कोशिश यहाँ पे नहीं करती है, किसी भी व्यक्ति को छोटा या बड़ा बताने की कोई कोशिश यहाँ पे नहीं की गई है, ना ही ऐसा कोई उद्देश्य है। एक ऐसा वर्ग, एक ऐसा वर्ग जिसने संसाधनों का बेहतर उपयोग कर लिया है, जो समाज की मुख्य धारा की जहां से विकास की प्रक्रिया शुरू होती है वहीं से लीडर रहा है और स्टिल अभी भी लीड कर रहा है, तो ये टॉप पर खड़ा हुआ डेफिनेटली। मतलब समाज में उपलब्ध हर प्रकार का सुख और जो साधन है उन तक इनकी पहुंच है, ये समाज की मुख्य धारा में आगे खड़े हुए हैं, इंजन के तौर पर इनका कार्य है, तो ये लोगों को आगे रखा गया है। ओबीसी की अगर हम लोग बात करते हैं, ये वही वर्ग है कि जो संसाधनों तक इसकी पहुंच सुनिश्चित हो गई है, ये यूज करना स्टार्ट कर दिए हैं पर उतना नहीं कर पाए हैं जितना जनरल वाले कर पाए हों। और उसके बाद हम लोग बात करते हैं एससी, एससी वाले लोग संसाधनों तक पहुंच गए हैं, पहुंच गए हैं, इनका यूज करना सीख रहे हैं। जबकि एसटी की हम लोग बात करते हैं, ये अभी भी आपके पास अनभिज्ञ हैं, ये अभी भी आपके पास बहुत पीछे हैं। तो जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी का कभी भी मतलब ये नहीं होता कि जनरल वाले सुप्राइम हैं, ओबीसी वाले उनसे नीचे हैं, एससी वाले उनसे नीचे हैं और एसटी वाले उनसे नीचे हैं, ये कभी नहीं है। ये तो सिर्फ एक तरीका है कि किसने संसाधनों का बेहतर प्रयोग किया है, कौन समाज की मुख्य धारा में आगे खड़ा हुआ है, उसको डिफाइन करने के लिए हमने ये चार कैटेगरी यहाँ पर बना दी है। सर ये चार कैटेगरी क्यों बनाई है, उसके पीछे कारण है। देखो, एक वर्ग है, उस वर्ग का हमेशा से आपके पास शोषण होता रहा, उनको शोषित होने से बचाने के लिए हमने कुछ क्राइटेरिया यहाँ पर डिसाइड की। जैसे एक क्लास में आप लोग पढ़ते हैं, आप पढ़ाते हैं, मान लीजिए आप टीचर हैं और उस क्लास में काफी ज्यादा बच्चे बैठे हुए हैं, सौ से दो सौ बच्चे। अब अचानक से आपसे कोई पूछा जाए कि इनमें सबसे इंटेलिजेंट बच्चा कौन सा है, तो दो तरीके हैं बताने के। एक तरीका तो वो है कि जो बच्चा वेल मैनर्ड है, ड्रेस पहना हुआ है, टिप टॉप तरीके से रहता है, स्वच्छता का ख्याल रखता है, क्वेश्चन पूछने पे आंसर प्रॉपर देता है, तो आप बोलेंगे ये इंटेलिजेंट बच्चा है। या दूसरा तरीका होता है कि आप उसका टेस्ट करा लीजिए, एग्जाम पेपर करा लीजिए, जो टॉप करेगा वो आपका इंटेलिजेंट माना जाएगा। आप जिस क्लास के बच्चों को जानते ही नहीं हैं, सौ बच्चे वहां पर बैठे हुए हैं, उनमें आपसे कोई टॉपर पूछता है तो कैसे बताएंगे, नहीं बता पाएंगे। इसीलिए सरकार को सबसे पहले किसका कल्याण करना चाहिए, उन वर्गों का जो बहुत ज्यादा पिछड़े हैं, जो बहुत ज्यादा पीछे हैं। अब वो वर्ग कौन सा है सर? वो वर्ग आपके पास यहां से दिखाई देते हैं अंतिम पायदान में, S T, S C, O B C और आपके पास कौन सा, जनरल। इसीलिए ये चार कैटेगरी यहाँ पर आपके पास डिसाइड की गई थी। तो इनके जो आधार बेटा आज आप अच्छे से समझ लीजिएगा कि संसाधनों का प्रयोग, समाज की जो मुख्य धारा है उस मुख्य धारा में इनकी स्थिति या अपने अधिकारों की रक्षा करने में जो अग्रणी होते हैं उसके आधार पर चार कैटेगरी हमने यहाँ पर बनाई हुई है। देखिए, मानव सभ्यता की जब आपके पास शुरुआत हुई, मानव सभ्यता की जब आपके पास शुरुआत हुई तो मानव सबसे पहले आपके पास जंगल में रहता था, जंगल में रहता था जानवरों की तरह। फिर धीरे धीरे यह आपके पास जंगल से बाहर आया और जंगल से बाहर आने के बाद जो आपके पास कैप्स होती हैं, जो गुफाएं होती हैं, गुफाओं में रहना स्टार्ट किया इसने, जानवरों से थोड़ा सा अपने आप को इसने डेवलप बनाया और उसके बाद फिर ये गुफाओं के बाद आया और जो नदी घाटी है, इन नदी घाटी में इसने रहना स्टार्ट कर दिया मिट्टी के घरों को बनाकर।
जब ये गुफा में आपके पास आए, जंगल में जब तक रहते थे तब तक इनका कोई परिवार नहीं होता था, क्योंकि कोई भी किसी के साथ भी रहता था। लेकिन जब ये गुफा में रहना स्टार्ट किए तो इन्होंने एक इकाई को जन्म दिया जिसे आप लोग कहते हैं परिवार, जिसे हम लोग कहते हैं यहाँ पर फैमिली। दो लोग साथ में रहने लगे, मेल फीमेल, और उनके बच्चे आपके पास हुए, तो परिवार नामक इकाई का आपके पास जन्म हुआ। और उसके बाद जब हम लोग नदी घाटियों में आकर रहने लगे, तो नदी घाटियों में आकर रहने लगे तो यहाँ पर काफी सारे आपके पास जो परिवार हैं, ये परिवार यहाँ पर रहने लगे। बहुत सारे परिवार रहते थे, आपस में गुजारा बसर यहाँ पर करते रहते थे। जब ये परिवार आपके बहुत सारे बने तो उसके बाद हमारा समाज बना, और जब हमारा समाज की यहाँ पर उत्पत्ति होती है बहुत सारे परिवारों से, तो हम लोगों ने यहाँ पर जो ग्रामीण एरिया है, इस ग्रामीण एरिया का यहाँ पर जन्म दिया। अब इसमें जो लोग, वो लोग जो कृषि के अलावा दूसरे काम करने लगते थे, उन्होंने एक व्यवस्थित आपके पास व्यवस्था बना दी, जैसे आप लोग यहाँ पर कहने लगे शहर, और यहाँ पर जाकर एक नया समाज, एक नया वर्ग आपको देखने को मिल गया, जो कि व्यापारिक वर्ग आपके पास थे, पैसे वाला वर्ग आपके पास था। ये व्यवस्था की शुरुआत से हमको देखने को मिलता है, इस तरीके से क्रमिक तौर पर हमारा यहाँ पर विकास हुआ है। तो प्राचीन काल में जो भारतीय समाज था, इस भारतीय समाज में आप लोग इस तरीके के लोग देखेंगे। भारतीय समाज में आपको कुछ अलग-अलग तरीके के लोग देखने को मिलते हैं। जैसे एक समूह हमको देखने को मिलता था, <clears throat> एक समूह हमको देखने को मिलता था जिसको हम लोग यहाँ पर कहते थे पुरोहित, है ना। एक समूह आपको देखने को मिलता था पुरोहित। दूसरे नंबर पर आपको देखने को मिलते थे यहाँ पर क्षत्रिय, क्षत्रिय आपको देखने को मिलते थे। और तीसरे नंबर पर हमको यहाँ पर देखने को मिलते थे जो अन्य वर्ग हैं, अन्य वर्ग की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, जो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, जिसे हम लोग यहाँ पर कहते हैं वैश्य, ठीक है, वैश्य। और वैश्य का मतलब आपके पास होता था व्यापारी। तो वैदिक काल में ये लोग आपको देखने को मिलते थे, ये तीन वर्ग आपको देखने को मिलते थे, और ये तीनों तीनों के जो तीनों वर्ग हैं, ये वर्ग आपके पास ये डिपेंड करते थे कर्म के आधार पर कि आपका वर्ण क्या होगा, आपका जो वर्ण होगा ये कर्म से बना होता था। जो व्यक्ति वेदों का पाठ करता है, बुक को पढ़ना जानता है, वो पुरोहित होता था। जो व्यक्ति तलवार चलाना जानता था, घोड़ाबाजी जानता था, युद्ध लड़ने में निपुण था, वो आपके पास क्षत्रिय होता था। और जो आर्थिक कार्य करते थे, धन से संबंधित कार्य करते थे, वो आपके पास वैश्य कहलाते थे। ये व्यवस्थाएं अपने भारत में प्राचीन काल से चली आ रही थी, काफी लंबे समय तक यही व्यवस्थाएं हमको देखने को मिलती हैं। लेकिन जब हम लोग उत्तर वैदिक काल में आते हैं तो उत्तर वैदिक काल में, उत्तर वैदिक काल में आपके पास जो वर्ण व्यवस्था है, ये वर्ण व्यवस्था आपके पास थोड़ी सी जटिल हो जाती है। और इस वर्ण व्यवस्था के अंतर्गत हमको चार वर्ण देखने को मिलते हैं। सबसे पहला आपका यहाँ पर आ जाता है पुरोहित की जगह आप लोग ब्राह्मण लिखते हैं। दूसरा आपके पास जो है आप इनको यहाँ पर क्षत्रिय लिखते हैं, दूसरा वर्ण। तीसरा वर्ण आपको यहाँ पर देखने को मिलता है वैश्य, वैश्य ऐसा कैसा रहता है। एक चौथा वर्ण आपके पास आ जाता है जिसे आप लोग कहते हैं शूद्र। ये चार वर्ण आपको देखने को मिलेंगे और यहाँ से आपके पास वर्ण व्यवस्था आती है।
ये वर्ण व्यवस्था आगे जाके आपके पास जाति व्यवस्था में आपके पास कन्वर्ट हो जाती है और यही जाति व्यवस्था, यही कास्ट सिस्टम आज हम लोगों को देखने को मिल रहा है, जिसको भारत के संविधान में, जिसको भारत के संविधान में जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी के नाम से संबोधित किया गया है। जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है, हम सब लोग एक हैं, हम लोग इंसान हैं, किसी में किसी प्रकार का भेदभाव आपको देखने को नहीं मिलता है। तो पहले जो आपके पास वर्ण व्यवस्था हुआ करती थी वह वर्ण व्यवस्था कर्म के आधार पर होती थी, लेकिन बाद में वर्ण व्यवस्था जन्म के आधार पर हुई और जब जन्म के आधार पर हो जाती है तो यहीं से बहुत सारी आपके पास जाति आई और उसमें उपजाति आपको देखने को मिलती है। इनमें समाज की जो सबसे पीछे आपके पास रह गए, सबसे पिछले हिस्से में आपके पास जो रह गए, उनको हमने यहाँ पर क्या नाम दिया, जनजाति नाम दिया। देखिए जनजाति की अपनी कुछ विशेषताएं होती हैं। कोई भी आपके पास जो वर्ग है, इस वर्ग को अगर आपको जनजाति घोषित करना है, कोई भी आपके पास जो वर्ग है या कोई भी आपके पास जो समूह है, आप इसको जनजाति या आप इसको ट्राइब कब बोल सकते हैं, इसकी अपनी कुछ परिभाषाएं हैं, इनकी कुछ अपने यहाँ पर पैरामीटर हैं। सर क्या पैरामीटर होते हैं बता दीजिए। तो देखो भाई, अगर आपको किसी को जनजाति बताना है, अगर आपको किसी को जनजाति बताना है, किसी को ट्राइब यहाँ पर बोलना है, तो सबसे पहला फीचर होता है इनका जियोग्राफिकल, है ना। सबसे पहला फीचर होता है आपके पास जियोग्राफिकल। जियोग्राफिकल मतलब क्या है, ये लोग भौगोलिक जो दृष्टि होती है, इस भौगोलिक दृष्टि से बहुत दूर होते हैं। हम लोग शहरों में रहते हैं, हम लोग गांव में रहते हैं, ये लोग हमसे भी काफी ज्यादा दूर पाए जाते हैं। तो जियोग्राफिकल आइसोलेशन देखने को मिलता है, भौगोलिक एकांत देखने को मिलता है। कोई भी समूह जो भौगोलिक तौर पे आपसे बहुत ज्यादा दूर रहता है तो पहला लक्षण देखने को मिलता है जनजातियों का। दूसरी विशेषताओं की हम लोग बात करते हैं, यह मोस्टली जो आपके पास ग्रुप है, ये मोस्टली ग्रुप आपको फॉरेस्ट में देखने को मिलते हैं। मोस्टली आपके पास जो ग्रुप्स हैं ये फॉरेस्ट में रहते हैं, यह लोग आपके पास जंगल में रहते हैं। देखिए भौगोलिक तौर पर आइसोलेटेड है। अगर आप एक शहर और एक गांव में भी जाके देखोगे, गांव में हमने बस्ती बनाई हुई है, इन बस्तियों में जनजाति आपके पास रहती हैं और शहरों में हमने स्लम बनाए हुए हैं। इन स्लम में वही लोग आके रहते हैं जिनके पास कुछ भी संसाधन नहीं है या संसाधनों का यूज आपके पास नहीं कर पाए हैं। तो जनजाति का सबसे पहला फीचर आपके पास क्या होता है सर, इनका पहला फीचर होता है जियोग्राफिकल आइसोलेशन पाई जाती है, भौगोलिक एकांत पाया जाता है, हम सभी लोगों से बहुत दूर रहते हैं। मोस्टली ग्रुप फॉरेस्ट में रहते हैं, मोस्टली लोग आपके पास जंगल में रहते हैं। इनकी जो सोशल आपके पास स्ट्रक्चर होता है, ये सोशल स्ट्रक्चर आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा। इनकी जो सामाजिक संरचना है, ये सामाजिक संरचना हम सामान्य लोगों से आपको अलग देखने को मिलती है, अलग देखने को मिलती है।
इनके स्पेशल फेस्टिवल होते हैं, इनके विशेष आपके पास त्योहार होते हैं, इनके स्पेशल फेस्टिवल आपको देखने को मिलेंगे। इनका जो परिधान है, इनका जो आउटफुट है आउटफिट है, वह भी आपके पास थोड़ा सा अलग देखने को मिलता है। परिधान, आभूषण बहुत ज़्यादा पहनते हैं, कपड़े के तौर पर आज भी पत्तों को ये यूज़ करते हैं या डिफरेंट डिफरेंट टाइप की आपके जो कपड़े हैं उनको यूज़ करते हैं, ठीक है। तो वो लोग जो आपके पास भौगोलिक तौर पर अलग रहते हैं, वो लोग जो जंगलों में रहते हैं, वो लोग जो सोशली आपके पास बहुत ज़्यादा अलग हैं। हम लोगों के पास जिस तरीके से समाज आजकल बहुत ज़्यादा डेवलप हो गया है, हम लोग शिक्षा की बात करते हैं, व्यापार की बात करते हैं, रोजगार की बात करते हैं, जबकि जनजातियों में आज भी परंपराएं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। आज भी ट्रेडिशन को फॉलो करना बहुत ज़्यादा आपके पास इंपॉर्टेंट होता है। तो सामाजिक तौर पर भी हम लोगों से ये आइसोलेटेड रहते हैं। इनके पहनने के कपड़े अलग तरीके से होते हैं, वस्त्रों की लेकर हमको अंतर देखने को मिल जाता है, परिधान को लेकर अंतर देखने को मिल जाता है। इनके जो खाद्य पदार्थ हैं, ये खाद्य पदार्थ आपको अलग देखने को मिलेंगे, क्योंकि अभी भी यह जो जंगल है, जंगल से प्राप्त हो, जंगल से प्राप्त जो पदार्थ हैं उन पर ज़्यादा निर्भर करते हैं। इनके कृषि के तरीके आपको अलग देखने को मिलते हैं। जो कृषि है, कृषि का जो तरीका है ये अलग है। बेवार या पेंडू खेती यहाँ पर करते हैं। और इसी के साथ में इनके जो पूरे के पूरा आ, लोकल डांस आपको देखने को मिलेगा, लोकल सॉन्ग की हम लोग बात करते हैं और लोकल डांस की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, ये सब आपको अलग देखने को मिलता है। तो ऐसा समूह, एक ऐसा वर्ग जो हम लोगों से हम लोगों से इन सारे क्षेत्र में टोटली अलग है, जो सबसे अलग आपके पास दिखाई देता है, आप उसको जनजाति यहाँ पर कहते हैं। तो आपसे कोई पूछेगा कि जनजाति की सामान्य विशेषताएं क्या होती हैं, आपसे कोई पूछेगा जो जनजाति है, इस जनजाति की सामान्य जो फीचर्स होते हैं ये क्या होते हैं, आप बता सकते हैं कि कोई भी आपके पास जो वर्ग है, कोई भी आपके पास जो वर्ग है, आप उसको जनजाति कब कहेंगे? जनजाति तब कहेंगे जब वो इतनी सारी चीजों को आपके साथ में लेकर चलेगा, जब वो सब कुछ यहाँ पे करेगा तो आप इसको यहाँ पर जनजाति कह सकते हैं। क्लियर है भाई? तो जनजाति होती क्या है आपको वो पता चल गया। ये लोग जंगलों में रहते हैं आज भी। इनके लिए अपनी परंपराएं, अपने त्योहार, अपने ट्रेडिशन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। आप लोगों से नहीं कोई मतलब नहीं है, ये अपने हिसाब से रहते हैं। आपने कुछ दिनों पहले देखा होगा कि हमारा जो अंडमान निकोबार है, यहाँ सेंटलाइन आपके पास एक ट्राइब पाई जाती है। वहां आपके पास एक ब्रिटिश पत्रकार पहुंच गया था, यूरोपियन आपके पास एक पत्रकार था, गलती से उन लोगों तक पहुंच गया था, तो उसको मार कर मार दिया था उन लोगों ने। इनको ऐसा लगता है कि हम लोग इनके शत्रु हैं। हम लोग मतलब देखिए, वो लोग शुरुआत से हैं।
हम अगर अपन सबकी बात करें तो हम लोग यहाँ पर कौन है सर? हम लोग आर्यंस हैं और आर्यंस बाहर से आए हैं। जितनी भी आपके पास जो गोरी चमड़ी के लोग हैं, अपन जैसे लोग, अपन काले मतलब जो जो अपना सांवला रंग है, ये जो सारे के सारे गोरी चमड़ी के लोग हैं ना, ये सब आर्यंस हैं, ये बाहर से आए हैं। वो अपने आप को विरोधी मानते हैं अपना। और जो लोग पहले से रह रहे हैं, जनजाति, जिनको आप लोग काला कहते हैं या जिनको आप लोग पिछड़ा कहते हैं, वो पहले से रह रहे हैं, वो भारत के मूल निवासी आपके पास है। क्लियर है? तो जनजाति होने की परिभाषा आपको पता चल गई है कि जनजाति के क्या-क्या फीचर्स होते हैं, ये आपको पता चल गया है। आप जब भी किसी जनजाति को देखोगे, ये डिफरेंट टाइप से आपको दिखाई देंगे। कोई मोर का पंख लगाए मिलेगा, कोई अपने शरीर पे पेंट लगाए मिलेगा, कोई कुछ पहने मिलेगा, कोई कुछ पहने मिलेगा। तो इनका अपने कल्चर अलग है। तो जनजाति किसे बोलेंगे? जनजाति बोलने के या जनजाति होने के ये कुछ मुख्य फीचर हैं, आप इनको थोड़ा सा यहाँ पर देख लीजिएगा। तो आपको काफी सारी चीजें यहाँ पर पता चल गई हैं कि जनजाति आपके पास होती क्या है और जनजाति को परिभाषित करने का अगर आपसे कोई आधार पूछता है कि किस आधार पर आप किसी को जाति, किसी को जनजाति बोलोगे, जातियां हमसे मिली हुई हैं। अनुसूचित जाति का कल्चर सेम हमारे जैसा है, लेकिन जनजाति अभी भी बहुत ज्यादा पिछड़ी है, बहुत ज्यादा पीछे है और अपने आप को उन्होंने आइसोलेटेड यहाँ पर किया हुआ है। ठीक है भाई, चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग देखते हैं संविधान जो है, ये संविधान में हमको क्या लिखा गया है, आपका संविधान क्या कहता है अनुसूचित जनजातियों को लेकर। कॉन्स्टिट्यूशनल आपके पास जो प्रोविजन है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन आप लोग पहले देख लीजिए, संवैधानिक प्रावधान क्या है। भारत के संविधान में काफी सारी बातें लिखी गई हैं जनजातियों के लिए। जैसे सबसे पहले आपसे यहाँ पर कोई बात करता है कि <clears throat> शेड्यूल्ड सिक्स की हम लोग आपसे यहाँ पर बात करेंगे। शेड्यूल्ड सिक्स, शेड्यूल्ड सिक्स या अनुसूची छह। अनुसूची छह में आपके पास ये लिखा गया है कि जो एसटी है, इस एसटी राज्यों का एडमिनिस्ट्रेशन, जो जनजाति वाले आपके पास एरिया हैं, इनका प्रशासन, और इनका जो प्रशासन है वह प्रशासन कौन देखेगा सर? वह देखेगा राष्ट्रपति। तो आपसे कोई पूछ सकता है कि जो जनजाति बहुल आपके पास राज्य हैं, जनजाति बहुल आपके पास जो राज्य हैं, हम लोग बात करते हैं असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा, इनकी हम लोग बात करते हैं। ये ऐसे राज्य हैं जहां पर टोटल, जहां पर सारे के सारे जो लोग रहते हैं वो जनजाति हैं। तो जनजाति बहुल राज्यों का जो प्रशासन है, वो जनजाति बहुल राज्यों का प्रशासन कौन देखता है? राष्ट्रपति देखता है अपने अधीनस्थों के माध्यम से। तो सवाल बन सकता है कि जनजातियों का आपके पास जो प्रतिनिधि है वो कौन देखता है? राज्यपाल, राष्ट्रपति देखता है। इसी के साथ में आपके पास जो शेड्यूल्ड फाइव है, अनुसूची आपके पास जो फाइव है, यहां पर लिखा गया है एससी और एसटी आपके पास जो राज्य हैं, ऐसे राज्य जहां पर एससी और एसटी पाई जाती है, इनका जो प्रशासन है वह भी आपके पास राष्ट्रपति देखेगा अधीनस्थ के माध्यम से। तो सबसे पहले जनजातियों के प्रशासन को आप लोग देखिए। प्रशासन शेड्यूल सिक्स और शेड्यूल फाइव में दिया गया है। कौन देखता है? राष्ट्रपति। राष्ट्रपति अधिकारी को नियुक्ति करता है।
एक व्यक्ति विशेष की नियुक्ति करता है और उनके माध्यम से इनका शासन यहाँ पर देखता रहता है, याद रखिएगा। यहां से सवाल बनेगा सर, क्या बनेगा कि जो जनजाति हैं, इन जनजातियों का प्रशासन कौन देखेगा? राज्यपाल देखेगा, राष्ट्रपति देखेगा, पीएम देखेगा, सीएम देखेगा, कौन देखेगा? आप भी सोचिए कौन देख सकता है। लिखा हुआ है सर, जनजातियों का प्रशासन कौन देखता है? राष्ट्रपति देखता है। ध्यान दीजिए, राष्ट्रपति। अब खुद तो काम करेगा नहीं, तो क्या करेगा? अपने अधीनस्थों के माध्यम से ये हर जगह अपने अधीनस्थ लेकर चलता है, मतलब कुछ अधिकारियों की नियुक्ति कर देता है और वो इनसे संबंधित जो मुद्दे होते हैं इनको आपके पास देखते रहते हैं। क्लियर है? आपसे पूछा जाएगा कि जनजातियों का प्रशासन राष्ट्रपति देखता है, ये कहां पर लिखा है सर? आप बताएंगे शेड्यूल सिक्स में, अनुसूची छह में। भारत के संविधान में बारह अनुसूची हैं, उनमें से पांचवी और जो छठवीं अनुसूची है ये अनुसूचित जाति और जनजाति के प्रशासन से संबंधित है। ऐसा ही सवाल बन गया, मान लीजिए ऐसा राज्य जहां पर जनजाति और जाति दोनों की बहुलता ज्यादा है, उनका प्रशासन भी कौन देखता है? राष्ट्रपति देखेगा। और राष्ट्रपति किस शेड्यूल के अंतर्गत देखता है सर? फाइव शेड्यूल में ऐसी व्यवस्था आपके पास की गई है कि राष्ट्रपति इनका प्रशासन यहाँ पर देखेगा, याद रखेगा। ठीक है भैया, चलिए आगे बढ़ते हैं। इतना आपको पता चल गया है। <clears throat> इसके अलावा भारत के संविधान में और भी काफी सारे प्रोविजन यहाँ पर किए गए हैं, अनुसूचित जाति और जनजाति हैं इनके अकॉर्डिंग। आपसे कोई पूछता है इनकी परिभाषा कहां पर दी गई है, इनकी जो परिभाषा दी गई है ये कहां पर दी गई है, डेफिनेशन कहां दी गई है, तो भारत के संविधान का जो आर्टिकल 366 है, 366 है, इस 366 का जो सब आर्टिकल 24 है, 24 यहां पर एससी की परिभाषा दी गई है और 366 का सब आर्टिकल जो 25 है, इस 25 में एसटी की परिभाषा दी गई है, अनुसूचित जनजाति की परिभाषा दी गई है। तो एक सिंपल सा सवाल आपसे कोई पूछेगा कि जो जनजाति है, इन जनजातियों की परिभाषा या डेफिनेशन कहां दी गई है, आप बताएंगे जनजातियों की जो परिभाषा है या ट्राइब की जो डेफिनेशन है ये आपको देखने को मिलती है 366 आर्टिकल 366 का जो सब आर्टिकल 25 है, यहां पर 24 में किसकी दी गई है सर? एससी की दी गई है, अनुसूचित जनजाति की दी गई है। क्या लिखा है सर? इस तरीके से लिखा गया है कि भारत का जो संविधान है, इस भारत के संविधान का, भारत का जो संविधान है, इस भारत के संविधान के आर्टिकल, आर्टिकल 242, आर्टिकल 242 का जो सब आर्टिकल सेकंड है, आर्टिकल 242 का सब आर्टिकल सेकंड के अंतर्गत के अंतर्गत जिन वर्ग को, जो भी आपके पास वर्ग हैं, इस वर्ग को राष्ट्रपति के द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा शामिल किया जाता है जनजाति समूह में, वही आपके पास, मतलब आर्टिकल 242 के अंतर्गत जो शर्तें दी गई हैं उनका पालन करने वाले लोग, उनका पालन करने वाले लोग अनुसूचित जनजाति कहलाते हैं, याद रखिएगा। तो जनजातियों की जो परिभाषा है वो कहाँ दी गई है? 366 के सब आर्टिकल 25 में दी गई है। और अगर कोई वर्ग, कोई जाति, कोई समूह चाहता है कि हमको अनुसूचित जनजाति में शामिल किया जाए तो आर्टिकल 242 के सब आर्टिकल 2 के अंतर्गत कुछ स्पेसिफिक कंडीशन बताई गई हैं जो कि हमने पहले डिस्कस कर ली है। वो उन, उनका अगर कोई पालन करता है, उनको अगर कोई फॉलो करता है तो वो आपके पास जनजाति यहाँ पर कहला सकता है, वो आपके पास यहाँ पर जनजाति कहलाएगा। क्लियर है भाई? परिभाषा आपको पता चल गई है। इनकी एलिजिबिलिटी की जो क्राइटेरिया है, जनजाति बनने की जो शर्तें हैं, ये आपके पास 242 के सेकंड में आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं। इसी के साथ में भारत का जो संविधान है, इस भारत के संविधान में आपको देखने को मिलता है आर्टिकल आपके पास जो 15 है, इस आर्टिकल 15 में हमको आ, आपके पास सामाजिक जो सामाजिक भेदभाव है, इस सामाजिक भेदभाव को दूर करने की बात की गई है। यहाँ पर लिखा गया है कि जो भी आपके पास पब्लिक प्लेस है, इस पब्लिक प्लेस पर, इस पब्लिक प्लेस पर कोई भी आपके पास व्यक्ति को उसके जन्म के आधार पर, कहाँ उसका जन्म हुआ है, उसकी जाति के आधार पर, इस आधार पर आप भेदभाव नहीं करोगे। जैसे कोई पब्लिक प्लेस है, इस पब्लिक प्लेस पर अगर कोई व्यक्ति कुआं है, मान लीजिए एक सरपंच साहब का कुआं है, उस सरपंच साहब के कुएं पर पहले अनुसूचित जाति और जनजाति के लोग पानी पीने नहीं जा सकते थे। ये गलत है। भारत के संविधान में इसको प्रोहिबिटेड किया गया है कि किसी भी प्रकार का सार्वजनिक स्थल हो, भले आपके पास वो होटल हो, आपके पास कुआं हो, नलकूप हो, शादी हो, किसी प्रकार का समारोह हो, मंदिर हो, हर एक व्यक्ति वहां पर जा सकता है। तो जनजाति वर्ग के हितों की रक्षा यहाँ पर आपके पास की गई है। भारत के संविधान का जो आर्टिकल 16 है, आर्टिकल 16, या आर्टिकल 16 का जो सब आर्टिकल 4 है, सब आर्टिकल 4 है, यहाँ आरक्षण की बात की जाती है। यहाँ पर आरक्षण की बात की जाती है कि पब्लिक एम्प्लॉयमेंट जो जॉब है, इस जॉब में आपको रिजर्वेशन देखने को मिल जाता है, क्योंकि जनजाति वर्ग का हमेशा से शोषण होता रहा है। तो यहाँ पर हमने इनको क्या किया है सर, हमने यहाँ पर इनको लगभग 14% आरक्षण की व्यवस्था की है देश भर की जो सारी की सारी जनजाति हैं इनके लिए। तो आर्टिकल 15 में सोशल आपके पास जो इनके साथ गलत होता है उसको हमने दूर करने की कोशिश की है। पब्लिक प्लेस पर सभी वर्ग जा सकते हैं। आर्टिकल 16 में आरक्षण की बात की गई है और आर्टिकल जो 16 है, आर्टिकल 16 का जो सब आर्टिकल 4 है, इसके सब आर्टिकल ए में, इस सब आर्टिकल ए में हमने बात की है रिजर्वेशन इन प्रमोशन, प्रमोशन में आरक्षण की बात की गई है। तो ये जनजाति वर्ग के अधिकारों की रक्षा करने वाले कुछ आपके पास आर्टिकल हैं। देखिए शेड्यूल 6 में एसटी क्षेत्र के प्रशासन की बात करते हैं। शेड्यूल्ड आपके पास जो ट्राइब होती हैं, उन शेड्यूल्ड ट्राइब के जो एरियाज हैं उनका एडमिनिस्ट्रेशन प्रेसिडेंट देखेगा अपने अधीनस्थ के माध्यम से। शेड्यूल 5 आपसे कहती है कि जहां अनुसूचित जाति और जनजाति रहती हैं इनका प्रशासन राष्ट्रपति देखता है। इनकी परिभाषा कहां पर दी गई है? आर्टिकल 366 का सब आर्टिकल 24 का में एससी की परिभाषा और 366 के सब आर्टिकल 25 में एसटी की परिभाषा दी गई है। और योग्यताएं कहां पर दी गई हैं? आर्टिकल 242 में, 242 में योग्यताएं दी गई हैं कि कौन सा वर्ग जनजाति में आएगा, कौन सा वर्ग आपके पास जाति में आएगा, याद रखिएगा। फिर हमने आर्टिकल 15 के बारे में बात की, आर्टिकल 15, आर्टिकल 16 आपसे यहाँ पर डिस्कस किया। इसी के साथ में, इसी के साथ में कुछ और आर्टिकल आपको देखने को मिलते हैं सर, कुछ और आर्टिकल आपको देखने को मिलते हैं, जैसे आर्टिकल 17, आर्टिकल 17 बहुत इंपॉर्टेंट है सर, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि इस आर्टिकल में जो जनजाति है, इन जनजातियों के सोशल, इन जनजातियों के सोशल, सोशल के साथ में इनके जो पॉलिटिकल हैं, ये पॉलिटिकल और जो इकोनॉमिक आपके पास राइट हैं, ये सभी प्रकार के राइटों की रक्षा यहाँ पर की जाती है। आर्टिकल 17 में हम लोगों ने अनटचेबिलिटी जो है, इस अनटचेबिलिटी को आपके पास प्रोहिबिटेड किया है कि जो अस्पृश्यता है, इस अस्पृश्यता का अंत यहाँ पर किया गया है। मतलब कोई भी व्यक्ति, कोई जनरल या ओबीसी वर्ग का व्यक्ति एससी या एसटी वर्ग के व्यक्ति को जाति सूचक शब्दों का प्रयोग करता है तो वह अस्पृश्यता मानी जाती है। तो वायलेशन की अगर हम लोग बात करते हैं या अस्पृश्यता की समाप्ति की हम लोग बात करते हैं, ये आर्टिकल 17 में है और इस पे आप लोग स्पेशली फोकस करिएगा। जनजाति वर्ग के जो अधिकार हैं, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक अधिकारों की रक्षा यही आर्टिकल आपके पास करता है, याद रखिए। इसको लेकर हम लोगों ने <clears throat> 1955 में एक एक्ट बनाया जिसको आप लोग कहते थे सिविल राइट एक्ट के नाम से जानते थे। ये आपका बना, बट ये उतना कारगर आपके पास सिद्ध नहीं हुआ। इसके बाद हम लोगों ने 1989 में इसी आर्टिकल का यूज करते हुए 1989 में <clears throat> एससी और एसटी आयोग, एससी और एसटी एक्ट हमने यहाँ पर बना दिया। 1989 में हम लोगों के द्वारा एससी और एसटी एक्ट आपके पास बनाया गया और इस एससी और एसटी एक्ट के द्वारा हमने जो अस्पृश्यता है या जो आपके पास अनुसूचित जाति या जनजाति वर्ग के लोग हैं, इनको जाति सूचक शब्दों का प्रयोग करके या कुछ भी उल्टा सीधा बोलने पर, मारपीट करने पर, घर जलाने पर जो अपराध किए जाते थे उनको हमने नॉन बेलेबल यहाँ पर बना दिए कि आप इसमें अब बेल नहीं मिलती है, गैर जमानती अपराध हमने यहाँ पर बना दिया।
तो उन्नीस सौ नवासी को सरकार एस सी एस टी एक्ट यहाँ पर लेकर आई और इसे हमने एक गैर जमानती कानून बना दिया। इससे एससी और एसटी के खिलाफ होने वाले अपराधों में हमको कमी देखने को मिलती है। इसी के साथ में सरकार ने क्या किया, इसी के साथ में सरकार ने <clears throat> इस एक्ट का यूज करते हुए उन्नीस सौ नवासी, नाइनटीन एट्टी नाइन में, नाइनटीन एट्टी नाइन में एक कमीशन बनाया, जिसे आप लोग कहते हैं एससी और एसटी कमीशन के नाम से। एससी और एसटी जो कमीशन है इसका यहाँ पर गठन कर दिया और यह भारत के संविधान का जो आर्टिकल 338 है, इस 338 में इसकी व्यवस्था यहाँ पर कर दी। कमीशन क्या करता है, जनजातीय वर्ग के हितों की रक्षा करता है, इनके अधिकारों का हनन होता है तो उससे उनको सुरक्षित करता है और कौन सा वर्ग जनजाति में आएगा या नहीं आएगा इसके संबंध में सिफारिश देता है सरकार को। जनजातियों की आर्थिक स्थिति की समीक्षा करना, मतलब जनजातियों से संबंधित जो भी कार्य होते हैं इनके विकास के, वह कमीशन करता है। तो एससी और एसटी कमीशन बनाया गया सर उन्नीस सौ नवासी में हमने एक कमीशन बना दिया जिसे आप लोग अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग के नाम से जानते हैं। यह भारत के संविधान के आर्टिकल 338 में आपको देखने को मिल जाता है। इसी के साथ में सब कुछ बढ़िया चल रहा था, फिर हम लोग लेकर आते हैं नवासीवां संविधान संशोधन, 89 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, और यह आपके पास आता है 2003 में। इस 2003 के द्वारा हम लोग एससी और एसटी कमीशन को अलग कर देते हैं और यहाँ हम लोग ऐड करते हैं भारत के संविधान में 338। इसमें आपके पास आता है एससी कमीशन, ये रहेगा ऐसा का ऐसा। हमने ऐड कर दिया 338A, 338A, और यहाँ पर हमने लिख दिया एसटी कमीशन। यहाँ पर हम लोगों ने लिख दिया आपका सर कौन सा एसटी कमीशन। तो उन्नीस सौ नवासी में अनुसूचित जाति और जनजातियों के लिए एक कमीशन लेकर आए थे। इसके बाद 2003 की हम लोग बात करते हैं, 2003 में हमने इस जनजाति कमीशन को तोड़ दिया, इसके दो हिस्से बना दिए। एक आपके पास अनुसूचित जाति कमीशन बना दिया, एक आपके पास बना दिया अनुसूचित जनजाति कमीशन। तो सवाल पूछा जा सकता है कि एसटी कमीशन आपको कहाँ देखने को मिलता है सर? आप बताएँगे जो एसटी कमीशन है, ये एसटी कमीशन आपको देखने को मिलेगा 338 ए में। आर्टिकल 17 जनजातियों के सभी प्रकार के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक अधिकारों की रक्षा करता है, क्योंकि यहाँ पर एवोल्यूशन ऑफ अनटचेबिलिटी आपको देखने को मिलती है। जो अनटचेबिलिटी है इसका अंत आपको देखने को मिलेगा। इसके द्वारा हमने सिविल राइट एक्ट बनाया, वो ज्यादा आपके पास काम का नहीं हुआ। फिर हमने एस सी एस टी एक्ट बनाया 1989 में, और इसी के बाद हमने एक कमीशन बना दिया उन्नीस सौ नवासी में, जिसे आप लोग एस सी और एस टी कमीशन के नाम से जानते हैं। नवासीवां संविधान संशोधन 2003 आया और इस 2003 के द्वारा हमने इस कमीशन को तोड़ दिया। 338 में एससी कमीशन और 338 ए आपके पास जो है इसमें हमने एसटी कमीशन है ना, 338 ए में हमने एसटी कमीशन की व्यवस्था आपके लिए कर दी।
इसके अलावा भारत के संविधान के और भी काफी सारे आर्टिकल आपको देखने को मिलते हैं, और भी काफी सारे आर्टिकल आपको देखने को मिलेंगे। जैसे हम लोग बात करते हैं भारत के संविधान का जो आर्टिकल 331 है, इस 331 की हम लोग बात करते हैं। इसके द्वारा जो लोकसभा है, इस लोकसभा में हम लोगों ने आरक्षण आपके पास दिया हुआ है। लोकसभा में आरक्षण की व्यवस्था आपके पास यहाँ पर की गई है। और इसी के साथ में भारत के संविधान का जो आर्टिकल 332 है, 332 है, इस 332 में, इस 332 में आपको देखने को मिलता है जो विधान मंडल है, इस विधान मंडल में जो एससी और एसटी है, इन एससी और एसटी के आरक्षण की व्यवस्था आपके पास की गई है, आरक्षण की व्यवस्था यहाँ पर आपके पास की गई है। तो आप इन बातों का भी याद रखोगे कि 331 में लोकसभा में आरक्षण और 332 में जो विधानमंडल है यहाँ पर आरक्षण की व्यवस्था की गई है। अगर आपसे कोई एमपी की बात करता है, आपके एमपी में क्या स्थिति है, तो हमारे एमपी में जो लोकसभा सीटें आपके पास हैं, ये लोकसभा में 10 सीटें आपको आरक्षित देखने को मिलती हैं। टोटल 10 सीटें आपको रिजर्व देखने को मिलेंगी। इनमें से 6 आपके पास जो हैं ये एसटी में हैं और 4 आपके पास जो हैं ये एससी में है। अगर आपसे कोई विधानमंडल की बात करता है तो विधानमंडल में हमारे पास 82 सीटें आरक्षित हैं, इनमें से 47 एसटी के लिए हैं और जो 35 हैं यह एससी के लिए आरक्षित हैं। तो ये सारे के सारे संवैधानिक प्रावधान हैं जो जनजातियों से संबंधित आपको देखने को मिलते हैं। जनजातियों से संबंधित संविधान में जो प्रोविजन आपके पास किए गए हैं लगभग सारे के सारे हमने आपको बता दिए हैं। देखिए, दो नाम आपको परेशान कर सकते हैं, दो नाम आपको परेशान कर सकते हैं। एक वर्ण आपने बहुत सुना होगा, दलित। देखो भाई, एक शब्द आप लोग यहां पर सुनते हैं दलित। जो दलित शब्द है ये अपना नहीं है। दलित शब्द दिया था अंग्रेजों ने जनजातियों के लिए, अंग्रेजों ने। और संविधान में क्या लिखा गया है सर, जो कॉन्स्टिट्यूशन है या एसटी लिखा गया है, शेड्यूल्ड ट्राइब, अनुसूचित जनजाति। अनुसूचित इसलिए है क्योंकि ये नोटिफाइड है, इनके लिए हमने हर एक व्यवस्था, हर एक बात को अलग-अलग आपको यहाँ पर बता दिया है, इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं, अनुसूचित बोलते हैं। याद रखिए, जंगल में रहने वाली जो समूह है वह है आपका। अब हम लोग देख लेते हैं मध्य प्रदेश से संबंधित कुछ आपके पास जो फैक्ट हैं जनजातियों के, जो कि आपके पास जनगणना में, जनगणना के द्वारा हमको यहाँ पर बताए जाते हैं कि क्या मामला है आपके एमपी का। देखो भाई, <clears throat> अगर हम लोग बात करते हैं जनगणना जो आपके पास 2011 है, इस 11 के आंकड़ों के अनुसार आपका जो एमपी है, आपका जो एमपी है, इस एमपी में देखिए, सबसे ज्यादा जो जनसंख्या है, इस जनसंख्या में जनजाति सबसे ज्यादा जो ट्राइब है पॉपुलेशन में, ये आपके पास एमपी में पाई जाती हैं और इसीलिए हम लोग एमपी को ट्राइबल स्टेट के नाम से जानते हैं। इसीलिए आपका जो एमपी है यह ट्राइबल स्टेट या जनजाति राज्य के अंतर्गत आपके पास आता है। अगर आपसे कोई बात करता है कि मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश की जो टोटल पॉपुलेशन है, इस टोटल पॉपुलेशन में आप ध्यान रखिएगा जो एसटी आपके पास है, ये एसटी आपको 21% देखने को मिलती है और जो एससी है यह आपको 15% देखने को मिलती है, 15%। तो लगभग 36% आबादी ऐसी है आपके एमपी की जो एससी और एसटी है, एससी और एसटी आपको देखने को मिलेगी। अगर आपसे कोई बात करता है कि सर एसटी के कुछ फैक्ट बता दीजिए, तो समझिए, देखो पॉपुलेशन की आपसे कोई बात करता है, पॉपुलेशन जनसंख्या की आपसे कोई बात करेगा, इस जनसंख्या में सबसे ज्यादा जो जनजाति पाई जाती है पॉपुलेशन में सबसे ज्यादा जनजाति पाई जाती है धार जिले के अंतर्गत। जो धार है यहाँ पर आपको सबसे ज्यादा जनजाति देखने को मिलेगी, याद रखिएगा। अगर आपसे कोई बात करता है सर प्रतिशत में सबसे अधिक जनजाति कहाँ पाई जाती है परसेंटेज में, आप बताएंगे हमारा जो अलीराजपुर है, अलीराजपुर जो कि आपका पश्चिमी जिला है, यहाँ की 89% जो आबादी है वो एसटी है। तो पॉपुलेशन में जनजाति कहाँ पाई जाती है, पॉपुलेशन में ट्राइब कहाँ पाई जाती है, आप बताएंगे। पॉपुलेशन में ट्राइब पाई जाती है धार जिले में सबसे ज्यादा सर्वाधिक आबादी यही है। इसी के साथ में आपसे कोई पूछ सकता है कि प्रतिशत जो परसेंटेज है, इस परसेंटेज में जनजाति कहाँ पाई जाती है, तो आप लोग देखेंगे परसेंटेज में आपके पास जनजाति पाई जाती है अलीराजपुर में। कहाँ पाई जाती है सर? अलीराजपुर में। अब आपसे कोई पूछ सकता है कि मिनिमम कहाँ पाई जाती है, मिनिमम कहाँ पाई जाती है आपके पास जो जनजाति है वह मिनिमम जनजाति आपको देखने को मिलती है हमारा जो भिंड है, इस भिंड जिले में, इस भिंड जिले में जो ट्राइब है यह पॉपुलेशन में भी सबसे कम है और इसी के साथ में जो परसेंटेज है इस परसेंटेज में भी आपको सबसे कम देखने को मिलती है। समझिए, एमपी की अगर आपसे कोई बात करता है तो एमपी में जो सबसे ज्यादा जनजाति पाई जाती है पूरे भारत में पॉपुलेशन में, इसीलिए ट्राइबल स्टेट कहते हैं, इसीलिए आपको जनजाति राज्य यहाँ पर कहते हैं। अगर एमपी की अंतर्गत ही हम लोग आ जाएं कि भैया पूरे एमपी में सबसे ज्यादा अनुसूचित जनजाति कहाँ पाई जाती है, सबसे ज्यादा आपके पास जो ट्राइब है ये कहाँ पाई जाती हैं, ये धार में आपको देखने को मिलती हैं, धार डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत। प्रतिशत में आपको अलीराजपुर में देखने को मिलेंगी। अलीराजपुर को हम लोग जनजाति बहुल आपके पास राज्य के नाम से, जिले के नाम से भी जानते हैं। भिंड एक ऐसा जिला है जहां पॉपुलेशन और प्रतिशत, आबादी और प्रतिशत दोनों में जनजाति सबसे कम आपके पास पाई जाती है, याद रखिएगा। अगर आपसे कोई पूछता है हमारे मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है, आपसे कोई पूछेगा कि हमारा जो मध्य प्रदेश है इस मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है या largest, largest tribe of MP, अगर आपसे कोई पूछता है आप बताएंगे भील। जो भील हैं यह सबसे ज्यादा मात्रा में आपके पास पाए जाते हैं, याद रखिएगा। भील की हम लोग बात करेंगे। सेकंड नंबर पर आपके पास आता है गोंड, है ना। दूसरे नंबर पर आपके पास यहाँ पर आ जाते हैं गोंड, याद रखिएगा। गोंड भारत की सबसे बड़ी जनजाति है। आपसे कोई पूछता है जो गोंड है कि गोंड ये भारत की सबसे बड़ी जनजाति है, भारत के पहले नंबर पर पाई जाती है। लेकिन एमपी में सबसे बड़ी जनजाति आपके पास कौन सी है सर? भील है। अगर आपसे कोई पूछता है एमपी का सबसे बड़ा ट्राइबल ग्रुप, सबसे बड़ा जनजाति समूह, तब आप लोग बताएंगे गोंड है। गोंडों का जनजाति समूह बड़ा है भीलों के कंपैरिजन में, पर जो पॉपुलेशन है वो पॉपुलेशन आपके पास भील की ज्यादा देखने को मिलती है हमारे मध्य प्रदेश में। ये लगभग लगभग आपके पास जनजाति हैं। इन जनजातियों से संबंधित, इन जनजातियों से संबंधित जितने सारे फैक्ट हमने आपको बताए हैं आप इनको याद रखिए। प्लीज नोट डाउन करते चलिएगा, सारे के सारे बच्चे नोट्स की तरफ यहाँ पर भागते हैं, आप इनको नोट डाउन करते रहें, आप इसको लिखें। फिर हम <clears throat> इसको आगे बढ़ाते हैं, थोड़ा सा पानी लेते हैं, आप लोग भी पानी पी लीजिए। इसके बाद अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं 2011 का आपके पास जो सेंसस है, इस 2011 के सेंसस के बेसिस पर ही अगर हमारा जो मध्य प्रदेश है, इस मध्य प्रदेश के अंतर्गत टोटल पॉपुलेशन की अगर हम डेटा को एक बार देखते हैं कि कितनी जनजाति आपके पास पाई जाती है, तो इनकी संख्या आपको देखने को मिलती है लगभग लगभग एक करोड़ तिरपन लाख, एक करोड़ तिरपन लाख के आसपास हमको आबादी देखने को मिलती है। एक अप्रोक्स आपके पास डेटा है, एक फिक्स डेटा यहाँ पर नहीं होता है, होते तो फिक्स है फिटेड, लेकिन उनको याद रखना थोड़ा सा मुश्किल होता है। इसीलिए आप लोग बता देंगे कि लगभग में इनकी जो संख्या है वो आपके पास एक करोड़ तिरपन लाख यहाँ पर देखने को मिलती है। इसमें से अगर हम लोग बात करते हैं, इसमें से अगर हम लोग बात करते हैं तो आप ऐसे समझिए जो 77 लाख आपके पास हैं, यह आपके मेल हैं, यह आपकी पुरुष आबादी है और इसी में 75 लाख जो हमारी पॉपुलेशन है, यह महिला आबादी है या महिलाओं की संख्या आपके पास पाई जाती है। तो टोटल पॉपुलेशन अगर आपसे कोई पूछता है 2011 की जनगणना के आधार पर टोटल पॉपुलेशन ऑफ एसटी है ना, एसटी की हम लोग बात कर रहे हैं, पॉपुलेशन ऑफ एसटी की बात कर रहे हैं, मध्य प्रदेश में जनजातियों की संख्या की बात कर रहे हैं, एक करोड़ तिरपन लाख हैं, इनमें से 77 लाख आपके पास मेल हैं और यहाँ पर जो 75 लाख आपके पास हैं ये आपको देखने को मिलते हैं, महिलाएँ देखने को मिलेंगी, फीमेल आपको दिखाई देती हैं। अगर हम लोग बात करते हैं लिटरेसी रेट, तो लिटरेसी रेट जिसको आप लोग जानते हैं साक्षरता दर, साक्षरता दर की जब भी हम लोग बात करते हैं, लिटरेसी रेट की बात करते हैं, तो इस साक्षरता दर में एमपी की जो जनजाति है यह 50 प्रतिशत, फिफ्टी परसेंट आपके पास जो आबादी है ये 50% आबादी आपके पास लिटरेट है। और आप सबको पता है कि हमारे पास जो लिटरेसी की परिभाषा है, हमारे पास जो साक्षरता की परिभाषा है वो है क्या सर? वो ये होती है कि अगर 7 साल से अधिक उम्र, 7 ईयर से ज्यादा की एज का कोई बच्चा पढ़ना लिखना जानता है, अपने नाम को पढ़ लेता है या नाम को लिख लेता है, वो साक्षर माना जाता है। इस आधार पर हमारी जनजातियाँ आपको, इस आधार पर जो हमारी जनजातियाँ हैं ये आपको देखने को मिलती हैं सर। यहाँ पर कितना परसेंट यहाँ पर आपको देखने को मिलती हैं, ये आपकी, अ, 50% आपकी साक्षर यहाँ पर दिखाई देती है। ठीक है, याद रखिएगा इस बात को। यहाँ से कभी-कभार हमारे सवाल बन जाते हैं कि कितने प्रतिशत जो आपकी जनजाति हैं ये साक्षर हैं, तो आप लोग बताएँगे 50% जो आपकी जनजातियाँ हैं ये आपको साक्षर यहाँ पे देखने को मिलेंगी, जो आपके यहाँ पर पढ़ी लिखी हैं। मतलब कहीं ना कहीं आपके पास ये साक्षरता से बहुत ज्यादा दूर हैं। अगर हम लोग बात करते हैं जनघनत्व की, जो जनजातियों का जनघनत्व है या आप इसको कहते हैं पॉपुलेशन डेंसिटी, पॉपुलेशन डेंसिटी आप जिस बात को यहाँ पर कहते हैं, यह पॉपुलेशन डेंसिटी आपको देखने को मिलती है। बेसिकली, अ, लगभग लगभग हम लोग यहाँ पर बात करते हैं जनजातियों की पॉपुलेशन डेंसिटी आपको 50 देखने को मिलती है, 50 वर्ग किलोमीटर, एक जो वर्ग किलोमीटर है इसमें 50 जनजाति आपको देखने को मिल जाएगी, जनजाति के 50 लोग आपको देखने को मिल जाते हैं। पॉपुलेशन डेंसिटी या जनघनत्व को सर हम लोग कैसे निकालते हैं? जनघनत्व को हम लोग यहाँ पर निकालते हैं कि एक वर्ग किलोमीटर में रहने वाले लोगों की संख्या। देखिए साक्षरता की कोई आपसे बात करेगा, आप लोग बताएँगे हमारी जनजाति 50% आपके पास साक्षर है, मतलब टोटल जो आबादी है इसका 50% आपके पास पढ़ा लिखा है, साक्षर है। लिटरेसी रेट में 7 साल से अधिक उम्र के लोगों को शामिल किया जाता है।
पॉपुलेशन ऑफ एसटी कितनी है सर? 1 करोड़ 53 लाख, इसमें 77 लाख जो है वो मेल कैटेगरी है, मेल लोग हैं, और 75 लाख आपके पास विमन है। लिटरेसी रेट साक्षरता की हम लोग बात करते हैं तो 50% है और जनघनत्व पॉपुलेशन डेंसिटी 50 वर्ग किलोमीटर है। एक वर्ग किलोमीटर में 50 जनजाति लोग आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर हम लोग इनकी आबादी के निवास स्थान की बात करते हैं कि कहां पर आपके पास ये रहती है आबादी, तो आबादी के दो आपके पास हिस्से हैं। आबादी के सर आपके पास दो हिस्से हैं। एक हिस्सा जो आपको शहरी क्षेत्र में देखने को मिलता है, तो अगर हम लोग बात करते हैं ग्रामीण, ग्रामीण मतलब रूरल एरिया की अगर आपसे कोई बात करेगा तो 92% एमपी की 92% जनजाति ग्रामीण एरिया में रहती है। और शहरी क्षेत्र की हम लोग बात करते हैं, शहरी नहीं कह सकते हैं, ये आपके पास जो संक्रमणशील क्षेत्र है, अर्बन आबादी की बात करते हैं तो यह आपके पास मात्र 8% है। मात्र 8% लोग आपके पास जो है ये शहरों तक पहुंचे हमारी जनजाति की। तो 2011 का जो सेंसस है इसके आधार पर जनसंख्या आपसे कोई पूछेगा, पॉपुलेशन ये है, लिटरेसी रेट आपके पास ये है, जनघनत्व आपको इतना देखने को मिलता है, और आबादी कितने प्रतिशत आपके पास जो लोग हैं ये लोग आपको शहरों में देखने को मिलते हैं और कितने प्रतिशत लोग आपके पास जो हैं ये ग्रामीण एरिया में आपको देखने को मिलेंगे। तो ये डेटा आपके सामने है मध्य प्रदेश की जो जनजाति है इनसे संबंधित। अब जब भी हम लोग यहाँ पर बात करते हैं कि एमपी की जनजातियां हैं, इनकी संख्या अगर आपसे कोई पूछना चाहता है, इनकी संख्या आपसे कोई पूछना चाहता है कि कितनी संख्या आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, तो समझिए भाई हमारा जो एमपी है इस एमपी में 43, 43 टाइप हैं जनजातियों की, 43 प्रकार की जनजाति आपको देखने को मिलती हैं। इनमें सबसे बड़ी जनजाति आपके पास भील है, सबसे लार्जेस्ट ट्राइब आपसे कोई पूछेगा आप बताएंगे भील है। और सबसे छोटी जनजाति आपके पास कमार है। कमार जो जनजाति है यह स्मॉलेस्ट ट्राइब ऑफ एमपी है, मध्य प्रदेश की सबसे छोटी जनजाति आपको देखने को मिलेगी। भील लार्जेस्ट ट्राइब है। टोटल 43 प्रकार की 43 प्रजाति पाई जाती हैं एमपी के अंतर्गत जनजाति की। इनमें सबसे बड़ी आपके पास भील है और सबसे छोटी स्मॉलेस्ट आपके पास जो है यह आपको देखने को मिलती है कमार जनजाति। कितनी जनजातियों की संख्या पाई जाती है? 43 पाई जाती है। लार्जेस्ट सबसे ज्यादा किसकी जनसंख्या है आप बताएंगे? सबसे ज्यादा जो जनसंख्या है सर ये हमको देखने को मिलती है भील की, और सबसे कम आपको देखने को मिलेंगी हमारी जो कमार जनजाति है इसकी।
इसी के साथ में आप कुछ और फैक्टों को याद रखना चाहें, एक बार इसको देख लीजिए। टोटल पॉपुलेशन एक करोड़ तिरपन लाख है, इसमें सतहत्तर लाख मेल हैं, सेवेंटी फाइव लाख फीमेल हैं। लिटरेसी रेट साक्षरता दर पचास दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत, आप इसको करेक्ट कर लीजिएगा। लिटरेसी रेट में सात साल से अधिक उम्र के बच्चों को शामिल किया जाता है। जनघनत्व पॉपुलेशन डेंसिटी पचास पर किलोमीटर, पचास लोग पाए जाते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर में। ग्रामीण जो आबादी है ये बानवे परसेंट है, बयानवे प्रतिशत, और शहरी आबादी आठ प्रतिशत है। सिर्फ आठ प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो शहरों तक पहुंचे हैं हमारी जनजातियों के। थोड़ा सा और डेटा देखते हैं, बेहतर तरीके से इसको यहाँ पर समझते हैं। देखिए, अगर हम लोग बात करें हमारी जो ट्राइब है, टोटल एसटी का अगर हम एक डेटा यहाँ पर देखते हैं तो ये मध्य प्रदेश की जो जनसंख्या है, एमपी की आपके पास जो पॉपुलेशन है, इस एमपी की टोटल जनसंख्या का इक्कीस दशमलव छह प्रतिशत पाए जाते हैं। आपसे कोई पूछता है कि भारत की कितने प्रतिशत जनजाति पाई जाती है, तो भारत की जनसंख्या का चौदह प्रतिशत पाया जाता है एमपी में, फोर्टीन परसेंट पाया जाता है एमपी में इंडिया का। तो एक सवाल आपसे यहाँ पर पूछा जाता है, एक बहुत प्यारा सवाल आपके पास बनता है कि अगर हम जनजातियों की बात करते हैं तो पॉपुलेशन या जनसंख्या का जो हिसाब है, इस जनसंख्या के हिसाब से तो हम लोग पहले नंबर पे आते हैं। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा जनसंख्या जनजाति पाई जाती है पॉपुलेशन के हिसाब से, इनकी जनसंख्या के आधार पर हम लोग पहले नंबर पर आते हैं। लेकिन एक सवाल यहाँ से बनता है कि परसेंटेज आपके पास जो है, इस प्रतिशत के आधार पर, या जिसको आप लोग कहते हैं परसेंटेज, इस परसेंटेज के आधार पर हमारी जो रैंकिंग है सर ये तेरहवीं है। हम देश में तेरहवें नंबर पर आते हैं, याद रखिएगा। कभी कभार ऐसे सवाल यहाँ से बन जाते हैं कि पॉपुलेशन के आधार पर आपके देश में संख्या पहली है, पहली है, लेकिन प्रतिशत के आधार पर आपका देश में नंबर कौन सा है आप बता देंगे। देश में हमारा जो नंबर आपको देखने को मिलता है सर, ये आपको तेरहवां देखने को मिल जाता है। हमने ये तो आपको बता ही दिया है, ये तो आपको बता ही दिया है। अगर आप डिस्ट्रिक्ट देखने जाना चाहते हो, अगर आप लोग जिला देखना चाहते हो पॉपुलेशन में, ये पहले भी हम लोग अभी डिस्कस कर चुके हैं थोड़ी देर में कि अगर हम पॉपुलेशन देखते हैं, पॉपुलेशन के आधार पर, तो सबसे ज्यादा मैक्सिमम जो जनजाति आपको देखने को मिलती है यह आपको धार जिले में देखने को मिलेगी सर। कहां पर? धार जिले में। और मिनिमम अगर हम लोग पॉपुलेशन की बात करते हैं एसटी की, यह आपको देखने को मिलती है भिंड जिले में। कहाँ है सर? भिंड जिले में। इसके अपोजिट अगर हम लोग बात करते हैं परसेंटेज, अगर हम लोग बात करते हैं प्रतिशत परसेंटेज, तो परसेंटेज के आधार पर सबसे ज्यादा मैक्सिमम आपके पास जो जनजाति है वो आपको देखने को मिलती है अलीराजपुर में। सर्वाधिक जो जनजाति है आपको अलीराजपुर में देखने को मिलेगी और मिनिमम जो जनजाति है वह आपको भिंड में देखने को मिलती है। मतलब भिंड आपका जो है ये दोनों तरीके से लास्ट, दोनों तरीके से टॉप करता है मिनिमम में। भले जनजातियों की आप जनसंख्या के आधार पर बात करें या जनजातियों की आप यहाँ पर जो प्रतिशत है इस प्रतिशत के आधार पर बात करें, इन दोनों में हमारा भिंड आपके पास टॉप पर है कि सबसे कम जनजाति आपको यहीं देखने को मिलती है प्रतिशत और आपके पास जो पॉपुलेशन है इसमें। अब इसके साथ में आपसे कुछ यहाँ पे और सवाल बन सकते हैं जनजातियों से रिलेटेड। देखिए जैसे आपके पास जनजातीय संग्रहालय है, ये जनजातीय संग्रहालय का आपके पास सवाल पूछा गया था, तो जनजातीय संग्रहालय आपका जो है सर, ये जनजातीय संग्रहालय आपको देखने को मिलता है ये भोपाल में है, है ना। कहाँ देखने को मिलता है सर? ये आपको भोपाल में देखने को मिलता है। अगर आपसे कोई पूछता है कि जो जनजातीय संचार केंद्र है, जनजातीय संचार केंद्र या ट्राइबल आपके पास जो रेडियो है, ये आपको देखने को मिलता है सर झाबुआ में, ये आपको देखने को मिलता है झाबुआ में। इसी के साथ में हम लोग बात करते हैं इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी है ना, इंदिरा गांधी जनजाति आपके पास जो यूनिवर्सिटी है, ये इंदिरा गांधी आपके पास यूनिवर्सिटी है, ट्राइबल यूनिवर्सिटी, यह आपको देखने को मिलती है अमरकंटक में, यह आपको देखने को मिलती है अमरकंटक में। और इंदिरा गांधी ट्राइबल आपके पास जो यूनिवर्सिटी है यह सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, याद रखिएगा केंद्रीय विश्वविद्यालय है और एमपी का आपके पास सेकंड सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। पहली आपकी सागर यूनिवर्सिटी, उसके बाद यही इंदिरा गांधी ट्राइबल आपके पास जो यूनिवर्सिटी बनी है। देखिए पढ़ते रहिए शांति से ना, पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, जिससे आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना रहे। आपके कमेंटों को बाद में लिया जाएगा। आप लोगों को ऐसा लगता है सर कमेंट नहीं लेते, यार अगर आप लोगों के कमेंट यहाँ पर लेने लगेंगे ना तो फिर हालत ख़राब हो जाएगी, पढ़ा नहीं पाएंगे, क्योंकि सबको कमेंट करना होता है, सब चाहते हैं हमारा नाम ले सर, इसीलिए प्लीज़ आप पढ़ते रहिए फोकस के साथ, है ना। ऐसा आपको फोकस जो है ना ये किसी प्रकार में कमी नहीं आना चाहिए, क्योंकि फोकस जब हम लोग कम करते हैं, फोकस जब हम लोग करते हैं तो फिर आपको थोड़ा सा दिक्कत हो जाती है, फिर थोड़ी सी आपके पास परेशानी आपको देखने को मिलने लगती है। अमरकंटक में है, ठीक है। जनजातीय विकास केंद्र, जनजातीय विकास केंद्र या जनजातीय वित्त निगम आप लोग जो भी कहना चाहें, ये आपका 1994 में बना और इसका हेडक्वार्टर आपको भोपाल में देखने को मिलता है। कहाँ पर है सर? भोपाल में। ये कुछ संस्थाएं हैं, जो संस्थाएं आपके पास जनजातियों से संबंधित हैं, आप इनको थोड़ा सा याद रखिएगा। सरकार के द्वारा टांटिया भील पुरस्कार भी दिया जाता है, है ना। सरकार ने जो टांटिया भील पुरस्कार है, ये टांटिया भील पुरस्कार देने की शुरुआत भी की है। इसी के साथ में जो आपका तुलसी सम्मान है, यह तुलसी सम्मान यह भी आपके पास जनजातीय वर्ग से आपके पास संबंधित है। तुलसी सम्मान की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, आपको देखने को मिलेगा। अभी जो आपके पास छिंदवाड़ा यूनिवर्सिटी है, है ना, छिंदवाड़ा आपके पास जो यूनिवर्सिटी है, इसका नाम भी आपके पास शंकर शाह यूनिवर्सिटी आपके पास कर दिया गया है। शंकर शाह यूनिवर्सिटी के नाम से आपके पास ये जानी जाती है। अभी भंवर कुआ का नाम आपके पास जननायक टांटिया भील चौराहा कर दिया गया है। तो ये बहुत सारे काम हैं जो जनजातियों के लिए सरकार के द्वारा यहाँ पर किए जाते हैं, आप इनको थोड़ा सा याद रखिएगा। अभी ऋण मुक्ति आपके पास अधिनियम भी आया है। आपसे कोई पूछेगा कि जो हमारी जनजाति हैं, है ना, जनजाति की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं या जातियों की हम लोग बात करते हैं, इसको ऋण मुक्ति कानून सरकार के द्वारा लेकर आए हैं 2021 का विधेयक कि नॉन लाइसेंस वाले जो साहूकार आपके पास होते हैं, सरपंच जो होते हैं, उनसे अगर आदिवासियों ने किसी प्रकार का भी ऋण लिया है तो वो शून्य घोषित कर दिया गया है 2021 तक। गैर लाइसेंस प्राप्तकर्ता लोगों से अगर आपने ऋण लिया है उसको शून्य घोषित यहाँ पर कर दिया गया है। ठीक है, ये कुछ फैक्ट है, आप देख लीजिए। जनजाति संग्रहालय से क्वेश्चन बना है, भोपाल में है, जो आपका आदिवासी संचार केंद्र है, झाबुआ में स्थापित किया गया है। इंदिरा गांधी ट्राइबल यूनिवर्सिटी, इंदिरा गांधी जनजातीय विश्वविद्यालय आपके पास अमरकंटक में है। ये पहला विश्वविद्यालय है जहाँ पे आप लोग शोध कर सकते हैं ट्राइबल पर। जनजातीय विकास बोर्ड भोपाल में बना है, 1994 में इसकी स्थापना की गई थी। टांटिया भील पुरस्कार, तुलसी पुरस्कार, छिंदवाड़ा यूनिवर्सिटी का नाम यहाँ पर शंकर शाह कर दिया गया है और बहुत सारे नाम अभी परिवर्तित किए गए हैं, ये आप लोग याद रखिए। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो मध्य प्रदेश है, इस मध्य प्रदेश की स्पेशल बैकवर्ड ट्राइब आपके पास कौन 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 सी है। एक क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा जाता है कि हमारा जो एमपी है, इस एमपी की special backward special backward tribe आपके पास कौन कौन सी है, ये सवाल पूछा जाता है। मध्य प्रदेश के संदर्भ में जो अति पिछड़ी जनजाति हैं, मध्य प्रदेश के संदर्भ में अति पिछड़ी आपके पास जो जनजाति है, ये जनजाति कितनी है आप बताएंगे। अति पिछड़ी जनजाति आपके पास तीन है। अति पिछड़ी जनजाति आपके पास सर कौन सी है, तीन है। इनके नाम पर आप एक बार फोकस कीजिए कौन कौन सी है, समझिए। सबसे पहले आप लोग यहाँ पर लिखते हैं बैगा, है ना। सबसे पहले आप लोग यहाँ पर लिखते हैं बैगा ट्राइब। इसके बाद आप लोग यहाँ पर लिखते हैं बाहरिया ट्राइब, बैगा की हम लोग बात करते हैं, बैगा के साथ में बाहरिया की बात करेंगे, और इसी के साथ में आपका जो सहरिया ट्राइब है, ये सहरिया ट्राइब, ये तीन आपकी स्पेशल बैकवर्ड ट्राइब हैं, अति पिछड़ी जनजाति है। सर स्पेशल बैकवर्ड ट्राइब या अति पिछड़ी जनजाति का मतलब क्या होता है सर? ये जनजातियों में भी बहुत पिछड़ी है। आप समझिए, जनजाति ऑलरेडी आपके पास बैकवर्ड है, जनजाति ऑलरेडी आपके पास बैकवर्ड है, ऑलरेडी आपके पास पिछड़ी है, लेकिन ये उनमें भी पिछड़ी है, मतलब जनजातियों में भी ये सबसे पीछे हैं। इसीलिए आप लोग देखेंगे, वैसे तो आप कभी नोटिस नहीं करते हैं, लेकिन आपने कभी एग्जाम फॉर्म देखा हो, कोई भी एग्जाम फॉर्म आप लोग देखिएगा, वहां सरकार के द्वारा इनकी जो फीस होती है वह मात्र पचास रुपए, जो कि पोर्टल चार्ज होता है, वो रखी जाती है। और कोई भी आपके पास जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, एजुकेशन आपके पास जो क्वालिफिकेशन है ये हमेशा कम रहती है, क्योंकि इनके कल्याण करना, इनका विकास करना सरकार का मेन लक्ष्य है। जैसे जनजातियों के कल्याण की हम लोग बात करते हैं, उन जनजातियों में भी सरकार की सबसे पहली जो प्रायोरिटी है वो पहली प्रायोरिटी आपके पास ये वर्ग देखने को मिलेगा जो अति पिछड़ा है, जो बहुत ज्यादा पीछे आपको देखने को मिलता है। तो पूछा जाता है स्पेशल बैकवर्ड ट्राइब कितनी है, अति पिछड़ी जनजाति आपके पास तीन है, इनके नाम आप बता दीजिए, बैगा, भारिया और सहरिया। एक बार आप लोग यहाँ पर देख लीजिए कि जो बैगा, भारिया और सहरिया ये कहाँ पाई जाती हैं। तो ये आपका प्यारा सा मध्य प्रदेश है और इस प्यारे से मध्य प्रदेश में आप इनकी लोकेशन यहाँ पर देख लीजिए कि कहाँ पर आपको देखने को मिलती है हमारी जनजाति बैगा, भारिया और सहरिया। ठीक है, समझिए जरा। जैसे आप सबको पता है कि ये वाला जो एरिया है, ये वाली आपके पास जो बेल्ट है, इस बेल्ट में, इस बेल्ट में आपको कहीं ना कहीं यहाँ पर सहरिया जनजाति देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको जो सहरिया जनजाति है ये देखने को मिलेगी सहरिया। हम लोग छिंदवाड़ा की बात करते हैं, छिंदवाड़ा वाला आपके पास जो रीजन है, यहाँ पर आपको बाहरिया जनजाति देखने को मिलेगी, यहाँ आपको बाहरिया जनजाति देखने को मिलती है। और ये वाला जो आपके पास क्षेत्र है, इधर आपको बैगा जनजाति देखने को मिल जाती है। तो आपसे कोई पूछेगा कि अति पिछड़ी जनजाति कौन कौन सी है, स्पेशल बैकवर्ड ट्राइब कौन कौन सी है, आप बताएंगे बैगा, भारिया और सहरिया। ये जनजातियों में भी बहुत ज्यादा पिछड़ी है, बहुत ज्यादा, मतलब ये अपने सामाजिक आर्थिक तौर पर बहुत पिछड़ी हैं। इनके पास हेल्थ संबंधी बहुत सारी प्रॉब्लम है, शराब के आदि होते हैं, नशे के आदि होते हैं, प्लीज अदरवाइज मत दीजिएगा किसी प्रकार से, ये कमियां हैं और इनको दूर यहाँ पर होना चाहिए। तो ये बहुत पिछड़ी आपको यहाँ पर दिखाई देती है। तो इसमें आपको देखने को मिलेगा सर जो सहरिया है, बैगा है और बहरिया है, ठीक है, ये तीन अति पिछड़ी जनजाति आपको देखने को मिल जाती है।
अब देखिए, आपसे कोई पूछ सकता है कि जो मध्य प्रदेश में जनजातियां हैं, आपकी जो जनजातियां हैं, इन जनजातियों को प्रतिशत वाइज, परसेंटेज वाइज आपसे कोई जिलों का नाम पूछ सकता है कि जिले बता दीजिए, या जनसंख्या की आपसे यहाँ पर कोई बात करता है कि जनसंख्या के आधार पर बता दीजिए कि भैया कौन कौन सी जनजाति आपको कहाँ देखने को मिलती है, ठीक है। तो जैसे अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं जो जनसंख्या है, इस जनसंख्या के आधार पर अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं जनसंख्या की, आपकी जो एसटी पॉपुलेशन है, इस एसटी पॉपुलेशन की अगर हम लोग बात करते हैं जनसंख्या, है ना, एक बार रुकना आप लोग बस। अगर हम लोग बात करते हैं पॉपुलेशन की, तो सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या पाई जाती है ये धार में पाई जाती है। धार के बाद दूसरे नंबर पर आपको यहाँ पर देखने को मिलता है बड़वानी। कुछ नहीं तो दो जिले तो आपको यहाँ पर याद हो, दो जिले तो आपको याद हो कि पॉपुलेशन सर्वाधिक कहाँ पर पाई जाती है। धार में पाई जाते हैं बारह लाख, जो बारह लाख के आसपास की आबादी है सर, ये बारह लाख की आबादी आसपास पाई जाती है। बड़वानी की हम लोग बात करते हैं तो बड़वानी में नौ लाख जो आबादी है ये आपके पास एसटी की है पॉपुलेशन। अगर हम लोग परसेंटेज की बात करते हैं, अगर हम लोग यहाँ पर जो प्रतिशत है इस प्रतिशत की बात करते हैं, तो प्रतिशत के आधार पर, प्रतिशत के आधार पर 89 प्रतिशत जो आबादी है यह आपके अलीराजपुर की है। जो अलीराजपुर है इसके 89 परसेंट है और 87 प्रतिशत, सतासी, सतासी प्रतिशत आपको झाबुआ की देखने को मिलती है। तो ऐसे कभी कभार आपसे नाम पूछे जाते हैं, आप इनको प्लीज थोड़ा सा फोकस करिएगा। यहाँ से क्वेश्चन आपके पास बन जाते हैं कि सबसे ज़्यादा जो जनजा, जन, जनसंख्या है ये धार में बारह लाख देखने को मिलती है। प्रतिशत की हम लोग बात करते हैं तो अलीराजपुर में नवासी प्रतिशत और आपका जो झाबुआ है इस झाबुआ में आपको सतासी प्रतिशत यहाँ पर देखने को मिल जाती है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आगे की कहानी। ये हमने कुछ फैक्चुअल डेटा आपको बता दिया है जनसंख्या जनजाति से रिलेटेड। अब हम एक बार कुछ जनजातियों का वर्गीकरण आपके यहाँ पर बता देते हैं, क्लासिफिकेशन आपको बता देते हैं जनजातियों का, कि जैसे आपसे कोई पूछ सकता है कि क्लासिफिकेशन ऑफ ट्राइब बता दीजिए, है ना, क्लासिफिकेशन की हम लोग आपसे यहाँ पर बात करते हैं, वर्गीकरण कर दीजिए जनजातियों का। तो मध्य प्रदेश की जो जनजाति हैं आप इसको कई भाग में डिवाइड कर सकते हैं। मध्य प्रदेश की जो जनजाति हैं आप इनको कई पार्ट में यहाँ पर डिवाइड कर सकते हैं। जैसे एक आप लोग लिख सकते हैं पश्चिमी, आपके पास जो भाग है पश्चिमी मध्य प्रदेश की जनजाति, पश्चिमी भाग या वेस्टर्न साइड की हम लोग बात करते हैं। एक आप लोग लिख सकते हैं पूर्वी भाग, ठीक है, जो आपका पूर्वी भाग है इस पूर्वी भाग में आप लोग बता सकते हैं ईस्टर्न, यहाँ पर लिख देता हूँ जिससे आप में से किसी को दिक्कत ना हो।
ये हमारा वेस्टर्न पार्ट की जनजाति आपको देखने को मिलेगी। पूर्वी भाग की हम लोग बात करते हैं तो यह आपके पास ईस्टर्न जो पार्ट है, ये ईस्टर्न पार्ट की जनजाति आपको देखने को मिलती है। इसी के साथ में हम लोग बात करते हैं उत्तरी भाग, जो आपका उत्तरी भाग है, इस उत्तरी भाग में आपको देखने को मिल जाती है। नॉर्थ पार्ट की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, नॉर्थ पार्ट, और इसके बाद में आपका जो दक्षिणी भाग है, ये दक्षिणी भाग की हम लोग बात करते हैं, या जैसे आप लोग कहते हैं सेंट्रल जो आपका रीजन है, ये सेंट्रल रीजन की जनजाति आपको देखने को मिलती है। पश्चिमी भाग, पूर्वी भाग, उत्तरी भाग और दक्षिणी भाग, आप इनको लिख लीजिए। यहाँ जनजाति आपको देखने को मिल जाती हैं, यहाँ जनजाति आपको देखने को मिल जाती हैं। इनसे सवाल आपके पास कोई पूछ लेता है। बेसिकली देखिए, जो जब भी आप लोग किसी बुक को पढ़ेंगे तो इस बुक में आपको उत्तर पूर्वी एक ही भाग यहाँ पे बता देंगे, उत्तर पूर्वी भाग आपको बता देते हैं, बट हम लोग इनको चार पार्ट में डिवाइड करके पढ़ेंगे। एक आप पास पश्चिमी भाग की बात करेंगे, एक हम लोग पूर्वी भाग की यहाँ पर बात करेंगे, एक हम लोग उत्तरी भाग की बात करेंगे, दक्षिणी भाग, और इसी के साथ में एक आपको देखने को मिलेगा सेंट्रल, जो मध्य है, इस मध्य में आपको जनजाति देखने को मिल जाती है। तो ये चार पार्ट में आपने जनजातियों को डिवाइड कर दिया है। एक बार मैप बनाइए और इस मैप में कुछ जनजातियों का उल्लेख कीजिए, कुछ जनजातियों का उल्लेख कीजिए जिनसे आपके सवाल यहाँ से बन सकते हैं। आपसे कोई सिंपल से सिम, सिंपली यहाँ से सवाल पूछ सकता है। तो ये अपना प्यारा सा मध्य प्रदेश है और इस प्यारे से मध्य प्रदेश को जब हम लोग इस तरीके से देखते हैं तो यहाँ काफ़ी सारी जनसंख्या आपको देखने को मिलती है। जैसे सबसे पहले हम लोग बात करते हैं ये वाला जो आपके पास पूरा का पूरा सेक्टर है, ये आपका जो पश्चिमी भाग है, इस पश्चिमी भाग की अगर आपसे यहाँ पर कोई बात करेगा तो इस पश्चिमी भाग में आपको सबसे ज्यादा क्या देखने को मिलेगा सर? भील आपके पास जो जनजाति है, ये भील जनजाति आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। भील ट्राइब की हम लोग बात करते हैं या भील जनजाति की हम लोग बात करते हैं, आपको देखने को मिल जाता है। जैसे हमारा ये उत्तर वाला आपके पास जो क्षेत्र है, गुना, ग्वालियर, शिवपुरी, ये वाला जो क्षेत्र आपके पास है, यहाँ आपको देखने को मिलता है सर जो सहरिया जनजाति है, यहाँ पर सहरिया जनजाति आपको देखने को मिलेगा। सहरिया जनजाति की अधिकता आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। ठीक है, जब भी हम लोग आपसे यहाँ पर बात करते हैं, जब भी हम लोग आपसे यहाँ पर बात करते हैं, <clears throat> ये वाला जो आपके पास रीजन है, ये आपका जो पूरा का पूरा पूर्वी क्षेत्र है, इस पूर्वी क्षेत्र की आप लोग यहाँ पर बात करेंगे तो इस पूर्वी क्षेत्र में आपको कोल जो जनजाति है, इस कोल की हम लोग बात करते हैं। इसी के साथ में हमारी जो संथाल जनजाति है, ये संथाल जनजाति आपको देखने को मिलेगी। कोल और संथाल जनजाति आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इसी के साथ में जब हम लोग यहाँ की बात करते हैं, आपका जो छिंदवाड़ा वाला रीजन है, यहाँ आपको देखने को मिलती है छिंदवाड़ा और सिवनी वाला रीजन, यहाँ आपको देखने को मिलेगा बाहरिया जनजाति, बाहरिया जनजाति, बाहरिया आप जिसको कहते हैं। और इसी के पास में इसी के पास में जब हम लोग आते हैं, ये बालाघाट वाला आपके पास जो रीजन है, यहाँ आपको देखने को मिलता है बैगा, है ना। यहाँ आपको देखने को मिल जाता है जो बैगा आपके पास जनजाति है या बैगा ट्राइब आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, बैगा जनजाति आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। आप इसका एक बार मैप बना लें और ये मैप आप लोग बहुत अच्छे से बना लेंगे तो किसी प्रकार की तकलीफ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी नहीं, किसी प्रकार की तकलीफ आपको यहाँ पर देखने को मिलती नहीं है। ये बैगा जनजाति आपके पास जो है, इस बैगा जनजाति के पास में ही जाके जब हम लोग देखते हैं ऊपर वाला आपके पास जो रीजन है यह पूरा का पूरा यहाँ आपको बहुत अच्छे तरीके से देखने को मिल जाता है गोंड जनजाति, यहाँ हमको देखने को मिलती है गोंड जनजाति। हालांकि गोंड जनजाति का जो निवास स्थान है ये आपको इस वाले क्षेत्र में भी देखने को मिलेगा। यहाँ भी हमको जो गोंड जनजाति है ये गोंड जनजाति आपको देखने को मिल जाती है। तो गोंड आपको पूर्वी क्षेत्र में और इसी साथ में पश्चिमी क्षेत्र में भी आपको दिखाई देती है। सहरिया जनजाति की हम लोग बात करते हैं तो सहरिया जनजाति आपको उत्तर में दिखाई देती है। ये पूरी की पूरी आपके पास जो है ये भील जनजाति है, भील जनजाति का संकीर्ण आपको देखने को मिल जाता है। इसी के साथ में इसी के साथ में जब भी हम लोग बात करते हैं तो ये जो क्षेत्र आपके पास है यह गोंड जनजाति, बहारिया, बैगा आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। हमारा जो बैतूल है, इस बैतूल के आसपास की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं बैतूल में, तो इस क्षेत्र में आपको देखने को मिलते हैं कोरकू, है ना। कोरकू, सॉरी, कोरकू आपके पास जो है ये कोरकू आपको देखने को मिलते हैं बैतूल में, इनका संकीर्ण आपको देखने को मिल जाता है। तो कभी कभार रीजनल आपसे कोई पूछता है, रीजनल लेवल पर आपसे कोई पूछता है, छोटे स्तर पर आपसे कोई पूछता है किस एरिया में कौन सी जनजाति पाई जाती है, कहां पर कौन सी जनजाति पाई जाती है, तो आप उनको बता देंगे कि इस प्रकार की जनजाति आपको देखने को मिल जाती है, है ना। इस प्रकार की जनजाति आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, आप इनको थोड़ा सा याद रखें। कोल, संथाल, गोंड, बैगा, भारिया, भील, कोरकू, सहरिया। इसके अलावा देखिए और भी काफी सारी आपके पास जनजातियां हैं, जैसे हमारी दो घुमक्कड़ जनजाति है, हमारे पास दो घुमक्कड़ या अर्ध घुमक्कड़ आप इनको कहते हैं। अर्ध घुमक्कड़ मतलब यह या तो पूरे टाइम घूमती रहती हैं या कुछ समय एक जगह रह के फिर दूसरी जगह आपके पास चली जाती हैं। दो आपके पास घुमक्कड़ जनजाति हैं और ये दो घुमक्कड़ जनजाति आपके पास कौन कौन सी हैं सर आप बताते हैं। एक आपको देखने को मिलेगा अगरिया, ठीक है, अगरिया जो आपके पास है यह घुमक्कड़ जनजाति है। और दूसरे नंबर पर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं बेड़िया। अब देखिए अगरिया सर कौन से होते हैं, सॉरी अगरिया और इसी के साथ में एक आपको देखने को मिलेगा दूसरे नंबर पर जो बंजारे होते हैं, बंजारे। अगरिया और आपके पास जो बंजारे हैं ये घुमक्कड़ आपके पास जनजाति है। और इसमें एक और आपको देखने को मिलती है, इसमें एक और आपको देखने को मिलती है जिसको आप लोग कहते हैं बेड़िया, है ना, जिसमें आप लोग यहाँ पर कहते हैं बेड़िया। और आप लोगों ने अगर कभी करीला के बारे में सुना हो, करीला, तो करी करीला आपके पास जो है इस करीला में आपके पास क्या होता है, राई डांस होता है, राई। और ये जो राई डांस आपके पास होता है ना, ये बेड़नी करती है। करीला में माँ जानकी का आपके पास मंदिर है, माँ जानकी का मंदिर है। जब ये वनवास में आपके पास थी, भगवान राम ने इनको वन से, घर से निकाल दिया था, वन से वापस आने के बाद, तो यह जो करीला क्षेत्र है, यहाँ इनका मंदिर बनाया गया है माँ जानकी का। और वहाँ एक बेड़िया समुदाय आपके पास पाया जाता है। इनकी जो महिलाएं आपके पास होती हैं वह राई नृत्य करती हैं और यह आपके पास बेड़नी कहलाती है। तो घुमक्कड़ और अर्ध घुमक्कड़ आपके पास जो जनजाति है यह आपको देखने को मिलेंगी, जिनमें अगरिया और बंजारे आपके पास आ जाते हैं, साथ में बेड़िया आपको देखने को मिलेंगे। पूर्वी क्षेत्र में कोल, संथाल और यहीं पर आपकी जो पानी का जनजाति है, ये पानी का जनजाति आपको देखने को मिलेगी। और इसी क्षेत्र में आपको कमार जनजाति देखने को मिलती है, कमार, ये कम जनजाति, इनकी संख्या आपके पास कम देखने को मिलती है। तो पश्चिमी क्षेत्र में भील जनजाति, उत्तरी क्षेत्र की हम लोग बात करते हैं सहरिया। सहरिया के साथ में यहाँ आपको बंजारे देखने को मिलेंगे। इस क्षेत्र में अगर हम लोग बात करते हैं सहरिया, सहरिया के साथ में जो बंजारे होते हैं, ये बंजारे, बेड़िया, ये सब कुछ आपको देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि बुंदेलखंड में बेड़िया जनजाति की आपको ठीक ठाक संख्या यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो इस तरीके से अगर आपसे यहाँ पर कोई पूछता है जनसंख्या के बारे में, तो आप ये जनसंख्या यहाँ पर बता सकते हैं कि क्या, कितनी, किस क्षेत्र में कौन सी आपके पास जनजाति पाई जाती है। आप इसका एक बेहतर तरीके से मैप बना लीजिए और फिर हम आगे बढ़ाते हैं कहानी को और समझते हैं कुछ कहानी और आपके पास जो जनजाति है इन जनजातियों से रिलेटेड अगर कुछ भी आपके पेपर में आता है तो हम उनको बेहतर तरीके से समझते हैं। <clears throat> चलिए लिखिए, आप थोड़ा सा ये डायग्राम बनाइए बढ़िया तरीके से। अगर आप लोग डायग्राम बनाते हैं तो जो मेंस आप लिखने जाएंगे उस मेंस में आपको डायग्राम बनाने की आदत पड़ जाएगी और मेंस में डायग्राम आप लोग काफी अच्छा बना देंगे। अगर आप मेंस में डायग्राम काफी अच्छा बना देंगे तो नंबर मिलने की संभावना और अच्छी यहाँ पर हो जाती है। तो कौन सी जनजाति कहाँ पाई जाती है, आप इसका बढ़िया मैप बना लीजिए, बेहतर मैप बना लीजिए, जिससे आप बेहतर तरीके से अपने आप को यहाँ पर एक्सप्रेस कर पाओ, किसी प्रकार की आपको कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं रहे। ठीक है भैया, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये मैप आपने बना लिया है ऐसी उम्मीद कर रहा हूं मैं। दो मिनट का समय और आपको दे देते हैं, अच्छे से बना लीजिए जिससे किसी प्रकार की कोई तकलीफ नहीं रहे। देखो, हम अभी जनजातियों को स्टार्ट भी नहीं किया है, ऑलमोस्ट हमारी डेढ़ घंटे के आसपास की क्लास हो गई है। अभी हम सिर्फ और सिर्फ एक समझ को विकसित कर रहे हैं, एक।
समझ आपके पास जो है उसको हम लोग यहाँ पर विकसित कर रहे हैं कि जनजातियों से संबंधित आपके पास जो इंपॉर्टेंट फैक्ट हो सकते हैं वह क्या हो सकते हैं, ध्यान रखिए। तो ये जो लेक्चर आप देख रहे हैं tribes का, one of the best lecture आपको दिखाई देगा एमपी में। इससे बेहतरीन लेक्चर आपको जनजातियों का देखने को नहीं मिल सकता है। तो कुछ उम्मीदें आपसे भी की जाती हैं। क्या की जाती हैं सर? आप इसको लाइक, शेयर और जैसे ही आप इस लेक्चर को कभी दोबारा देखने आते हैं, आपका जो प्यारा सा फीडबैक है वो आपको यहाँ पर जरूर देना है। बहुत मेहनत लगती है बेटा इन लेक्चरों को बनाने में। सिर्फ ये वो काम नहीं है कि मैंने कहीं से भी डेटा उठाया और इसको आपके सामने एक पीपीटी बना के ले आया। आगे जब इनका जो फैक्चुअल डेटा आएगा वो पीपीटी से हम लोग पढ़ेंगे, ऐसी बात नहीं है नहीं पढ़ेंगे, बट जब बहुत ज़्यादा फैक्चुअल आएगा, ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपके पास है और इस बेसिक अंडरस्टैंडिंग को तो बोर्ड से ही बेहतर तरीके से क्लियर किया जा सकता है। हम लोग थोड़ा सा पानी पी लेते हैं, ठीक है। आप इसको यहाँ पर बना लीजिए और फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे और आगे की कहानी यहाँ से समझते हैं। तो प्लीज आप इसको बनाइए, आप इसको नोट कर लिए होंगे ऐसी उम्मीद है। तो ये एक आपके सामने मैप के थ्रू हमने प्रेजेंटेशन देखा था कि हमारी जनजातियां हैं ये कहाँ पर कौन सी हैं, और अब हम लोग एक एक जनजाति जो है इसको यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। देखिए जनजाति अब आपके पास थोड़ी सी ज़्यादा है और ज़्यादा है तो हर एक को अगर हम लोग लिखेंगे तो लिखने में यहाँ पर थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग जाएगा। तो इस पर्पज़ पे हम लोग यहाँ पर एक जो पीपीटी है उसका यूज़ कर सकते हैं। तो अब कुछ समय तक आपकी जो क्लास रहेगी आगे आने वाले समय पर वो हम पीपीटी पर यहाँ पर देखने वाले हैं। तो स्वागत है आप लोगों का। देखिए आप इसको एक बार बेहतर तरीके से यहाँ पर समझ लीजिए, है ना, बेहतर तरीके से समझ लीजिए जिससे आपको किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं रहे। आ, क्योंकि हमारी जनजातियां हैं, इनके मैप आपके सामने हैं कि कौन सी जनजाति कहाँ पर है, ठीक है। थोड़ा सा ब्रेक भी आप लोगों ने यहाँ पर ले लिया है, आपने इसको नोट भी अच्छे से कर लिया होगा। तो अब देखो पढ़ने को तो बहुत सारी जनजाति हैं सर, बट हम लोग पढ़ेंगे मेन मेन जनजातियों के बारे में। जैसे भील जनजाति की बात करते हैं, इसके बारे में बहुत कुछ पढ़ना है। गोंड जनजाति की बात करते हैं, इसके बारे में बहुत कुछ पढ़ना है। बहरिया की हम लोग बात करते हैं, बैगा की हम लोग बात करते हैं, सहरिया, ये कुछ मेन इंपॉर्टेंट आपके पास जनजाति हैं, इनके बारे में आपको हर एक तथ्य को, हर एक फैक्ट को बारीकी से पढ़ना होता है, ठीक है भाई। चलिए तो आप इसको आप नोट डाउन कर लिया है। अब हम कहानी को थोड़ा सा दूसरे तरीके से आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि क्या अभी तक मैंने आपको पढ़ाया है। ये सारी की सारी बातें एक बार मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। इतनी सारी चीजें हमने आपको यहाँ पर बता दी हैं, ये सारी चीजें आप एक बार यहाँ पर देख लीजिए। देखिए परिचय हम लोग यहाँ पर देखने वाले थे, परिचय मैंने आपको बता दिया है। जनजातियों की विशेषताएं मैंने आपको बता दी हैं कि जनजाति आपके पास होती क्या है, ये हमने आपको बता दिया है। मध्य प्रदेश का जो भौगोलिक वितरण है ये भी हमने देख लिया है, मैप के थ्रू भी आपको बता दिया है, मैप के थ्रू भी आपको बता दिया है और विदाउट मैप भी आपको बता दिया है। जनजाति क्या होती है परिचय हमने देख लिया। अभी एक बार आपको बताऊंगा सारा जो पढ़ाया है ये पूरा का पूरा लिखा हुआ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा।
तो ये अभी इतने सारे टॉपिक हमको और यहाँ पर कवर करने हैं, तो हर एक बिंदु को अपन कवर करते चलेंगे। तो स्वागत है आप लोगों का। चलिए भाई देखो, परिचय हमने आपको क्या बताया था, जनजाति आदिवासी एक ऐसा मानव समूह है जो राज्य के विकास की पूर्व स्थिति में था या अब भी राज्य के बाहर है तथा विकास के सोपान में सबसे निचले स्तर पर है। ठीक है, सबसे निचले पायदान पर आपके पास जो पाया जाता है आप उसको यहाँ पर जनजाति कहते हैं। जनजाति को आप आदिवासी भी कहते हैं, आदि प्लस वासी अर्थात मूल निवासी, ये शब्द भी हमने यहाँ पर देखा था। हमारी जो जनजातियां हैं ना बेटा, ये प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई परिवार का प्रतिनिधित्व करती हैं। पूछा जाता है ये कहाँ से आती हैं, ये कहाँ से आती हैं आप बताएंगे। प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड आपके पास जो समूह है उस प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड समूह से संबंधित है। काफी सारी फैमिलीज आप लोग पढ़ते हैं ट्राइब की, जैसे आप पढ़ेंगे द्रविड़, प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड, ठीक है, मंगोलाइड, उनमें से मोस्टली हमारी आपके पास जो जनजाति हैं ये प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड परिवार से आपके पास संबंधित हैं, याद रखिएगा। इनकी एक सिंपल सी परिभाषा आपसे कोई पूछेंगे तो आप क्या बताएंगे, ये लोग एक निश्चित भूभाग पर निवास करते हैं जिनकी अपनी भाषा है, इनकी अपनी अलग भाषा है, सभ्यता है और अलग इनके एक सामाजिक संगठन है। जब भी आप किसी जनजाति वर्ग से मिलेंगे, किसी भी जनजाति समूह से जाके मिलेंगे, तो इनके आपको सारी की सारी विशेषताएं आपको अलग देखने को मिल जाती हैं। भाषा अलग तरीके से दिखाई देगी, कल्चर अलग दिखाई देगा, इनके जो सामाजिक संगठन है आपको यहाँ पर अलग दिखाई देते हैं। तो जनजाति की परिभाषा मैंने आपको बता दी थी, इस पर समय खराब नहीं करते हैं। चलिए, ये सब पूरा का पूरा आपके पास संवैधानिक प्रावधान हमने आपको बता दिए हैं। <clears throat> जनजातियां ये आपने देख लिए कि सबसे ज्यादा भील है, फिर गोंड है, फिर कोल आपके पास आएगी। अत्यंत पिछड़ी स्पेशल बैकवर्ड बैगा, भारिया, सहरिया आपको यहाँ पर बता दिया है। अन्य प्रमुख जनजातियां बंजारा, कोरकू, अगरिया, पारधी आदि। ठीक है भाई, चलिए ये विशेषताएं हमने आपको बता दी थी कि निश्चित भूभाग पर रहते हैं ये लोग, इनका एक समूह का एक संकलन होता है। मोस्टली जनजाति आपके पास मांसाहारी होती है। मांसाहारी ये आपके पास बहुत ज्यादा अब जंगल में रहते हैं, जंगल से या तो फल फ्रूट मिलते हैं या फिर जानवर मिलते हैं, तो उन्हीं को क्या करते हैं, ये शिकार करते हैं और फिर यहाँ पर खा जाते हैं, याद रखिएगा। ठीक है भाई, चलो <clears throat> अब देखो, हमने ये भी आपको बताया था कि पूर्वी क्षेत्र की जनजाति, दक्षिणी क्षेत्र की जनजाति, पश्चिमी क्षेत्र, उत्तरी क्षेत्र और अन्य क्षेत्र, ये क्लासिफिकेशन भी मैंने आपको यहाँ पर बता दिया था। हम लोग देखते हैं सबसे पहले पूर्वी क्षेत्र। देखिए पूर्वी क्षेत्र आपके पास जो है ना, इसमें चौदह प्रतिशत के आसपास जनजाति आपके पास निवास करती है। तो आपसे कोई पूछ सकता है, जैसे देखिए आपका ये एमपी है, हमारा ये प्यारा सा मध्य प्रदेश है, और इस प्यारे से मध्य प्रदेश को अगर आप लोग यहाँ पर क्लासिफाइड करते हैं तो इस तरीके से यह वाला जो क्षेत्र आपके पास ये पूर्वी क्षेत्र है। इस पूर्वी क्षेत्र में कितने प्रतिशत, चौदह प्रतिशत जनजाति, चौदह परसेंट ऑफ जो एसटी है एमपी की, ये इस वाले एरिया में आपके पास रहती है। कहां पर, ईस्टर्न पार्ट में।
इसमें कौन कौन से जिले आते हैं सर? सिंगरौली, शहडोल, अनूपपुर, कटनी, सीधी और उमरिया। ये जो जिले आएंगे, ये जिले आपसे कोई पूछ सकता है कि पूर्वी जो जनजाति क्षेत्र है इसमें कौन कौन से जिले आते हैं, आप बता देते हैं। सिंगरौली आएगा, सिंगरौली, शहडोल आएगा, अनूपपुर आएगा, कटनी आएगा, सीधी आएगा, उमरिया। मतलब ये जो पूरा का पूरा आपके पास बेल्ट है, ये पूरा का पूरा जो बेल्ट आपके पास होता है यह पूर्वी क्षेत्र में आता है और इस पूर्वी क्षेत्र में चौदह परसेंट, चौदह प्रतिशत जनजाति पाई जाती है एमपी की। इसमें इंपोर्टेंट क्या है सर? कोल, कोल जनजाति, पानी का, मुड़िया, उराब, बैगा, ये इंपोर्टेंट जनजाति आपके यहाँ पर देखने को मिलती हैं। और ये जो जितनी जनजाति आपके पास है इनमें जो सेक्स रेशियो है इनमें बहुत ज्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा, लिंग अनुपात में बहुत ज्यादा अंतर आपको देखने को मिल जाता है। एक सिंपल सा सवाल आपसे बन सकता है कि पूर्वी क्षेत्र में एमपी की टोटल जो ट्राइब है इसका कितने प्रतिशत पाई जाती है? आप बताएंगे चौदह परसेंट टोटल ट्राइब का पाया जाता है ईस्टर्न पार्ट ऑफ एमपी के अंतर्गत। कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं, जिले बताने की जरूरत तो नहीं है, लेकिन जनजातियों में आप लोग थोड़ा सा याद रखिएगा, कोल, संथाल, पानिका, मुड़िया, उराव, बैगा, ये पूर्वी क्षेत्र में आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर हम लोग बात करते हैं दक्षिणी क्षेत्र का सर, तो यहाँ पर चौबीस परसेंट सदर्न आपके पास जो रीजन है, इस सदर्न रीजन में ये आपका जो दक्षिणी वाला क्षेत्र है, इस दक्षिणी वाले क्षेत्र में आपको चौबीस परसेंट यहाँ पर चौबीस प्रतिशत जनजाति आपको देखने को मिलती है। चौबीस प्रतिशत जनजाति यहाँ पर आपके पास निवासरत है। जिले कौन कौन से आते हैं सर? तो बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, हरदा, बालाघाट, मंडला, डिंडौरी, ये यहीं से शुरू होते हैं। ये मंडला से शुरू होते हैं, डिंडौरी, बालाघाट, यहाँ तक आपके पास आ जाते हैं। इस बेल्ट में चौबीस परसेंट सदर्न जो पोर्शन है एमपी का, इस सदर्न पोर्शन में चौबीस परसेंट, चौबीस परसेंट आपके पास जो एसटी है, चौबीस प्रतिशत आपके पास जो जनजाति है, यह जनजाति आपकी दक्षिणी क्षेत्र में यहाँ पर निवास करती है। इसके जो जिले हैं बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, आप लोग याद रखिएगा। यहाँ जो प्रमुख जनजाति है कोरकू, भारिया, प्रधान, गोंड, ये आपकी प्रमुख जनजाति देखने को मिलेंगी और गोंड इनमें सबसे ज्यादा है। आपसे पूछा जाएगा कि पूर्वी क्षेत्र में सर्वाधिक कौन सी जनजाति पाई जाती है, आप बताएंगे कोल। जो कोल है यह सबसे ज्यादा है। आपसे कोई पूछेगा कि दक्षिणी क्षेत्र में सर्वाधिक कौन सी पाई जाती है, आप बताएंगे गोंड। दक्षिणी क्षेत्र में पाई जाती है गोंड। गोंड भारत की सबसे बड़ी जनजाति है और एमपी के दूसरे नंबर की सबसे बड़ी जनजाति है। तो पूर्वी क्षेत्र में कितने परसेंट लोग पाए जाते हैं सर? पूर्वी क्षेत्र में चौदह परसेंट जनजाति। प्रमुख जनजाति कौन सी है, इंपोर्टेंट ट्राइब कौन सी है? कोल आपको देखने को मिलती है। और स्पेशल फीचर क्या है? डिफरेंस बिटवीन सेक्स रेशियो, बहुत अंतर देखने को मिलेगा लिंगानुपात में। दक्षिणी जो क्षेत्र है, सदर्न पार्ट ऑफ एमपी में चौबीस परसेंट टोटल एसटी की पॉपुलेशन का चौबीस परसेंट ओनली सदर्न पार्ट में पाया जाता है। और सदर्न पार्ट में आपका जो मंडला डिस्ट्रिक्ट है, इससे लेके पूरा का पूरा दक्षिण वाला जो क्षेत्र है आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। इनमें कौन कौन सी जनजातियां हैं सर?
कोरकू देखो बैतूल के लिए फेमस है, भारिया आपकी पातालकोट के लिए फेमस है, गोंड, ठीक है, गोंड सबसे ज्यादा संख्या में आपके यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो एक क्षेत्र आपका कवर हो गया है, दूसरा क्षेत्र आपका यहाँ पर कवर हो गया है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं पश्चिमी क्षेत्र। पश्चिमी क्षेत्र की बात करेंगे तो यहाँ आपको लगभग 30% जनजाति जनसंख्या पाई जाती है। टोटल जो पॉपुलेशन है, इस टोटल पॉपुलेशन का 30%, टोटल पॉपुलेशन का 30% कहाँ पाया जाता है सर? ये वेस्टर्न रीजन में पाया जाता है। जिले आपको बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि झाबुआ, बड़वानी, धार, खरगोन, खंडवा, बुरहानपुर और रतलाम ये जिले आपके पास आते हैं। जैसे हमारा ये प्यारा सा एमपी है, इस प्यारे से एमपी के आप जब पश्चिमी क्षेत्र को देखने के लिए यहाँ पर जाते हैं तो पश्चिमी क्षेत्र में ये सारे के सारे जिले आपको दिखाई देंगे, यहाँ से लेकर यहाँ तक का ये जो पूरा का पूरा आपके पास जो क्षेत्र है ना भाई, ये आपका पश्चिमी क्षेत्र है। इस पश्चिमी क्षेत्र में सर क्या पाया जाता है? तीस प्रतिशत, थर्टी परसेंट आपके पास जो ट्राइब है, थर्टी परसेंट ट्राइब आपको यहाँ देखने को मिलेगी। और इसके अंतर्गत आपका जो झाबुआ और अलीराजपुर है, झाबुआ और अलीराजपुर की हम लोग बात करते हैं, ये मेन डिस्ट्रिक्ट आपके पास है। धार, झाबुआ, अलीराजपुर, धार, बड़वानी, ये मेजर डिस्ट्रिक्ट आपके पास रहेंगे, धार और इसी के साथ में हमारा जो बड़वानी है, ये बड़वानी। यहाँ इंपॉर्टेंट ट्राइब कौन सी रहेगी सर? तो सबसे इंपॉर्टेंट ट्राइब आपके पास रहेगी भील। भील जो कि मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति आपको देखने को मिलती है। पश्चिमी क्षेत्र में तीस प्रतिशत, पूर्वी क्षेत्र की हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर चौदह प्रतिशत, यहाँ इंपोर्टेंट जनजाति कौन सी है सर? कोल जनजाति है सबसे इंपोर्टेंट। और दक्षिणी क्षेत्र की बात करते हैं तो यहाँ चौबीस प्रतिशत पाए जाते हैं, चौबीस प्रतिशत। और यहाँ सबसे बड़ी आपके पास सर कौन सी है? गोंड है, गोंड है, याद रखिएगा। चौदह और चौबीस और तीस, ये बहुत बड़ा नंबर आपके पास यहाँ पर हो जाता है। और पश्चिमी क्षेत्र में पाई जाती है आपके पास कौन सी सर? भील जनजाति। इसके बाद हम लोग बात करते हैं उत्तरी क्षेत्र। उत्तरी क्षेत्र में ग्वालियर, शिवपुरी, श्योपुर ये आपको देखने को मिलते हैं, सहरिया, खैरबार और सोर, ये जनजाति आपको पूर्वी क्षेत्र, सॉरी उत्तरी क्षेत्र में आपको देखने को मिल जाती है। नदन पोर्शन मतलब बेटा हम लोग इस वाले क्षेत्र की यहाँ पर बात कर रहे हैं और यहाँ की जो सबसे इंपोर्टेंट जनजाति है आप इसको जानते हैं सहरिया जनजाति के नाम से या सहरिया ट्राइब के नाम से। तो हमने अभी यहाँ पर क्या देखा है कि किस रीजन में कौन सी जनजाति पाई जाती है और कितने परसेंट जनजाति पाई जाती है, कितने परसेंट tribes आपको देखने को मिलती हैं। सदर्न पोर्शन में, सदर्न पोर्शन या दक्षिणी क्षेत्र आप जिसको कहते हैं, यहाँ आपको चौबीस परसेंट वेस्टर्न। देखिए अगर इनका कोई अरेंजमेंट पूछता है, इनमें अगर आपसे कोई एक ऑर्डर में पूछता है कि जनजाति बहुल एरिया को बताइए, तो सबसे पहले आप किसको लिखेंगे सर? सबसे पहले लिखेंगे वेस्टर्न।
वेस्टर्न के बाद लिखेंगे सदर्न, सदर्न के बाद लिखेंगे आप ईस्टर्न, और उसके बाद लिखेंगे आप लोग नॉर्थ, और उसके बाद आप लोग लिखेंगे सेंट्रल या अदर रीजन। ये इनका एक क्रम है। सबसे ज्यादा जनजाति पश्चिमी क्षेत्र में, उसके बाद पाई जाती है दक्षिणी क्षेत्र में, उसके बाद पूर्वी क्षेत्र और उसके बाद उत्तरी, और फिर अन्य क्षेत्र आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो जनजातियों का ये जो वर्गीकरण है, ये जो वितरण है, आप इसको बेहतर तरीके से याद रखिएगा। अब देखिए, मध्य प्रदेश में देश की सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति निवास करती है, इसीलिए इसे जनजातीय प्रदेश भी कहते हैं। हम इन सब के बारे में देखेंगे, गोंड, भील, ठीक है, हम लोग आपको यहाँ पर बताने वाले हैं जो गोंड ट्राइब है, इस गोंड के बारे में हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं भील ट्राइब को लेकर। हम लोग यहाँ पर जानेंगे जो कोरकू है, इस कोरकू जनजाति के बारे में। हम लोग जानेंगे जो अगरिया है, इस अगरिया जनजाति, पानी का ट्राइब अगरिया पानी का, इसी के साथ में आपका जो बंजारा है, इस बंजारा ट्राइब और पारधी, ठीक है, इनके बारे में। आपदाग्रस्त जनजातियां या विशेष पिछड़ी जनजातियां जो आपके पास इंडेंजर्ड आपके tribes हैं या जो स्पेशल बैकवर्ड tribes हैं, वह आपके पास है बैगा, बहारिया और सहरिया। इनके क्षेत्र आपको पता है। बैगा आपको देखने को मिलता है <clears throat> दक्षिणी क्षेत्र में, बहारिया आपको देखने को मिलता है दक्षिणी क्षेत्र में, और सहरिया आपको देखने को मिलता है कहां पर सर, उत्तरी क्षेत्र में। तो इनके क्षेत्र भी आपको पता है। ये सारी की सारी जनजातियों के बारे में आपको विशेष पढ़ना है और बाकी जो छोटी जनजाति हैं वो भी आपको यहाँ पर पढ़ाई जाएंगी। तो ऐसी उम्मीद कर रहे हैं इतना सब कुछ आपको बहुत बेहतर तरीके से समझ में आ रहा होगा, इसमें किसी प्रकार की किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। फैक्चुअल डेटा, हाँ बेटा, अब यहाँ पर जो हमको देखने को मिलेगा वो हर एक चीज तथ्य है और इसीलिए ये प्रेजेंटेशन आपके सामने है। अदरवाइज हम हमेशा हर चीज को बोर्ड से ही आपको पढ़ाते हैं। जल्दी कवर करना है, 10 से 12 घंटे का टाइम जिस चीज में लगता है उसको 5 से 6 घंटे में हमको यहाँ पर कवर करना है, इसीलिए ये प्रेजेंटेशन आपके सामने है, तो परेशान मत होइएगा, ठीक है। चलिए <clears throat> हम लोग सर क्या क्या पढ़ेंगे एक जनजाति के बारे में, तो सबसे पहले उनका परिचय देखेंगे। सबसे पहले हम लोग उनका क्या पढ़ेंगे सर, इंट्रोडक्शन आपको पढ़ना चाहिए। इंट्रोडक्शन के बाद आपको उनका जो भौगोलिक वितरण है, जियोग्राफिकल इनकी जो लोकेशन है आपको पता हो, इनकी उपजाति, सब ट्राइब, ठीक है। तो सबसे पहले आपको एक चीज यहां पर पता होना चाहिए कि इंट्रोडक्शन ऑफ ट्राइब क्या है, मतलब ये ट्राइब की उत्पत्ति कहां से हुई है, इसका ओरिजिन कहां से हुआ है। इसके बाद आपको इनकी जियोग्राफिकल जो लोकेशन है ये पता हो कि किस क्षेत्र में आपके पास रहते हैं। फिर इनकी सब ट्राइब के बारे में हमको यहाँ पर जानेंगे कि एक जनजाति की सब ट्राइब कौन सी है। फिर हम इनकी जो सोशल फीचर है या सोशल जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इनको देखेंगे, इनकी जो इकोनॉमिक कंडीशन है, इकोनॉमिक सिचुएशन को आपको बताएंगे, रिलीजियस इनकी जो फेस्टिवल होते हैं वो यहाँ पर देखेंगे, सांस्कृतिक कल्चरल इनका देखेंगे, इसमें मैरिज अफेयर्स आते हैं, फोक डांस आता है, इनके फेस्टिवल्स आते हैं। तो इतनी सारी चीजों को जब हम लोग पढ़ते हैं किसी एक जनजाति के बारे में, तो किसी तरीके की कोई भी परेशानी आपको देखने को नहीं मिल सकती। इस तरीके से जब हम एक जनजाति को पढ़ते हैं तो हर एक सवाल आपका यहाँ पे कवर हो जाता है।
तो किसी भी जनजाति को पढ़ने के लिए सबसे पहले उसका परिचय, उसके बाद भौगोलिक वितरण, उपजाति, सामाजिक विशेषताएं, आर्थिक विशेषताएं, धार्मिक विशेषताएं, सांस्कृतिक और इसमें विवाह, लोक नृत्य और पर्व आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। यही सब हमको यहाँ पर सीखना है और आगे बढ़ाते हैं कहानी को। देखो भाई, सबसे पहले गोंड जनजाति। अब देखो गोंड जनजाति को जब भी आप लोग पढ़ते हैं दो बातें याद रखिए। क्या याद रखना है? एक तो जो भारत है, इंडिया, भारत की सबसे बड़ी जनजाति है, भारत की सबसे बड़ी जनजाति याद रखिएगा। दूसरा आप लोग याद रखेंगे जो मध्य प्रदेश है, हमारा जो एमपी है, इसकी सेकंड लार्जेस्ट ट्राइब है, इसकी दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है। और तीसरा आप लोग याद रखेंगे कि मध्य प्रदेश का जो एमपी है, इसका सबसे बड़ा, एमपी का जो सबसे बड़ा जनजाति समूह है, मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जो जनजाति समूह है वह आपके पास यही है गोंड ट्राइब। यही आपके पास गोंड ट्राइब। सर कहाँ पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है? तो हमारा जो मध्य प्रदेश है, इस मध्य प्रदेश के अगर हम लोग दक्षिणी क्षेत्र की आपसे यहाँ पर बात करते हैं, हमारे एमपी का अगर आप लोग दक्षिणी क्षेत्र यहाँ पर देखने के लिए जाएंगे, इस दक्षिणी क्षेत्र में पूरा का पूरा आपका जो सदर्न पोर्शन है, इस पूरे सदर्न पोर्शन में यहां से लेके यहां तक आपको हर जगह गोंड जनजाति देखने को मिल जाती है। तो सबसे पहले हम बताएंगे कि यह भारत की, इंडिया की सबसे बड़ी जनजाति है, लार्जेस्ट ट्राइब ऑफ इंडिया। दूसरे नंबर पर हम लोग बताएंगे एमपी की यह सेकंड लार्जेस्ट ट्राइब है। और तीसरा आप लोग बताएंगे एमपी का जो ट्राइबल ग्रुप है, इस ट्राइबल ग्रुप में यह पहले नंबर पर आपको देखने को मिलती है। जनजाति समूह में largest tribal group of MP हमारी गोंड जनजाति है। किस रीजन में मोस्टली आपको देखने को मिलती है? तो सदर्न आपके पास जो रीजन है, इस दक्षिणी क्षेत्र में आपको गोंड जनजाति देखने को मिलती है। देखिए इसका जो ओरिजिन हुआ है, इसकी जो उत्पत्ति है, ये तेलुगु भाषा का एक शब्द है कोंड। एक आपके पास वर्ड है तेलुगु कोंड, और इसका मतलब होता है पहाड़। इसका मीनिंग आपके पास होता है माउंटेन, है ना, माउंटेन और पर्वत के निवासी, मतलब ऐसे लोग जिनका रेसिडेंस आपके पास माउंटेन है, वह आपके पास गोंड कहलाए। गोंड शब्द की उत्पत्ति कहां से हुई है? गोंड जो शब्द है ये कहां से आया है, क्वेश्चन आपसे बनता है। आप बताएंगे जो गोंड शब्द है, इस गोंड शब्द की उत्पत्ति तेलुगु भाषा का एक शब्द है कोंड। कोंड जो शब्द है इसका मतलब होता है पर्वत निवासी, मतलब ऐसे वाले लोग जो पर्वतों पर रहते थे या जिनका रेजिडेंस आपके पास माउंटेन हुआ करता था, उनको ही हमने यहाँ पर गोंड बोला है।
ये किस ग्रुप से संबंधित है आप बताएंगे। यह प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड, प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड आपके पास जो ग्रुप है, इस प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड ग्रुप से आपके पास संबंधित है। मतलब क्या है सर? मतलब आपके पास वही है कि इनके जो बाल हैं, ये बाल आपको थोड़े से घुंघराले दिखाई देंगे, इनका जो शरीर है ये आपको मजबूत दिखाई देगा, काले दिखाई देंगे, नाक जो है आपको चपटी दिखाई देगी। इस तरीके के आपके पास जो लोग हैं वो प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड ग्रुप से आपके पास आते हैं। तो सबसे पहले आपसे कोई पूछेगा कि उत्पत्ति कहां से हुई है, ओरिजिन कहां से हुआ है, आप बताएंगे तेलुगु शब्द है कौंड, इस कौंड से उत्पत्ति हुई है। इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब होता है पहाड़ या पर्वत पर रहने वाले लोग। तो ऐसा माना जाता है, ऐसा माना जाता है कि प्राचीन समय में ये लोग पर्वतों पर रहते थे, पहाड़ों पर रहते थे सुरक्षा की दृष्टि से, और इसीलिए इनकी उत्पत्ति कौंड शब्द से आपके पास मानी जाती है। किस समूह से संबंधित है, ऐसा कौन सा आपके पास ग्रुप है जिससे ये संबंधित है? ये प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड ग्रुप से आपके पास संबंधित है, याद रखिएगा। अदर इनकी विशेषताएं क्या है सर? ये भारत की सबसे बड़ी लार्जेस्ट ट्राइब ऑफ इंडिया है और मध्य प्रदेश की सेकंड है, एमपी की सेकंड है। भारत में सबसे ज्यादा गोंड पाए जाते हैं और एमपी में दूसरे नंबर पर आपके पास पाई जाती है गोंड जनजाति, याद रखिएगा। भौगोलिक वितरण की हम लोग बात करते हैं तो वैसे तो जो होल एमपी है, ओवर जो आपके पास एमपी है, हर जगह आपको देखने को मिल जाती है, पूरे एमपी में आपको देखने को मिल जाती है, ऑल ओवर एमपी में आपको देखने को मिलेगी। लेकिन स्पेशली जो नर्मदा वैली है, इसके बोथ साइड, नर्मदा वैली के बोथ साइड, मतलब यह आपके पास नर्मदा घाटी है, इस नर्मदा घाटी के आप इधर भी देखेंगे तो यहाँ भी आपको देखने को मिलेगी और यहाँ देखेंगे तो यहाँ भी आपको देखने को मिल जाती है। वैसे पूरे एमपी में पाए जाते हैं गोंड, पूरे एमपी में है गोंड, लेकिन स्पेशल इनका जो निवास क्षेत्र है पर्वतों पर रहते हैं। अब पर्वतों की बात करें तो नर्मदा के इधर विंध्याचल पर्वत है और नर्मदा के इधर सतपुड़ा मेकल रेंज है। तो कहाँ पाए जाएंगे सर? या तो विंध्याचल में रहेंगे या सतपुड़ा में रहेंगे। इसमें भी ज्यादा कहाँ है तो ज्यादा आप बताएंगे नर्मदा के दक्षिण में। दक्षिण मतलब जो सतपुड़ा मेकल रेंज है, यहाँ आपको गोंड ज्यादा देखने को मिलते हैं। तो गोंड शब्द की उत्पत्ति आपको पता चल गई है सर। जो गोंड शब्द है, इस गोंड शब्द की उत्पत्ति आपको पता चल गया है। इनके बारे में कुछ बातें जो हमको पता चली है, हम इनको एक बार लिख लेते हैं। देखो जो गोंड शब्द आपके पास है ना, ये गोंड शब्द आया कहां से है सर? ये आया है कौंड से, इसकी उत्पत्ति हुई है कौंड। और इसका मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब होता है पर्वत निवासी, वह लोग जो पर्वत पे रहते हैं या जिनका हैबिटेट आपके पास माउंटेन है, वहां से। तो उत्पत्ति किससे सर?
तेलुगु एक भाषा है आपके पास, तेलुगु। इस तेलुगु भाषा का जो गोंड है इससे इनकी उत्पत्ति मानी जाती है, याद रखिएगा। किस समूह से संबंधित है, ऐसा कौन सा आपके पास ग्रुप है जिससे इनका संबंध है, आप बताएंगे। ये संबंधित हैं प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड, जो प्रोटो ऑस्ट्रेलाइड ग्रुप है उससे आपके पास ये रिलेटेड है। मजबूत कदकाठी देखने को मिलेगी, मजबूत कदकाठी देखने को मिलेगी। जो फेस है ये आपको चपटा देखने को मिलेगा। बाल इनके घुंघराले टाइप को आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, काले आपको दिखाई देते हैं और दांत बहुत सफेद आपको दिखाई देंगे। ये हमारे आपको देखने को मिलते हैं गोंड। क्लियर है भाई? अलग विशेषताएं हमने क्या पढ़ी सर? अलग ये पढ़ी, ये भारत की गोंड जनजाति भारत की सबसे बड़ी जनजाति है। आपका जो एमपी है, इस एमपी की सेकंड लार्जेस्ट ट्राइब है। इसका जो निवास है, इसका जो निवास है कहाँ पाई जाती है एमपी में, तो आप बताएंगे जो नर्मदा रिफ्ट वैली है इसके बोथ साइड, इसके दोनों साइड आपको देखने को मिल जाती है, दोनों साइड आपको देखने को मिलेगी, स्पेशली सतपुड़ा मेकल रेंज और आपका विंध्याचल पर्वतमाला। ये जिले यहाँ पर बताए गए हैं, बैतूल, होशंगाबाद, छिंदवाड़ा, बालाघाट, सागर, दमोह, मंडला, इन जिलों में आपको हमारी जो गोंड जनजाति है देखने को मिल जाती है। I hope इतना आपको समझ में आएगा होगा। ये गोंड शब्द आपको याद रखना है, इसका मीनिंग पर्वतवासी होता है, आप लोग याद रखेंगे। ये प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई जनजाति समूह आप लोग याद रखेंगे। भारत की सबसे बड़ी जनजाति यही है, भारत की सबसे बड़ी जनजाति है और मध्य प्रदेश की ये दूसरी बड़ी जनजाति है। एमपी की पहली बड़ी जनजाति सर कौन सी है? भील है। मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा भील पाए जाते हैं, भारत में सबसे ज्यादा गोंड पाए जाते हैं। ठीक है भाई, ये इनका वितरण आपने देख लिया है। चलिए अब हम लोग इनका वर्गीकरण करते हैं। अब हम इनका क्लासिफिकेशन देखते हैं कि जो जनजाति है या जो गोंड जनजाति है इसका वर्गीकरण क्या है। देखिए, एक तो किया जाता है व्यवसाय के आधार पर। एक हम लोग बात करते हैं ये जो बिजनेस करते हैं, इस बिजनेस के आधार पर बेसिस ऑफ बिजनेस क्या इनके द्वारा किया जाता है। दूसरा हम लोग करते हैं संपत्ति के आधार पर। संपत्ति मतलब जो प्रॉपर्टी है, इस प्रॉपर्टी के बेसिस पर हम इनका यहां पर क्लासिफिकेशन करते हैं। तो गोंड जो है इनका वर्गीकरण, इनके क्लासिफिकेशन के दो आधार हैं। पहला आधार आपको देखने को मिलता है इनके द्वारा कंडक्ट किया जाने वाला बिजनेस, बेसिस ऑफ वर्क, क्या काम करते हैं। और दूसरे नंबर पर हम लोग देखते हैं इनकी प्रॉपर्टी, इनकी संपत्ति के नाम पर। तो कितने तरीके से वर्गीकरण कर सकते हैं सर गोंडों का? दो तरीके से। पहला आधार क्या है? पहला आधार है इनका वर्क, इनका बिजनेस, कौन सा काम ये करते हैं। और दूसरा आधार क्या है सर? दूसरा आधार है संपत्ति, जो कि हर जगह आपको देखने को मिलती है। मैं टीचर हूं, किस काम से? मेरे व्यवसाय के नाम से। अगर कोई इंजीनियर है तो किस नाम से है? वो उसके व्यवसाय के नाम पर है। अगर कोई पेंटर है तो उसके नाम के आधार पर है।
मुकेश अंबानी अमीर है क्योंकि संपत्ति उसके पास बहुत ज्यादा है। हम लोग गरीब हैं क्योंकि हमारे पास संपत्ति बहुत कम है। ये दो तरीके हैं, दो तरीके से हम लोग गोंड का यहाँ पर क्लासिफाइड करते हैं। व्यवसाय के आधार पर आपसे पूछा जाएगा कि प्रधान किसकी उपजाति है, आप बताएंगे प्रधान हमारे गोंडों की उपजाति है। प्रधान किसको कहते हैं? जो पूजा और पाठ करने वाले लोग हैं। जैसे हमारी सोसाइटी में जो ब्राह्मण हैं, जिनको आप लोग यहाँ पर पुरोहित कहते हैं, वो आपके पास पूजा पाठ करते हैं। लेकिन जो गोंड समुदाय है, इस गोंड समुदाय में प्रधान वो होते हैं जो पूजा पाठ करते हैं, ईश्वर को यहाँ पर स्मरण करते हैं। ओझा, ओझा वैसे अपने लिए बड़े ही होते हैं, लेकिन गोंडों में तांत्रिक कार्य करने वाले जो लोग हैं वह आपके पास ओझा होते हैं। तांत्रिक कार्य मतलब जो जादू टोना आपके पास करते हैं, जादू टोना सांप वशीकरण करने वाले लोग आपके पास ओझा कहलाते हैं। अगरिया, अगरिया भी गोंडों से संबंधित है। ये लोहे का काम करने वाले लोग हैं, जिसको आप लोग बेसिकली लोहार, लोहार यहाँ पर कहते हैं। ये लोहासुर को अपना देवता मानते हैं। लोहे का बिजनेस करके ही अपने जीवन का यापन करते हैं, इसीलिए ये आपके पास आगरिया या आप इनको लोहार कहते हैं। सोलहास, सोलहास बढ़ई का काम करने वाला, जो बढ़ई है, जो बढ़ईगिरी करता है सोलहास है। और कोलाई भूतिस जो नाचने गाने वाले आपके पास ओझा होते हैं, वो कोलाई सॉरी गोंड होते हैं, वो कोलाई भूतिस कहलाते हैं। आप समझिए, अगर हम यहाँ पर बिजनेस की बात करते हैं तो बिजनेस के आधार पर आपसे पूछा जाएगा कि सर प्रधान कौन होता है? प्रधान जो पूजा पाठ आपसे करता है, पूजा पाठ। ओझा कौन है सर? ओझा आपके पास जो तांत्रिक कार्य करता है वह ओझा है, ओझा। आपसे पूछा जाएगा सोलहास कौन है सर? सोलहास, सोलहास वो लोग हैं जो बड़ईगिरी का यहाँ पर काम करते हैं। अगरिया कौन है सर? अगरिया जो लोहे का काम करते हैं वो अगरिया है। आपसे पूछा जाएगा कोलाई भूतिस कौन है? कोलाई भूतिस ऐसे गोंड, ऐसे गोंड जो नाच गाने का काम करते हैं वह आपके पास कोलाई भूतिस यहाँ पर कहलाते हैं। ठीक है भाई, तो अब आपको पता चल गया है कि प्रधान ये भी गोंड है, ओझा ये भी गोंड है, अगरिया ये भी गोंड है और सोलहास ये भी आपके पास गोंड है, कोलाई भूतिस ये भी गोंड है। ये सब इनकी उपजाति है। किस आधार पर डिसाइड की गई है सर उपजाति? ये डिसाइड की गई है काम के आधार पर। पूजा पाठ करने वाला कहलाता है प्रधान। हमारे यहाँ पर जो जमींदारी करता है वो प्रधान कहलाता है, लेकिन गोंड जो समूह है, गोंड जनजाति समूह में वो लोग जो पूजा पाठ करते हैं, पूजा पाठ करने वाले प्रधान हैं। ओझा, ओझा हमारे यहाँ पर बड़ेगिरी का काम करता है, लेकिन गोंड में जो तांत्रिक कार्य करने वाले लोग हैं वो ओझा कहलाते हैं। अगरिया तो आप लोग पहचान ही जाओगे, लोहे का काम करने वाला। सोलहास, देखिए साल की जो लकड़ी है आप उसको इससे कनेक्ट कीजिए। सोलहास साल से लकड़ी मतलब सोलहास जो है गोंडों में ये बड़ेगिरी का काम यहाँ पर करते हैं। और कोलाई भूतिस, कोलाई भूतिस ये नाचने वाले आपके पास गोंड है। तो व्यवसाय के आधार पर एक, दो, तीन, चार और पांच आपने इनके वर्गीकरण यहाँ पर कर दिए हैं, पांच उपजाति आपने देख ली है। ये एक्चुअल वर्गीकरण है, ये इनकी प्रजाति है, ये इनके प्रकार हैं। आपसे कोई पूछेगा कि कितने प्रकार के गोंड पाए जाते हैं, तो स्पेशली गोंड की तीन टाइप आपको देखने को मिलेगा। पहला होता है राजा। राजा मतलब मालिक, मालिक मतलब जो बॉस, जो बहुत ज्यादा पैसे वाले होते हैं, इनके पास अधिक संपत्ति होती है। अधिक संपत्ति का मतलब क्या है, इनके पास जमीन होती है। ऐसे लोग जो जमीन है या जिनके पास लैंड होल्डिंग अच्छी है, जिनके पास लैंड होल्डिंग है, आप उनको कहते हैं राजा गोंड। राजा गोंड। तो पूछा जाएगा कि गोंड कितने प्रकार के, बेटा ये उपजाति आप लोग बता सकते हैं, व्यवसाय के आधार पर प्रकार भी बता सकते हैं, इनके उपजाति भी बता सकते हैं, पर गोंड कितने प्रकार के होते हैं? गोंड भैया तीन प्रकार के होते हैं, स्पेशली तीन प्रकार के गोंड हैं। कौन कौन से? राजा गोंड। राजा गोंड मतलब जिनके पास जमीन है, जिनके पास जमीन है। धुरगोंड, इनमें कम संपत्ति, बेटा कम संपत्ति नहीं, ये आपके पास मजदूर के तौर पर कार्य करते हैं, ये मजदूर के तौर पर कार्य करते हैं। और भूरिया एवं मारिया, भूरिया और मारिया आपके पास जो गोंड है ना, ये अत्यंत पिछड़ी जनजाति है। गोंडों में सबसे पिछड़े, मतलब इनके पास जमीन है, राजा गोंड के पास जमीन है, लैंड होल्डिंग है। धुरगोंड इनके पास काम कर रहे हैं मजदूर के तौर पर, लेकिन जो भूरिया एवं मारिया है ये अभी जंगलों में है, ये अभी अपने विकास की मुख्य धारा में आ नहीं पाए हैं, ये अभी भी कंद मूल फल और शिकार पर आपके पास क्या करते हैं, निर्भर करते हैं। तो संपत्ति के आधार पर तीन प्रकार के हैं, राजा गोंड रईस है, धुरगोंड कम पैसे वाले, और ये बिल्कुल ही पैसे वाले, बहुत ज्यादा गरीब है। अच्छा याद रखिएगा, इन लोगों में वैवाहिक संबंध नहीं होते हैं। जैसे राजा गोंड है, राजा गोंड, ये धुरगोंड, इनके बीच में वैवाहिक संबंध नहीं होंगे, ध्यान रखिएगा, ये आपस में वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं करते हैं, क्योंकि इनमें ऊंच नीच आपके पास बहुत ज्यादा चलती है, ऊंच नीच इनमें बहुत ज्यादा चलती है, याद रखिएगा। लेकिन क्या करते हैं, जैसे राजा गोंड है, ये धुरगोंड की बेटी से शादी कर लेगा, ये धुरगोंड की बेटी से शादी कर लेगा, लेकिन राजा गोंड की लड़की कभी धुरगोंड के, धुरगोंड को कभी नहीं देता है। तो ये आपको याद रखना है कि गोंड बेसिकली तीन प्रकार के हैं। एक है राजा, जिनके पास जमीन है, जो अपने आप को मालिक समझते हैं, पैसे वाला वर्ग आप कह सकते हैं। और दूसरे नंबर पर धुरगोंड है, जो गरीब है, जो मजदूर वर्ग है, जिसके पास पैसे का अभाव है। यही एक बेसिक डिफरेंस है। मुड़िया और जो भारिया आपके पास आते हैं, मुड़िया, भूरिया एवं जो मारिया आते हैं, भूरिया एवं जो मारिया आते हैं, ये अत्यंत पिछड़े हैं, ये बहुत ज्यादा पीछे हैं गोंडों में भी, याद रखिएगा। ठीक है भाई, चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो, ये जो विशेषताएं पढ़ने से पहले आप देखिए, हमने इनका वर्गीकरण यहां पर देखा, हमने इनका यहां पर बेटा क्या देखा, वर्गीकरण।
अब वर्गीकरण में सबसे पहले संपत्ति का आधार देखिए। संपत्ति जो है, इस संपत्ति के आधार पर गोंड आपके पास बेटा तीन प्रकार के होते हैं। कौन सा बताया? एक आपको बताया राजा गोंड, जिनके पास जमीन होती है, जिनके पास लैंड होल्डिंग होती है। एक आपके पास होते हैं धुरगोंड, धुरगोंड जो कि आपके पास होते हैं मजदूर, जो मजदूरी करते हैं राजा के यहाँ पर। और तीसरे होते हैं हमारे पास जो भोरिया और मारिया है, है ना। भोरिया और मारिया ये जंगल में रहते हैं, ये अति पिछड़ी आपके पास है। इनमें डिफरेंस यही है, ये एक दूसरे से मैरिज अफेयर्स नहीं करते हैं। इस बात पे ध्यान दीजिएगा, पूछा जा सकता है। जो राजा गोंड है, ये राजा गोंड क्या कर सकता है, धुर गोंड की बेटी को ले आएगा, धुर गोंड की बेटी को। लेकिन जो राजा गोंड की बेटी है ये इसके यहाँ पर नहीं जाती, इसकी बेटी यहाँ आ सकती है, इसकी बेटी की शादी यहाँ पर हो सकती है, बट ये अपनी बेटी की शादी यहाँ पर नहीं करते हैं, याद रखिएगा। ठीक है भाई। चलिए, व्यवसाय के आधार पर आपको पता है, व्यवसाय के आधार पर आपको पता है कि जब भी हम लोग बात करते हैं प्रधान, प्रधान क्या करता है सर? प्रधान करता है पूजा पाठ। प्रधान करता है सर क्या? पूजा पाठ। जो ओझा है, ये ओझा क्या करता है सर? ओझा करता है तांत्रिक, ओझा तांत्रिक है। आपका जो सोलहास है, ये सोलहास क्या करता है सर? ये आपके बड़े गिरी का काम करते हैं, बड़े गिरी का। जो कोलाई भूतिस है, ये कोलाई भूतिस क्या करते हैं सर? ये आपके पास नाचते गाते रहते हैं। तो ये व्यवसाय के आधार पर आपको यहाँ पर देखने को मिल गए हैं, व्यवसाय के आधार पर। और अगरिया लोहार का काम करते हैं, और ये इनकी जो बेसिकली संपत्ति है, संपत्ति के आधार पर वर्गीकरण आपको देखने को मिलता है। अब देखो सामाजिक विशेषता, ये पितृसत्तात्मक होते हैं। पितृसत्तात्मक मतलब परिवार का जो मुखिया होता है ये पिता होता है, परिवार का जो मुखिया होता है ये पिता होता है। पितृ स्थानीय समाज है, मतलब पिता के घर में रहना पड़ता है, पिता के घर में आपको रहना पड़ता है, आपको अलग परिवार कम देखने को मिलेंगे। तो बेसिकली पितृ स्थानीय समाज है, पिता के घर में रहने वाला आपके पास ये समाज है। परिवार का जो मुखिया होगा, हेड ऑफ द जो फैमिली होता है, ये वृद्ध पुरुष होता है। सबसे बूढ़ा जो व्यक्ति आपके पास होगा, सबसे बूढ़ा आपके पास जो व्यक्ति होगा, वह आपके पास बेटा कौन है? वृद्ध पुरुष होगा, ओल्ड जो आपके पास मेंबर होता है। त्योहारों व फसल कटाई पर ये त्योहार मना, मतलब जो त्योहार होते हैं ना, ये फसल कटाई के अवसर पर मनाते हैं, याद रखिएगा। संयुक्त परिवार चलते हैं, जॉइंट फैमिली आपको देखने को मिलेगा, न्यूक्लियर फैमिली यहाँ पर देखने को नहीं मिलती है, जॉइंट फैमिली देखने को मिलता है। और कन्या मूल देने का प्रचलन है। देखिए कन्या मूल की जब भी हम लोग बात करते हैं क्या होता है, जैसे हमारी समाज में आपने देखा होगा, हमारी समाज में होता क्या है, हमारी समाज में हम लोग दहेज देते हैं, हम लोग दहेज, लड़के वाले दहेज लेते हैं, लड़के वाले दहेज यहाँ पर लेते हैं, याद रखिएगा। लेकिन हमारी जो जनजातियां हैं इनकी एक बड़ी विशेषता है सर, बड़ी विशेषता क्या है, वो ये है कि ये लोग पैसा लेते हैं। पैसा लेने का मतलब एक परंपरा है, अपने जैसा दहेज नहीं लेते। वो देखते हैं कि लड़का क्या इतना कैपेबल है जो लड़की का भरण पोषण कर सकता है।
उसके बदले वो घर पे रह के मजदूरी करके दिखा सकता है कि लड़की का पालन पोषण कर सकता है, एक कीमत दे सकता है या घर जमाई बन के रह सकता है। ये तीन ऑप्शन इनके पास अवेलेबल रहते हैं। हमारी जो सोसाइटी है, जैसे हम लोग डेवलप सोसाइटी कहते हैं, वहां लड़का दहेज लेता है लड़की के बाप से, लेकिन जो हमारी ट्राइब है जिनको आप लोग पिछड़ा कहते हैं, वो कितनी ज्यादा सही है। लड़की के पिता देखते हैं कि पहले लड़का लायक है या नहीं है कमाने के लिए, गवर्नमेंट जॉब नहीं, लायक अलग होता है, याद रखिएगा। और उसी के बदले कुछ एक पैसा लेते हैं कि भैया अगर आपके पास ये पैसा है तो आप शादी कर लीजिए, भले बाद में आपके पास वो रिटर्न कर देते हो। तो आपसे पूछा जाएगा दहेज प्रथा चलती है क्या? देखो दहेज प्रथा नहीं है, दहेज प्रथा नहीं है। क्या चलता है सर? कन्या मूल देने का प्रचलन है, लड़की के पिता को पैसा देना पड़ता है। तो सामाजिक विशेषताओं में आपको क्या पता चल गया? पिता मुखिया होता है, ज्वाइंट फैमिली होती है, वृद्ध पुरुष परिवार का मुखिया होगा। त्योहार फसल कटाई के अवसर पर मनाते हैं। त्योहार कब मनाते हैं? फसल कटाई के अवसर पर मनाएंगे और आपके पास कन्या मूल देने का प्रचलन देखने को मिलता है। आर्थिक विशेषताएं इनकी किस पे डिपेंड करती है कृषि? तो देखो भाई, कृषि एवं शिकार हमने पहले ही देखा है। राजा आपके पास जो गोंड है, ये राजा गोंड तो भैया जमीन के मालिक है, जमीन के मालिक है, सीधी बात है। तो क्या होंगे सर, ये कृषि पर डिपेंड करते होंगे। और शिकार, जैसे आपके पास जो धुरगोंड है, ये धुरगोंड या हमारा जो भूरिया और मारिया गोंड है, ये क्या करेंगे सर? जमीन तो है नहीं है, परिवार के भरण पोषण के लिए इनको शिकार तो करना ही पड़ेगा। तो इनके जब आर्थिक क्रियाओं की बात करते हैं तो कृषि आपको देखने को मिलता है, कृषि और शिकार। खेतीहार है, खेतीहार का मतलब क्या है? राजा गोंड खेती कराते हैं और धुरगोंड खेती करते हैं। एक मालिक है, उसका परिवार भी खेती से चल रहा है और दूसरा आपके पास मजदूर है, इसका परिवार भी खेती से ही आपके पास चल रहा है। तो पूछा जाएगा जो गोंड जनजाति है, ये जो आपकी गोंड जनजाति है, इस गोंड जनजाति का सबसे बड़ा प्रमुख आधार क्या है अर्थव्यवस्था का? आप बताएंगे कृषि। कृषि, और कृषि में सर ये कौन सी कृषि करते हैं? ये दहाइया खेती करते हैं। दहाइया, दहाइया जैसे आप लोग क्या कहते हैं सर, इसको आप लोग कहते हैं शिफ्टिंग कल्टीवेशन। आप इसको कहते हैं शिफ्टिंग कल्टीवेशन। और शिफ्टिंग कल्टीवेशन का मतलब क्या है? ये जंगलों में आग लगाते हैं, जंगलों को पहले जलाते हैं और फिर उसको साफ करके वहां पर खेती करना स्टार्ट कर देते हैं। जब ये उपजाऊपन इसका खत्म हो जाता है तो फिर ये क्या करेंगे, यहां से दूसरी जगह पहुंच जाएंगे, इस जंगल को जलाएंगे और उसमें जाके क्या करेंगे, खेती करने लगते हैं। तो जो पारिवारिक विशेषताएं हैं या सामाजिक विशेषताएं हैं उसके प्रमुख बिंदु आपको समझ में आ गए होंगे, और जो आर्थिक विशेषताएं हैं इसकी ज्यादा बातें नहीं है। देखिए कृषि आधार है, तो गोंड जनजाति कैसी है, शिकार पर आधारित है या खेतीहार है? आप बताएंगे गोंड जनजाति हमारी खेतीहार है, ये खेती पर आपके पास डिपेंड करते हैं। परंपरा से कौन सी खेती करते आ रहे हैं सर? ये दहिया खेती करते आ रहे हैं। वन उपज का एकत्रण करना इनका एक और काम है, वन उपज पर ये आपके पास डिपेंड करते हैं। वो जैसे भूरिया और जो मारिया है, भूरिया और जो मारिया आपके पास है, ये लोग क्या करेंगे, ये वन उपज के ऊपर आपके पास डिपेंड करते हैं। तो हमने इनकी सामाजिक और जो आर्थिक विशेषताएं हैं इनको आपको यहाँ पर देखा है। सामाजिक और आर्थिक विशेषताएं क्या है गोंड जनजाति की, आप एक बार प्लीज इसको अच्छे से देख लीजिएगा। देखो भाई क्या है, सामाजिक की बात करते हैं। मान लो गोंड की आप सामाजिक विशेषताओं को देखने को जा रहे हैं, सोशल इनकी जो फीचर है इनको देखने को जा रहे हैं। तो सबसे पहले हेड ऑफ द फैमिली कौन होता है, परिवार जो है यह परिवार कैसा है, यह आपके पास एक पितृसत्तात्मक समाज है। फादर इस परिवार को चलाते हैं। जैसे एक पेट्रोलियम सोसाइटी आपको देखने को मिलेगी, हम लोग महिलाओं पर आधारित समाज आपको देखने को मिलता है। तो परिवार पितृसत्तात्मक है, परिवार के वंशज ही, पिता के वंशज ही परिवार को आगे बढ़ाते हैं। जो मुखिया होता है, मुखिया हमारे यहाँ पर देखो बेटा, हेड ऑफ द फैमिली कौन होता है, कमाने वाला होता है, जो अर्न करता है वही अपने आप को हेड ऑफ फैमिली मानता है। लेकिन जनजातियों में मुखिया कौन होता है सर, वृद्ध पुरुष होता है। वृद्ध पुरुष, ओल्ड जो पर्सन है, जैसे आपके दादाजी हैं, एक्चुअल में ये मुखिया होना चाहिए, लेकिन फादर जब पैसा कमाने लगते हैं तो उनको लगता है कि वही सब कुछ है, वही सबे सर्वा है। जनजातियों में ऐसा नहीं है, कमाता कोई भी हो, हर एक व्यक्ति कोई भी जो काम करेगा वो वृद्ध व्यक्ति की परमिशन से करेगा। तो पितृसत्तात्मक समाज है, मुखिया आपके पास यहाँ पर वृद्ध होता है। कैसे परिवार होते हैं सर, ज्वाइंट फैमिली आपको देखने को मिलेंगी, ज्वाइंट फैमिली आपको देखने को मिलती है, संयुक्त परिवार आपको देखने को मिलेंगे। इसी के साथ में जो विवाह होता है, इस विवाह में कन्या मूल्य प्रचलन में होता है। कन्या का जो मूल्य है यह प्रचलन में देखने को मिलेगा। दहेज प्रथा है, लेकिन लड़की को पैसा देना पड़ता है, लड़के को नहीं मिलता है। तो सामाजिक विशेषताओं में ये सारी बातें आप लोग याद रखिएगा। और अगर हम लोग गोंडों की आर्थिक विशेषताओं की बात करते हैं, इनकी जो इकोनॉमी है, इस इकोनॉमी को अगर हम लोग आपसे डिस्कस करते हैं तो समझिए, सबसे पहले तो ये एग्रीकल्चर बेस्ड आपके पास है, ये एग्रीकल्चर पर आपके पास डिपेंड करते हैं, कृषि पर आधारित है। दूसरे नंबर पर ये हंटिंग करते हैं, हंटिंग जिसको आप लोग कहते हैं शिकार, शिकार इन लोगों के द्वारा यहाँ पर किया जाता है, हंटिंग करते हैं, शिकार करते हैं। इसी के साथ में, इसी के साथ में जो आपके पास फॉरेस्ट होता है, है ना, फॉरेस्ट जो मिनरल्स होते हैं, इन फॉरेस्ट मिनरल्स पर भी ये डिपेंड करते हैं। वन उपज आपके पास होता है, उस पर भी ये डिपेंड करते हैं। तो एग्रीकल्चर मेन है। एग्रीकल्चर में भी सर क्या करते हैं, दहिया, दहिया आपके पास जो एग्रीकल्चर है यह एक टाइप ऑफ शिफ्टिंग एग्रीकल्चर है। शिफ्टिंग एग्रीकल्चर जिसे आप लोग यहाँ पर कहते हैं स्थानांतरित कृषि। स्थानांतरित कृषि, एक जगह छोड़कर दूसरी जगह जाके आपके पास खेती करना। तो गोंडों की जो सामाजिक विशेषताएं हैं, आई होप आपको समझ में आ गई होंगी, इनकी आर्थिक विशेषताएं भी आपको समझ में आ गई होंगी। अब देखो सांस्कृतिक विशेषताओं की बात करते हैं। सांस्कृतिक विशेषताएं, विवाह, दूध लुटावा, पठौनी विवाह, चढ़ विवाह, सेवा विवाह और लमसेना विवाह। आपसे कोई पूछ सकता है कि कौन कौन से विवाह होते हैं गोंड जनजाति में, तो सबसे पहले आपने यहां पर देखा है दूध लुटावा। बेटा देखो, दूध लुटावा का मतलब क्या होता है? दूध लुटावा का मतलब होता है अपने जो सगे संबंधी होते हैं, अपने जो सगे संबंधी होते हैं, जो रिश्तेदार होते हैं, उनमें शादी करना, उनमें शादी करना, सगे भाई बहन को छोड़कर मामा बुआ के लड़के से शादी करना, दूध का कर्ज चुकाना, आप इसको ये कहते हैं कि दूध का कर्ज चुकाते हैं, तो दूध लुटावा। दूध लुटावा क्या है सर? एक विवाह प्रणाली है। किसमें देखने को मिलती है? गोंड जनजाति में देखने को मिलेगी। दूध लुटावा विवाह प्रणाली का संबंध किससे है? गोंड से है। जिस तरीके से भगोरिया भीलों से है, उसी तरीके से दूध लुटावा गोंड जनजाति में आपको देखने को मिलता है। दूध लुटावा का पर्पस क्या होता है? दूध लुटावा का पर्पस होता है अपने ही रिश्तेदारों में शादी करना, मामा बुआ फूफा के लड़कों से शादी करना, सिर्फ जो क्लोज भाई बहन है इनको छोड़कर दूसरे जो अपने रिश्तेदार हैं वहां पर शादी करना। आप देखेंगे जनजातियों में, जैसे ये आपके पास मामा है, ठीक है, तो इनकी जो लड़की है, इनकी जो लड़की है वो आपके घर आ जाएगी और आपकी जो लड़की है ये इनके घर चली जाएगी। ये हमारी जनजातियों में आपको देखने को मिलेगा। इसके पीछे कारण क्या है सर? ये बाहर के लोगों से डरते हैं, जो बाहरी आपके पास लोग हैं इनसे डरते हैं, बाहरी डर। दूसरा परिवार प्रेम, ये कहते हैं हमने जिनको जन्म दिया है, जिनको जन्म दिया है, जिनको बड़ा किया है, कैसे किसी अनजान व्यक्ति के यहाँ पर उनको छोड़ सकते हैं। और तीसरा कारण होता है, तीसरा कारण होता है सुरक्षा, कि जब हम लोग एक समूह में रहते हैं, जब हम लोग पास में रहेंगे तो सुरक्षा हमारी आसानी से कर पाएंगे, विपत्ति के समय एक दूसरे के काम आ पाएंगे। दूध लुटावा आपके पास जो है, ये दूध लुटावा का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। एक सवाल पूछा जाएगा गोंड जनजाति में किस प्रकार का विवाह होता है, तो दूध लोटावा पे आप लोग बेटा ध्यान रखिएगा। फिर आता है पठौनी विवाह। दूसरे नंबर पर आपके पास यहाँ पर आता है बेटा, आपके पास कौन सा होता है? पठौनी विवाह होता है, याद रखिएगा। पठौनी विवाह होता क्या है सर? पठौनी विवाह की जब भी हम लोग बात करते हैं, इसमें होता क्या है कि बेसिकली जो लड़की है, जो लड़की आपके पास है, यह बारात लेकर आती है। जो लड़की है ये बारात लेकर आती है लड़के के घर। पठौनी विवाह का मतलब क्या है सर? जो लड़की है, ये जो लड़की है ये विवाह, ये बारात लेकर आएगी किसके घर? लड़के के घर, ठीक है, याद रखिएगा। पठौनी विवाह। चढ़ विवाह, चढ़ विवाह का सीधा सा मतलब बेटा क्या होता है? चढ़ विवाह का सीधा सा मतलब होता है जो बारात लेकर जाते हैं हम लोग, बारात लेकर जो हम लोग जाते हैं ना, लड़का बारात लेकर जाता है, इसको चढ़ विवाह कहते हैं। और पठौनी का मतलब होता है कि जो लड़की है, ये लड़की क्या करेगी सर? लड़की बारात लेकर जाएगी लड़के के घर, लड़के के घर बारात लेके जाती है, उसको पठौनी कहते हैं। और लड़का बारात लेके जाता है, आप इसको चढ़ विवाह कहते हैं। सेवा विवाह, सेवा विवाह क्या होता है सर? जो लड़का है, ये जो लड़का है, ये लड़का लड़की के घर रहता है, लड़की के घर रहता है शादी से पहले, लड़की के घर रहता है शादी से पहले, और वहां रहकर आपके पास क्या करेगा सर, ये काम करेगा, काम करेगा। अगर ससुर को पसंद आता है, अगर ससुर को पसंद आता है तो बाद में जाके वो आपके पास क्या करेंगे सर, शादी कर देंगे। वो बाद में जाके आपके पास शादी कर देते हैं, याद रखिएगा, आप इसको सेवा विवाह के तौर पर जानते हैं। और लमसेना विवाह मतलब आप इसको कहते हैं घर जमाई बन के रहना, घर जमाई बन के रहना। जो लड़का है इस शादी के बाद लड़की के घर जाना पड़ता है और वहीं जाकर आपके पास ही रहता है। ठीक है भाई। तो गोंड जनजाति में होने वाले जो विवाह के प्रकार हैं, ये सारे के सारे विवाह के प्रकार आपको समझ में आ गए होंगे कि सबसे पहले दूध लुटावा आपको देखने को मिलेगा, दूध लुटावा, फिर आपको पठौनी विवाह देखने को मिलेगा, फिर आपको चढ़ विवाह देखने को मिलेगा, आपको सेवा विवाह देखने को मिलेगा, आपको लमसेना विवाह यहाँ पर देखने को मिल जाता है। प्रमुख नृत्य सैला और कर्मा, सारे के सारे भूल जाइए। सैला याद कर लीजिए, सैला किससे संबंधित है सर? गोंड से। कर्मा किससे संबंधित है? गोंड से। सजनी, देवारी और बिरछा, ये तीन याद नहीं भी रहे तो भी कोई तकलीफ नहीं है दोस्त। पेपर में सिर्फ ये आता है कि सैला का संबंध किससे है, सैला गोंड जनजाति से, कर्मा किससे? गोंड जनजाति से, सजनी और देवारी और बिरछा, ये तीन अगर याद रख लो तो अच्छी बात है। प्रमुख पर्व हरदिली पूछा जाता है, कर्मा पूछा जाता है, बिदरी। तो कर्मा हरदिली याद रख लीजिए, ये इनके प्रमुख पर्व आपसे कोई पूछ सकता है। धार्मिक विशेषताएं देखिए, टोटम मतलब टोटका, ये जादू टोना में बड़ा विश्वास करते हैं। जैसे अगर हमको किसी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम होती है, हमें किसी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम होती है, हम लोग डॉक्टर के पास जाते हैं, लेकिन नहीं, ये तांत्रिक के पास जाएंगे, हड्डी लेकर आएंगे और वो नींबू मिर्ची लेकर आएंगे, स्वाहा स्वाहा ये कराएंगे। ये जादू टोना में ज्यादा विश्वास करते हैं, डॉक्टर पर ये कम बिलीव करते हैं। तो पूछा जाता है क्या गोंड जनजाति अभी बहुत पिछड़ी है? ये टोटके में विश्वास करते हैं भैया, बहुत करते हैं। बिल्ली रास्ता काट गई ऐसे वाला, जैसे हमें ही पाया जाता है ना कि बिल्ली रास्ता काट गई तो हम लोग जा नहीं रहे हैं, किसी ने चीख दिया है तो हम लोग रुक जाते हैं। हमको सिखाया गया है, हमको सिखाया गया है। देखो कारण क्या है, कारण सिंपल सा है, कारण आपके पास सिंपल सा है। जैसे पहले क्या होता था कि मान लीजिए बिल्ली रास्ता काट गई है तो हो सकता है उसके पीछे कोई जानवर आ रहा हो, कोई ऐसा कुत्ता आ रहा हो जो उसके पीछे भाग रहा हो, आप निकलेंगे तो हो सकता है वो आपके ऊपर हमला कर दे। हम लोग छींकते हैं तो हमारी जो ब्रीदिंग है, जो हमारा नर्वस सिस्टम है, प्रॉपरली वर्क नहीं करता है, वर्क नहीं करता है। अब हम लोग चलेंगे, चलेंगे तो हमारे नर्वस सिस्टम पर इफेक्ट पड़ेगा। तो ये फैक्टर होते थे। अब ऐसा कुछ बोलते तो पहले लोगों को पता नहीं चलता, तो उन्होंने बोला कि बिल्ली काट गई, अगर आप रास्ता काट गई निकल जाओगे तो मारे जाओगे, किसी विशालकाय जानवर ने हमला कर दिया तो मारे जा सकते हो। ब्रीदिंग इशू है, आप अगर छींकने के बाद चले गए हैं तो हमारा नर्वस सिस्टम सही तरीके से, सॉरी रेस्पिरेटरी सिस्टम सही तरीके से वर्क नहीं करता है, नर्वस भी काम नहीं करता है, तो आपके गिरने की संभावनाएं ज्यादा होती हैं, इसलिए रुकने का आपसे बोला जाता था। ठीक है भाई, चलिए विवाह आपको पता चल गए हैं।
प्रमुख देवता दूल्हा देव है ना, दूल्हा देव, बूढ़ा देव, नारायण देव और बड़ा देव, ये प्रमुख देवता आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। शिव, काली, हनुमान, इनकी भी यहाँ पर पूजा करते हैं, ठीक है, इनकी भी यहाँ पर क्या करते हैं, पूजा करते हैं, याद रखिएगा। गुदना प्रिय है, गुदना प्रिय है, याद रखिएगा। और 2019 की गोंडी भाषा को मध्य प्रदेश पाठ्य पुस्तक निगम में यहाँ पर शामिल किया गया है। मोहल्ले को टोला कहते हैं। आपसे कोई पूछ सकता है कि टोला किसको कहते हैं, तो आप लोग बताएंगे टोला कहते हैं जहां पर आपके पास जो गोंड जनजाति रहती है, इस गोंड जनजाति के क्षेत्र को या गोंड जनजाति के निवास स्थान को। देखिए बच्चा पार्टी, ये जो जनजातियां हैं, इन जनजातियों से बहुत सारे सवाल हमारे पेपर में आते हैं, बहुत सारे सवाल हमारे पेपर में आते हैं, हम इनको प्रॉपर तरीके से कवर भी नहीं कर पाते हैं। तो हमारा यही पर्पज है, हमारा यही पर्पज है कि जो जनजातियां हैं, इन जनजातियों को आप लोग बेहतर तरीके से पढ़ सकें। ये देवताएं आपको बताने हैं। अभी हम आपको देवताओं के बारे में बताएंगे कि ये देवता कौन-कौन से हैं, किस नाम से जाने जाते हैं। पहले एक बार आप इनका यहाँ पर रिवीजन कर लीजिए। देखो, हमने सबसे पहले गोंड जनजाति को यहाँ पर लिया। गोंड का जो ओरिजिन है सर, ये हुआ है कोंड शब्द से। ये हुआ है सर कहां से, कोंड। और कोंड कहां से आया है सर, तेलुगु भाषा से आया है। और इसका मतलब होता है कि इनका जो हैबिटेट है, इनका जो हैबिटेट है, इनका जो आवास है, वो आपके पास माउंटेन रहा है। पर्वतों पर निवास करने वाले लोग आपके पास गोंड है। गोंड आया है तेलुगु भाषा के गोंड शब्द से, ऐसे लोग जो पर्वतों पर रहते हैं, पर्वतों पर रहने वाले लोग। इनकी दो विशेषताएं और हैं सर। पहला क्या है कि इंडिया का, इंडिया का यह लार्जेस्ट ट्राइब है, पहले नंबर पर आते हैं। और दूसरे नंबर पर जो एमपी है, इस एमपी में ये सेकंड नंबर पर आते हैं, एमपी में ये दूसरे नंबर पर आते हैं, याद रखिएगा। लेकिन एक फैक्ट इसमें इंक्लूडेड है, largest, largest tribal group of MP, largest tribal group of MP, Madhya Pradesh का सबसे बड़ा जनजाति समूह, तो वो आपके पास गोंड है बेटा। समूह अलग होता है और जाति जनजाति आपके पास अलग होती है। इसी के साथ में, इसी के साथ में हमने देखा कि फिर ये कहां पर रहते हैं। तो बेसिकली मध्य प्रदेश के संदर्भ में एमपी का जो नर्मदा रिफ्ट वैली है वहां आपको देखने को मिलेंगे। स्पेशली जो मेकल, सतपुड़ा मेकल रेंज है, इस दक्षिणी क्षेत्र में आपको देखने को मिल जाते हैं। बालाघाट, सिवनी, छिंदवाड़ा, बैतूल, हरदा, इन जिलों में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। सागर, दमोह, यहाँ भी आपको देखने को मिलेंगे। हमने इनकी कुछ और विशेषताएं देखी, जैसे परिवार इनका पितृ प्रधान होता है, वृद्ध जो लोग हैं वही मुखिया होते हैं, कन्या मूल प्रचलन में आपके पास देखने को मिलता है, कृषि पर डिपेंड करते हैं, कृषि पर डिपेंड करते हैं, ठीक है। दूध लौटावा, सेवा विवाह, चढ़ विवाह, है ना, पठौनी विवाह, लमसेना विवाह के टाइप आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं, ये सारे की सारी चीजें, ठीक है। आप इसको एक बार देख लीजिए, पूरा का पूरा रिवाइज कर लीजिए दो मिनट का समय लेके, फिर हम लोग कहानी को यहाँ पे आगे बढ़ाते हैं और आगे की जो जनजाति है उन आगे की जनजातियों के बारे में बहुत आसानी के साथ हर एक चीज को समझते हैं। देखिए, ये हमारा जनजातियों का एक बहुत प्यारा लेक्चर होने वाला है, आप समझिएगा, इतना प्यारा लेक्चर होने वाला है ट्राइब का कि आपने अभी तक इतनी अच्छी जनजातियों को नहीं पढ़ा होगा। अभी आपने देखा होगा कि गोंड के बारे में सब कुछ आपको पता चल गया है जो आपको देखने को नहीं मिलता है, ठीक है भाई। तो आप इसको पढ़िए थोड़ा सा, अपन इसको थोड़ी देर में यहाँ पर आगे बढ़ाते हैं, आप लोग भी पानी पी लीजिए, फिर अपन इसको कंटिन्यू करेंगे। तो गोंड जनजाति को हमने यहाँ पर पूरा देख लिया है कि गोंड जनजाति से संबंधित सारे तथ्य आप लोगों को यहाँ पर बता दिए गए हैं, इनमें किसी प्रकार की आप में से किसी को कोई भी परेशानी नहीं होगी। देखिए, यहाँ से जो मोस्टली आपके पास सवाल बनते हैं वो सवाल या तो आते हैं, मोस्टली जो आपके पास क्वेश्चन बनते हैं सर वो कहाँ से बनते हैं, वो या तो बनते हैं इंट्रोडक्शन से। इंट्रोडक्शन इनका जो परिचय है, इनका क्षेत्र या इनका जिला यहाँ से बन जाते हैं, या फिर बनते हैं इनके जो डांस होते हैं, ये डांस से आपके पास बनते हैं, या फिर इनके जो देवता हैं इन देवता से आपके पास यहाँ पर सवाल बनते हैं। आप इनको थोड़ा सा याद रखिएगा, क्वेश्चन आपके पास बनने वाले होते हैं, ठीक है। आप बताइएगा कि दूल्हा देव किसके लिए फेमस है और जो बूढ़ा देव है, देखिए बूढ़ा देव की जब भी हम लोग बात करते हैं ये आपके पास गांव के देवता माने जाते हैं, बूढ़ा देव है ना, बूढ़ा देव आपके पास क्या माने जाते हैं सर, इनके गांव के देवता माने जाते हैं, याद रखिएगा। यहाँ से आपसे कोई क्वेश्चन पूछे तो आप लोग थोड़ा सा बता दीजिएगा। अब हम लोग बात करते हैं सेकंड आपके पास जो जनजाति है वह आपके पास है भील। हम लोग आपसे बात करेंगे भील ट्राइब को लेकर। भील ट्राइब को लेकर दो तीन बातें आपको यहाँ पर थोड़ा सा याद रखना है, यहाँ से कुछ क्वेश्चन आपके सीधे बनते हैं। देखो भाई, सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है कि यह एमपी की सबसे बड़ी जनजाति है, एमपी की सबसे बड़ी जनजाति आपके पास बेटा यही है, याद रखिएगा। इसका जो निवास स्थान है, इसका जो आवास है, वह आवास आपको देखने को मिलता है पश्चिमी मध्य प्रदेश में। वेस्टर्न आपके पास जो एमपी है, इस वेस्टर्न एमपी में आपको देखने को मिलता है। इसी के साथ में यह आपकी अति पिछड़ी जनजाति के अंतर्गत आती है, यह आपकी स्पेशल बैकवर्ड क्लास के अंतर्गत आपको देखने को मिलती है, स्पेशल बैकवर्ड क्लास में आपके पास ये आती है। तो भील जनजाति लार्जेस्ट ट्राइब ऑफ एमपी है, एमपी की सबसे बड़ी जनजाति है। आवास जो पश्चिमी क्षेत्र है, यह पश्चिमी एमपी में आपको निवासरत देखने को मिलती है। ये मैप आपके सामने है, आप देखते हैं झाबुआ, धार, खरगोन, ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र आपके पास है ना सर, यहाँ आपके पास भील जनजाति का निवास स्थान आपको देखने को मिलता है।
एक शब्द है बिल्लूबर, एक शब्द है आपके पास बिल्लूबर। इस बिल्लूबर शब्द से इनकी उत्पत्ति हुई है और इसका मीनिंग होता है धनुष को धारण करने वाले, है ना, धनुष को धारण करने वाले एक ऐसी जनजाति जो धनुष बाण को धारण करती है, जिसके हाथों में आपको धनुष बाण दिखाई देगा, वह जनजाति आपके पास भील जनजाति है। तो भील के कुछ फैक्ट आपको याद रखने हैं सर, क्या याद रखने हैं? पहला तो ये लार्जेस्ट ट्राइब ऑफ एमपी है, कहाँ पाई जाती है? पश्चिमी क्षेत्र में आपके पास पाई जाती है। इनकी जो उत्पत्ति है ये विल्ल, विल्ल शब्द या आप लोग कह सकते हैं बिल्लूबर, बिल्लूबर। और इसका मीनिंग क्या होता है सर? इसका मीनिंग होता है धनुष को धारण करने वाली जनजाति। यह आपके पास प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई समूह से संबंधित है, प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई जनजाति समूह है, इससे आपके पास संबंधित है। मध्य प्रदेश की प्रथम, एमपी की पहली और भारत की तीसरी सबसे बड़ी जनजाति है। एमपी की आपके पास ये पहली है और भारत की थर्ड लार्जेस्ट ट्राइब आपको देखने को मिलती है भील। तो पहला फैक्ट, भील एमपी की सबसे बड़ी जनजाति है, लार्जेस्ट ट्राइब ऑफ एमपी है। कहाँ पाई जाती है सर, कहाँ रहती है आप बताएंगे। पश्चिमी आपके पास जो क्षेत्र है, इस पश्चिमी क्षेत्र में इसका निवास स्थान है झाबुआ, धार, खरगोन, अलीराजपुर, है ना। झाबुआ मतलब अलीराजपुर और झाबुआ दोनों को इसमें शामिल किया गया है, ठीक है भाई, याद रखिएगा। भारत की कौन से नंबर की है सर? भारत की थर्ड नंबर की है, तीसरी है। कौन से समूह से आती है, किस ग्रुप से आती है आप बताएंगे। प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई आपके पास जो ग्रुप है, इस प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई ग्रुप से देखने को मिलेगी। यह भी आपके पास शरीर आपको छोटा देखने को मिलेगा, छोटा देखने को मिलेगा, मजबूत रहेगा, कदकाठी काफी मजबूत रहेगी। बाल आपको यहाँ पर घुंघराले देखने को मिलेंगे, थोड़े से जले हुए से, है ना, थोड़े से घुंघराले बाल आपको देखने को मिलेंगे। मूछें पाई जाती हैं लेकिन दाढ़ी इनके नहीं आती है, दाढ़ी नहीं आती है, सिर्फ मूछें आपको देखने को मिलेंगी। तो इस तरीके की जो कदकाठी है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है हमारी जो जनजाति है भील, इसके अंतर्गत। भौगोलिक वितरण की बात करते हैं दोस्त, तो भौगोलिक वितरण आपको देखने को मिलेगा जो धार, झाबुआ, खरगोन, अलीराजपुर और बड़वानी, इन जिलों में आपको देखने को मिल जाती है। एक बार सारे फैक्टों को फिर से रिवाइज करते हैं, सारे फैक्टों को फिर से लिखते हैं। देखो भाई, भील जनजाति क्या है सर? एमपी की सबसे बड़ी जनजाति है। इंडिया की अगर हम लोग बात करते हैं तो इंडिया में आपके पास ये थर्ड नंबर पर आती है। ओरिजिन की आपसे कोई बात करता है तो एक शब्द है बिल्लूबर, और बिल्लूबर जो वर्ड है इसका मीनिंग आपके पास होता है धनुष। धनुष को धारण करने वाली जो जनजाति आपके पास होती है आप उसको यहाँ पर कहते हैं क्या? भील। ये इसका निवास स्थान है। जिले देख लीजिए, धाबुआ, झाबुआ, धार, खरगोन, बड़वानी और अलीराजपुर, इन जिलों में आपको देखने को मिलती है। लगभग लगभग इसकी जो आबादी है यह 59 लाख है, उनसठ लाख के आसपास इसकी आबादी हमको देखने को मिलती है एमपी के अंतर्गत, जो कि सबसे ज्यादा मात्रा में पाई जाती है। इनकी उपजाति है, भिलाला, भिलाला उपजाति है, बेगास, राथियास, पटेलिया और बरेला। तो आपसे कोई पूछ सकता है, आपसे कोई पूछ सकता है कि ये जो बेसिकली, ये बेसिकली भिलाला किसकी उपजाति है? आप बताएंगे भिलाला जो उपजाति है यह भील की है, भील की है। बेगास किसकी उपजाति है? वो इसी की है। राथियास है, पटेलिया और बरेला, ठीक है, ये इनकी उपजाति है। सामाजिक विशेषताएं क्या है सर? पितृसत्तात्मक समाज है, पिता ही प्रमुख होते हैं, दो वर्ग हैं, एक आपको बेटा ये कोरकू यहाँ पे नहीं आएगा, है ना, ये कोरकू यहाँ पे नहीं आएगा। संयुक्त परिवार प्रथा पाई जाती है, कन्या मूल देने का आपके पास प्रचलन देखने को मिल जाता है। तो भील जनजाति जो है, इस भील जनजाति के बारे में जब भी हम लोग बात करते हैं, भील जनजाति के बारे में जब भी हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, आप याद रखिएगा इसकी कुछ फैक्ट देखिए। उपजाति एक आपके पास होते हैं भील और एक आपके पास यहाँ पर होते हैं भिलाला, ठीक है, भील और भिलाला। भील मतलब आपके पास ये होते हैं काले भील, इनको कहते हैं आपके पास काले भील, और भिलाला मतलब आपके पास होते हैं उजले भील, इनको आप लोग कहते हैं उजले भील। उजले मतलब ये इनका जो कलर है ये डार्क कलर आपको दिखाई देता है, डार्क कलर आपको दिखाई देगा, काले रंग के दिखाई देंगे, लेकिन ये आपके पास थोड़े से जो गेरुआ रंग आपको देखने को मिलता है, हम लोग कह सकते हैं कहीं ना कहीं ये इनके कंपैरेटिव में कम काले आपके पास होते हैं, ये व्हाइट आपको दिखाई देते हैं। तो सॉरी, रंग के आधार पर हम इनको दो भाग में डिवाइड करते हैं, वर्ण के आधार पर, एक होते हैं भील, एक होते हैं भिलाला। भील मतलब आपके पास होते हैं काले, काले भील, है ना, काला काला वर्ण यहाँ पर पाया जाता है, और भिलाला मतलब आपके पास होता है उजले भील, याद रखिएगा। अब इनमें दिक्कत क्या है ना, जो भिलाला है, ये भिलाला जो वर्ग है ना, ये अपने आप को मानता है राजा, कि हम लोग यहाँ पर क्या है, बड़े हैं, हम यहाँ पर बड़े हैं, और जो भील हैं इनको यहाँ पर माना जाता है निम्न, इनको यहाँ पर माना जाता है निम्न। तो कभी कभार ये अंतर ऐसे आपसे पूछे जा सकते हैं कि भील मतलब काला वर्ण है और बिलाला मतलब आपके पास क्या है सर, ये इनको आप लोग उजले भील के नाम से यहाँ पर जानते हैं। क्वेश्चन बनते हैं बच्चा पार्टी, ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन बनते हैं पेपर में, ठीक है भाई। अब आपसे पूछा जाएगा कि जो बेगास है ये किसकी उपजाति है, आप बताएंगे भील की। रथियास, बेगास, रथियास, इसी के साथ में पटेलिया, पटेलिया के साथ में बरेला। देखो ये चार आपके पास फेमस है, चार आपके पास फेमस है, भील, भिलाला, भिलाला के साथ में पटेलिया भी काफी ज्यादा फेमस है, और पटेलिया के साथ में बरेला। तो ये चार का नाम तो याद रखना आसान है कि ये भीलों की उपजाति है, लेकिन ये दो आपको परेशान करेंगे, एक बेगास आपको परेशान करेगा, एक आपको राथियास परेशान करेगा। इनको दो चार बार लिख लीजिएगा, आपका काम यहाँ से चल जाता है। समाज कैसा है सर?
समाज हमारा पितृसत्तात्मक है। जो फादर होते हैं वही सब कुछ आपके पास होते हैं, महिलाओं को उतना अधिकार नहीं दिया गया है। संयुक्त परिवार है, यहाँ भी आपको ज्वाइंट फैमिली देखने को मिलती है। संयुक्त परिवार का मतलब ही होता है ज्वाइंट फैमिली, सभी लोग साथ में रहते हैं एक जगह। कन्या का मूल्य देने का प्रचलन है, मतलब जिसे आप लोग डॉरी कहते हैं, वो डॉरी बेसिकली लड़का ना देकर <clears throat> लड़के को ना मिलकर लड़की के पिताजी को दी जाती है, मतलब कन्या मूल प्रचलन में आपको देखने को मिल जाता है। तो भीलों के बारे में लगभग जो फैक्ट आपको याद रखने हैं, आप इन पे एक बार फोकस करिए। सर उत्पत्ति किससे हुई है? तो उत्पत्ति हमको पता है, ओरिजिन इनका हुआ है बिल्लूबर। आपके पास जो शब्द है, इस बिल्लूबर शब्द से, बिल्लूबर शब्द से उत्पत्ति हुई है। इनका जो निवास स्थान है, ये स्थान कहाँ देखने को मिलेगा सर? स्थान आपको देखने को मिलता है जो पश्चिमी मध्य प्रदेश है, जो वेस्टर्न मध्य प्रदेश है, यहाँ आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब होता है धनुष धारण करने वाला। देखिए, ये लोग पहले वन में रहते थे, जंगल में रहते थे, और जंगल में रहते थे तो इनको शिकार या जानवरों से अपनी रक्षा करने के लिए तीर कमान को धारण करना पड़ता था। तीर कमान को ये धारण करते थे, इसीलिए हमने इनको यहाँ पर क्या बोला है, बिल्लूबर बोला है या भील यहाँ पर बोला जाता है। स्थान पश्चिमी मध्य प्रदेश आपके पास है, वेस्टर्न एमपी आपको देखने को मिलेगा। इसमें भी हम लोग बात करते हैं जो झाबुआ, झाबुआ के साथ में अलीराजपुर, धार, बड़वानी, खरगोन, इन क्षेत्र में भील आपको ज्यादा देखने को मिल जाते हैं। हमने इनके दो वर्ग पढ़े हैं, एक होता है काला रंग, काला तो ये आपके पास होते हैं भील, भील, और एक आपके पास होते हैं सफेद, उजले भील आप इनको कहते हैं, ये आपके पास कहलाते हैं बिलाला। इन लोगों में वैवाहिक संबंध नहीं होते हैं, ये आपस में वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं करते हैं, ऊंच नीच इनमें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। कन्या का मूल देने का प्रचलन दिखाई देता है। आर्थिक विशेषता, किसान हैं मुख्यतः, जो बेसिकली आपके पास भील हैं, ये सब एग्रीकल्चर पर डिपेंड करते हैं, एग्रीकल्चर पर डिपेंड करते हैं, याद रखिएगा। चिमाता कृषि, पहाड़ी तनों को जलाकर, चिमाता इनकी जो कृषि है इसका नाम है दहिया कृषि, मैदानी भागों में की जाने वाली कृषि। चिमाता कृषि मतलब देखिए ये पहाड़ों पर रहते हैं, ये पहाड़ों पर जो पहाड़ी एरिया है, इस पहाड़ी भाग पे ये वनों को काट देते हैं और वहां पर ये क्या करते हैं, ये खेती करते हैं। पहाड़ी भाग को ये खेती करते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं सर चिमाता। और जब ये मैदानी भाग में करते हैं, ये मैदानी भाग में आ जाते हैं तो आप इसको दहिया कृषि कहते हैं। दहिया जो हमने आपको गोंड के टाइम पर आपको बताई थी, दहिया, बेबार, पेंडू, ये सब शिफ्टिंग कल्टीवेशन है, ये स्थानांतरित आपके पास कृषि है जिसमें एक जगह को छोड़कर दूसरी जगह पर जाके आपके पास खेती करना स्टार्ट कर देते हैं। तो चिमाता क्या है? चिमाता सर एक कृषि है। कृषि कहाँ की जाती है? पहाड़ों पर। कौन करता है? भील जनजाति करती है। कौन करता है सर? भील जनजाति करती है। दहिया कृषि क्या है? दहिया आपके पास एक शिफ्टिंग कल्टीवेशन है, यह आपके पास एक स्थानांतरित कृषि है। कहाँ की जाती है? मैदानी भागों में। कौन करते हैं सर? भील करते हैं और गोंड भी करते हैं। देखिए आर्थिक स्थिति इनकी थोड़ी दयनीय है, कारण है आपके पास ये शराब पर ज्यादा निर्भर होते हैं। शराब सुबह जिसे आप लोग कहते हैं ताड़ी, ताड़ी मतलब कच्चा जो महुआ होता है, इस कच्चे महुए की शराब। तो इसके कारण ये शारीरिक तौर पर काफी कमजोर होते हैं और शारीरिक तौर पर कमजोर होने के कारण श्रम अधिक नहीं कर पाते हैं और श्रम अधिक नहीं कर पाएंगे तो इनकी जो स्थिति है, पारिवारिक स्थिति या हम लोग आर्थिक स्थिति की बात करते हैं, ये आपको खराब देखने को मिलेगी, है ना। ये आपको यहाँ पर खराब देखने को मिलती है, इसमें स्थिति सही नहीं रहेगी। ठीक है भाई, तो क्वेश्चन आपके पास यहाँ से बन सकते हैं, क्वेश्चन आपके यहाँ से बन सकते हैं, प्लीज आप इसको याद रखिएगा कि चिमाता क्या है। चिमाता एक कृषि है, दहाइया आपके पास कृति है और इनकी जो आर्थिक स्थिति है वह आपके पास काफी ज्यादा खराब है। सांस्कृतिक विशेषता, विवाह ये बेसिकली गंधर्व विवाह करते हैं। गंधर्व विवाह मतलब जैसे हम लोग कहते हैं सामान्यतः, सामान्यतः आप इसको कह सकते हैं प्रेम विवाह, है ना, प्रेम विवाह कह सकते हैं। सेवा विवाह, सेवा विवाह मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो लड़का है, सेवा विवाह का मतलब क्या होता है, लड़का, लड़का शादी से पूर्व, है ना, लड़का शादी से पूर्व जो लड़की है, मतलब लड़की के जो पिता का घर है, इस लड़की के घर जाके रहता है, इनके काम करता है। अगर लड़की के पिता को पसंद आता है तो वो शादी कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक कंडीशन है कि शादी के पूर्व भी संग में रह सकते हैं, मतलब बिना शादी किए लड़का लड़की संग में रहते हैं। कई बार तो ऐसा भी होता है कि बच्चे भी आपके पास हो जाते हैं, ठीक है, ऐसी स्थिति भी हमको देखने को मिलती है। तो सेवा विवाह आपको हर एक जनजाति में देखने को मिल रहा है, हर एक जनजाति में सेवा विवाह आपको देखने को मिल जाता है, याद रखिएगा। ठीक है भाई, गंधर्व विवाह, लोक नृत्य है भगोरिया, डोहा, बड़वा, घूमर और गोरी। देखो बेटा, इनमें भगोरिया आपके पास बहुत ज्यादा फेमस है। भगोरिया हाट का आयोजन किया जाता है। आप लोगों ने जब भी देखा होगा, हमारा जो झाबुआ है, हमारा जो झाबुआ है, इस झाबुआ में, झाबुआ की हम लोग बात करते हैं, यहाँ झाबुआ में बेसिकली, आपका जो होली का समय होता है, इस होली के टाइम पर एक हाट लगती है जिसे आप लोग कहते हैं भगोरिया हाट। तो भगोरिया हाट का संबंध किससे है सर? भगोरिया हाट का संबंध भील जनजाति से है, भील जनजाति से है। इसमें क्या करते हैं, ये सारे के सारे आपके पास पर्व मनाते हैं, सेलिब्रेट करते हैं फेस्टिवल। और यहाँ पर होता क्या है, जैसे अगर कोई आपके पास लड़का है, लड़का, कोई लड़का लड़की अगर एक दूसरे को पसंद करते हैं तो इनको क्या करना होता है, लड़का जो है उसको लड़की को उठा के भागना पड़ता है कुछ दूरी तक, एक निश्चित समय तक उसको भागना पड़ता है, याद रखिएगा। जब भागते हैं, जब भागते हैं तो पकड़े नहीं जाने चाहिए, घर वाले पकड़ने की कोशिश करते हैं और लड़के को यहाँ पर भागना होता है, आप उसको भगोरिया हाट के नाम से जानते हैं। ठीक है भाई, तो झाबुआ में भगोरिया हाट का आयोजन होता है। किससे संबंधित है सर ये? ये भील वर्ग से संबंधित है। यह एक शादी का फेस्टिवल भी आपके पास होता है। यहाँ पर लास्ट में जाके शादी आपके पास होती है, जैसे आप लोग कह सकते हैं कि लड़का लड़की एक दूसरे को पसंद करके शादी कर लेते हैं। तो पर्व है गल, भगोरिया, चलवाणी और जात्रा, भित्ति चित्र पिथौरा।
भित्ति चित्र बेटा इनका पिथौरा भित्ति चित्र बहुत फेमस है। आपसे पूछा जाता है जो पिथौरा भित्ति चित्र है, ये पिथौरा चित्र का संबंध किससे है? आप बताते हैं भील। कहाँ? झाबुआ। कहाँ पर सर? झाबुआ में। और आ, किस पे करते हैं सर? ये दीवार जो होती है, इस दीवार पर आपके पास करते हैं, दीवार पर ये पेंटिंग करते हैं। आप इसे भित्ति चित्र के नाम से यहाँ क्लियर है। तो हम इसको यहाँ पर जानते हैं। विवाह आपको गंधर्व विवाह देखने को मिलेगा, सेवा विवाह देखने को मिलेगा। लोक नृत्य में आपके पास भगोरिया, डोहा, बड़वा, घूमर, गौरी, ये सब बेटा किससे संबंधित है? आपके पास भील जनजाति से संबंधित है। देखिए शांति से समझिए हर एक चीज को, बहुत आसानी के साथ समझिए। जब हम लोग किसी भी चीज को यहाँ पर पढ़ रहे होते हैं, जब हम लोग किसी भी चीज को पढ़ रहे होते हैं, थोड़ी परेशानी का सामना तो करना पड़ता है। ये चिमाता कृषि में कोई तकलीफ नहीं है, दाहिया कृषि में कोई तकलीफ नहीं है, ठीक है, ये भी कोई विवाह, गंधर्व विवाह। हमारे यहाँ पर गंधर्व विवाह का मतलब क्या है कि लड़की के जो पिता होते हैं, लड़की के पिता जाते हैं लड़के वालों के यहाँ, लड़के वाले के पास जाते हैं, लड़के को देखते हैं, पसंद करते हैं और उसके बाद यहाँ पर क्या करते हैं, शादी करते हैं। सेवा विवाह का मतलब देखो दोस्त होता क्या है, जो लड़का है इस लड़के को लड़की के घर रहना पड़ता है शादी के पहले, और अगर लड़की के पिता को खुश कर पाते हैं तो फिर ये शादी संपन्न हो जाती है। भगोरिया बहुत पूछा जाता है, भगोरिया का संबंध किससे है, पर्व में भी भगोरिया, और ये पिथौरा भित्ति चित्र। झाबुआ की एक चित्रकार है, झाबुआ की एक चित्रकार हैं भूरी बाई, याद रखिएगा, जिनको पद्म पुरस्कार मिला है इस पिथौरा भित्ति चित्र के लिए। तो ऐसे सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। धार्मिक विशेषताएं, आत्मवादी हैं, प्रमुख देवता राजा पंथा है, शंकर, राम, कृष्ण, लक्ष्मी, काली देवी की पूजा करते हैं। इनके सबसे बड़े देवता महादेव हैं, सबसे ज्यादा इनको मानते हैं। भील धनुष को भी अपना आराध्य मानते हैं, जो भील हैं ये धनुष को भी अपना आराध्य मानते हैं, धनुष को भी अपना ये सब कुछ मानते हैं, याद रखिएगा, ठीक है भाई। चलिए, तो जो भील हैं, इन भीलों से संबंधित कुछ बातें देख लीजिए। मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है भैया, प्रिय पदार्थ ताड़ी और रबड़ी है। ताड़ी और आपके पास जो रबड़ी है ये इनका प्रिय पदार्थ है। देखो भाई, ताड़ी बेसिकली ये महुआ से बनाई जाती है, महुआ या आप लोग कह सकते हैं इसको कच्ची शराब, है ना, कच्ची शराब। रबड़ी की जब भी हम लोग बात करते हैं सर, तो रबड़ी का बेसिकली मतलब होता है ये जो मोटा अनाज होता है, इस मोटे अनाज को ये लोग क्या करते हैं, मोटे अनाज को पका के खाते हैं, उसको आप लोग यहाँ पर क्या कहते हैं, रबड़ी कहते हैं। अब देखो इनका जो सुबह का भोजन होता है, भीलों का जो सुबह का भोजन है, आप इसको कहते हैं बासी, आप इसको कहते हैं बासी। इनका जो रात का भोजन होता है, रात के जो खाना खाते हैं, जिसको आप लोग यहाँ पर डिनर कहते हैं, उसको ये लोग कहते हैं बयारू, है ना, इसको ये लोग कहते हैं बयारू। और दिन का इनका जो भोजन होता है उसको ये लोग कहते हैं पेज, ठीक है। देखो पेज क्या होता है बेसिकली सर, पेज क्या होता है? पेज का मतलब आपके पास होता है, पेज का मतलब आपके पास होता है कि जो मोटा अनाज होता है, इस मोटे अनाज को ये जो लिक्विड में मिक्स करके बनाते हैं, आप इसको यहाँ पर पेज कहते हैं। तो आपसे पूछा जाएगा बासी किसका भोजन है? बासी, बासी हमारा जो भील जनजाति है इनसे आपके पास संबंधित है, ठीक है भाई। तो ताड़ी और रबड़ी आपको समझ में आ गया है। द भील पुस्तक के लेखक टीबी नायर हैं। जो टीबी नायर आपके पास हैं, ये टीबी नायर आपके पास क्या है सर? भील, भील पुस्तक के लेखक हैं। देखो ये है भूरी बाई, ये भूरी बाई को पद्मश्री मिला है 2021 का, है ना। और यह बेसिकली आपके पिथौरा भित्ति चित्र के लिए फेमस है। और ये कहाँ से है सर? झाबुआ से है, ठीक है भाई। चलिए, गहना प्रिय जनजाति है, गहना और गुदना, गहने पहनते हैं महिला और पुरुष दोनों, जो महिला हैं और आपके पास जो पुरुष हैं, ये दोनों आपके पास गहने पहनते हैं। जोबट अलीराजपुर के भील पंजा दरिया का निर्माण करते हैं, याद रखिएगा। श्री पेमा फालिया पिथौरा की सर्वश्रेष्ठ भीली चित्रकार हैं पेमा फालिया। देखो अभी भूरीबाई हैं, इनसे पहले पेमा फालिया बहुत आते थे। पेमा फालिया, पेमा फालिया पिथौरा भित्ति चित्र के सर्वश्रेष्ठ भीली चित्रकार हैं। श्रीमती भूरीबाई को शिखर सम्मान, देवी अहिल्या सम्मान और पद सम्मान दिया जा चुका है। इनके घरों को कु कहते हैं, कु जिसमें ये रहते हैं, और जिस जगह पर ये रहते हैं उसको फालिया कहते हैं, फालिया। अब देखो कितने सारे सवाल हैं सर, कितने सारे सवाल हैं। ताड़ी का संबंध किससे है? भील जनजाति से। रबड़ी का संबंध किससे है सर? भील जनजाति से है, है ना। रबड़ी का संबंध भील जनजाति से है। द भील पुस्तक के लेखक कौन है? टीबी नायर है, टीबी नायर है। जोबट अलीराजपुर के भील पंजा दरिया का निर्माण करते हैं। फेमा फालिया, भूरी बाई, कु इनके घर कहलाते हैं। जैसे इन्होंने ये जो एक घर बनाया है इसको कु कहते हैं। अब यहाँ पर ये बहुत ज्यादा समय पर है ना, बहुत सारे लोग यहाँ पर जो रहने लगते हैं, आप इसको फालिया कहते हैं, आप इसको फालिया कहने लगते हैं, याद रखिएगा। तो द भील पुस्तक के लेखक टीबी नायर हैं और भीलों के बारे में जितने सारे फैक्ट आपके पास यहाँ पर हो सकते थे हमने लगभग लगभग आपको सारे बता दिए हैं। देखो भाई एक बार रिवाइज करा देते हैं, एक बार रिवाइज करा देते हैं सारी की सारी भील जनजाति को, जिससे आपको कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं आए। <clears throat> भील, भील बनाया सर किससे? जो बिल्लूबर शब्द है, इस बिल्लूबर से, इसका मतलब होता है धनुष को धारण करने वाला, धनुष को धारण करने वाले। ये जो वेस्टर्न एमपी है, इस वेस्टर्न एमपी में आपको देखने को मिलते हैं पश्चिम मध्य प्रदेश में। झाबुआ अलीराजपुर वाला जो क्षेत्र है, यहाँ इनका निवास आपको ज्यादा देखने को मिलेगा। इसी के साथ में इनकी अगर हम लोग बात करते हैं तो बेसिकली जो भगोरिया है, ये भगोरिया आपका काफी ज्यादा फेमस है। प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई वर्ग से आपके पास आते हैं, प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई वर्ग से आपके पास यहाँ पर आते हैं। और चिमाता कृषि की जाती है, चिमाता आपके पास जो कृषि है, ये चिमाता कृषि इनके द्वारा यहाँ पर की जाती है। आप इस बात पे थोड़ा सा फोकस करिएगा। ये फेमा फालिया आपसे कोई पूछ सकता है, फेमा फालिया पिथौरा भित्ति के सर्वश्रेष्ठ भीली चित्रकार हैं। और भूरी बाई आप लोग याद रखेंगे, कु, कु इनके जो घर हैं इनको कहते हैं, और जहां पर ये रहते हैं इनका जो निवास स्थान है, उस निवास स्थान को आप लोग बेसिकली यहाँ पर जानते हैं किसके नाम से, फालिया के नाम से। जहां ये रहते हैं वह आपके पास कु है, और जिस जगह पर ये घर बनाते हैं वह आपके पास फालिया है, हम लोग याद रखेंगे। जाता है सर बेसिकली यह कहाँ पर सेंट्रलाइज है, तो ये सेंट्रलाइज है आपके पास बैतूल में। जो बैतूल है यहाँ ये केंद्रीकृत है, याद रखिएगा ये केंद्रीकृत है। तो इनका केंद्रीकरण कई बार पूछा जाता है कहाँ से आपके पास ये आते हैं। और बेसिकली यह कोलेरियन जनजाति की शाखा है। कोलेरियन, देखिए वो प्रोटो ऑस्ट्रेलियाई थे, ये कोलेरियन की आपके पास थे। और कोरकू का जो शाब्दिक अर्थ होता है वह होता है मनुष्यों का समूह। मनुष्यों के समूह को हम लोग कोरकू कहते हैं। देखिए ये आपके पास जो हरदा है, हरदा, खंडवा, बैतूल, छिंदवाड़ा, होशंगाबाद, इन क्षेत्रों में आपको ये देखने को मिलते हैं। इन क्षेत्रों में आपको कोरकू जनजाति ज्यादा पाई जाती है। तो किस जनजाति की शाखा है सर आप बताएंगे? कोलेरियन जो जनजाति है, इस कोलेरियन जनजाति की शाखा है। कोरकू का जो शाब्दिक अर्थ होता है मनुष्यों का समूह होता है, याद रखिएगा। राजपूत वर्ग माना जाता है। ये कहते हैं कि हमारी जो उत्पत्ति है, हमारी जो उत्पत्ति है वह राजपूत वर्ग से आपके पास हुई है। सर राजपूत वर्ग से कैसे हुई है? इनका कहना यह है कि जब, जब मुगलिया सल्तनत की हम लोग बात करते हैं, जब जब विदेशी आक्रमण हुए, जब जो राजा युद्ध के समय युद्ध में जो मारे जा, युद्ध से जो भाग जाते थे वो जंगलों में रहने लगते थे, और वहां से जिनकी उत्पत्ति हुई, जिन राजाओं ने जंगलों में रहे, वहां जाके उन्होंने शादी की, उनसे इनकी उत्पत्ति का ये प्रमाण देते हैं। तो कोई पूछ सकता है कि कैसी, कौन सी जनजाति है जो अपने आप को यहाँ पर राजपूत मानती है? आप कहते हैं हमारी कोरकू जनजाति है।
इसका केंद्रीकरण कहां पर है सर? इनका केंद्रीकरण आपको बैतूल में देखने को मिलता है। ये बैतूल में आप सबको पता है कॉफी का उत्पादन होता है। एमपी में एकमात्र जगह है जहां पर कॉफी का उत्पादन होता है हमारे बैतूल में, वहीं आपके पास ये केंद्रीकृत है। भौगोलिक वितरण देखो भाई, बैतूल, छिंदवाड़ा, होशंगाबाद, पूर्वी निमाड़, बुरहानपुर आदि। तो कोरकू, कोरकू किस समूह से आई है? कोलेरियन समूह से आई है। कोरकू शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? कोरकू का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? शाब्दिक अर्थ होता है लोगों का, मनुष्यों का समूह, ग्रुप ऑफ पीपल आपको देखने को मिलेगा। ये राजपूत अपने आप को यहाँ पर मानते हैं, राजपूत वर्ग से अपना संबंध यहाँ पर बनाते हैं। उपजाति देखो भाई, नहाला, मोबा, सिरुमा, बावरी, बोडोया, राजकोरकू, पठारिया। तो देखो भाई, अब उपजाति तो बहुत सारी होती हैं सर, सब ट्राइब तो आपके पास बहुत सारी होती हैं। अब आपने जिनके भी नाम सुने हैं, जिस भी जनजाति का नाम आपने सुना है, जिस भी जनजाति का नाम आपने कभी देखा है, आप बस इनको याद रख लीजिए। एक तो नहाला पूछा जाता है बार बार, नहाला किसकी जनजाति है, एक पठोरिया पूछा जाता है, और राज कोरकू में तो आप लोग यहाँ पर समझ जाएंगे कि कोरकू दो प्रकार के, एक राज कोरकू, एक सामान्य। जिनके पास पैसा होगा, जिनके पास जमीन होगी, वो अपने आप को राजा कोरकू बोलेंगे, अपने आप को अपनो बड़ा मानेंगे। जिनके पास नहीं होगा, जो मजदूरी करेंगे, वो सामान्य आपके पास होंगे। तो हमको सारी जनजाति याद ना करते हुए एक तो नहाला याद रखना है, नहाला के बाद में एक आपको पठोरिया याद रखना है, ये हमारे कोरकू से संबंधित है। कैसा है सर? ये भी आपके पास पितृसत्तात्मक है। देखिए सारे की सारी जनजाति है ना बेटा, ये फादर के आसपास चलती हैं। फादर, पिताजी ही परिवार के मुखिया होते हैं। ये भी टोटका में विश्वास करते हैं, वधु मूल्य प्रचलन में है। यहाँ भी जो आप जिसको यहाँ पर डॉरी कहते हैं, बेसिकली लड़की के घर वालों को देखने को मिलती है। मुख्य व्यवसाय कृषि है, ये कृषि पर डिपेंड करते हैं। स्वामी को राजकोरकू कहते हैं। जिनके पास जमीन वगैरह होती है, जिनके पास जमीन होती है, आप उनको यहाँ पर क्या कहते हैं सर? आप उनको राजकोरकू के नाम से जानते हैं। तो रिवाइज करते हैं सारी कहानी, सारी कहानी को रिवाइज करते हैं कि भैया जो आपके पास कोरकू हैं, ये कोरकू कहाँ से आए हैं, कहाँ से नहीं आए हैं, जरा समझिए। देखो भाई, सबसे पहले तो कोरकू, कोरकू का जो शाब्दिक अर्थ होता है वह शाब्दिक अर्थ होता है लोगों का समूह। क्या होता है सर? इनका मतलब होता है लोगों का समूह, याद रखिएगा। अगर हम लोग बात करते हैं दूसरे नंबर पर, दूसरे नंबर पर अगर आपसे यहां पर बात करते हैं तो कोरकू कहां से आए हैं सर? ये जो कोलेरियन आपके पास समूह है, इस कोलेरियन समूह से इनकी उत्पत्ति हुई है। जो कोलेरियन समूह है इनसे इनकी उत्पत्ति यहाँ पर मानी जाती है। कोरकू लोगों का समूह होता है। मध्य प्रदेश का जो बैतूल है, इस बैतूल में इनका संकीर्णन आपको देखने को मिलेगा, संकीर्णन आपको देखने को मिलता है। राज कोरकू जो मालिक होते हैं, स्वामी होते हैं, जिनके पास जमीन ज्यादा होती है, जमीन जो है या मालिक वर्ग को आप लोग यहाँ पर कहते हैं राजकोरकू, और एक नहाला और दूसरी पठौरिया, इनकी उपजाति आपको याद रखनी है। अब देखो, छठ विवाह, राजीबाजी विवाह, लमसेना विवाह, तलाक, अंतरजाति विवाह, ये सब कुछ आपको देखने को मिलते हैं। तो लगभग सारे के सारे वही हैं। छठ विवाह है ना बेटा, ये छठ नहीं होगा, ये चढ़ विवाह है, है ना, ये चढ़ विवाह देखने को मिलता है, चढ़ विवाह, ये राजी बाजी विवाह मतलब जो सामान्यतः लड़का लड़की एक दूसरे को पसंद करके शादी कर लेते हैं। लमसेना मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि लमसेना में होता क्या है, ठीक है। इसके अलावा ये विधवा विवाह भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, विधवा विवाह, और अंतरा विवाह मतलब जो अंतर आपके पास जाति विवाह होता है, आप इसको अंतरा विवाह के नाम से यहाँ पर जानते हैं। चटकोरा नृत्य, बेटा इनका एक ही नृत्य बहुत ज्यादा फेमस है कि चटकोरा का संबंध किससे है, कोरकू से है। आप इसको ऐसा याद रख लो कि कोरकू जनजाति कैसी है, चटकोरी है। चटकोरा नृत्य किससे संबंधित है, कोरकू जनजाति से। पर्व कौन कौन से हैं सर? एक तो गुड़ी पड़वा मनाते हैं, गुड़ी पड़वा, दशहरा, जिरौथी, माघ, माघ, दशहरा, याद रखिएगा। ये सारे के सारे, ये सारे के सारे पर्व जो हम लोग मनाते हैं, ये सारे के सारे जो पर्व मनाते हैं, ये हम जो सेलिब्रेट करते हैं अपने आप को हिंदू मानते हैं, कोरकू अपने आप को मोस्टली बेटा हिंदू मानते हैं, इसीलिए हिंदुओं के जो सारे त्यौहार हैं वो सारे त्यौहार इनके द्वारा मनाए जाएंगे। ये स्वयं को हिंदू मानते हैं, महादेव और चंद्रमा की विशेष पूजा करते हैं। आपसे कोई पूछेगा कि महादेव की पूजा कौन सी जनजाति करती है या चंद्रमा की, देखो महादेव तो भीलों के लिए भी प्रिय थे, जो महादेव है ना सर, ये तो भील जनजाति के लिए भी प्रिय थे, लेकिन चंद्रमा की जो पूजा कर रहे हैं ये आपके पास कोरकू जनजाति करती है, अपने आप को चंद्रवंशी ये मानते हैं, कोरकू करती है। सिडौली प्रथा, सिडौली प्रथा किसमें चलन में रहती है? सिडौली प्रथा बेसिकली आपको देखने को मिलती है हमारी कोरकू जनजाति में। तो आपसे कोई पूछेगा कि जो सिडौली प्रथा है, ये सिडौली प्रथा कहाँ देखने को मिलती है सर? ये आपको देखने को मिलेगी कोरकू जनजाति में। सिडौली प्रथा सर होती क्या है? देखो भाई समझना, जब किसी की डेथ होती है, जब किसी की डेथ होती है, उसकी मृत्यु के समय पर ये लोग नाच गाना करते हैं, नाच गाना करते हैं, एक खंबा गाड़ देते हैं, उसकी जो देखिए लिखा हुआ है कि मृतक को दफना कर बाद में लकड़ी के स्तंभ का निर्माण करते हैं और ये नाच गाना करते हैं। जब उसको लेके जाते हैं, इस खंभे को गाड़ रहे होते हैं, तब इनके द्वारा नाच गाना किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है, फंक्शन सेलिब्रेट करते हैं। तो छठ विवाह, राजीबाजी विवाह, लमसेना विवाह, ठीक है, अंतरजाति विवाह, ये आपको देखने को मिलता है। गुड़ी पड़वा, दशहरा, जिरोती। तो देखो माघ दशहरा ये सब कुछ तो आप सबको पता है, आप सबको पता है, लेकिन जैसे हम लोग बात करते हैं जिरोती, तो जिरोती आपको याद रखना है। ये जो आपके पास डोडबली है, डोडबली आपको याद रखना है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या मानते हैं अपने आप को? हिंदू मानते हैं, बिल्कुल मानते हैं। चंद्रमा की पूजा करते हैं, महादेव को पूछते हैं। सिडौली प्रथा इनमें आपको अलग देखने को मिल जाती है।
पांडियार और भूमिका, ये दो पद हैं, कोरकुओं के अति सम्मानीय व्यक्ति होते हैं। मकानों की संरचना आमने सामने होती है, पंक्तिबद्ध होती है और समगोत्री विवाह वर्जित है। एक ही गोत्र में आपके पास ये विवाह नहीं करते हैं, एक ही गोत्र में विवाह नहीं करते हैं, ये दूसरे गोत्र में क्या करते हैं सर, विवाह करते हैं। देखिए दूसरी आपके पास जो जनजाति है वो समगोत्री विवाह कर रही थी, पर यहाँ पर आपको समगोत्री विवाह देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है भैया, तो हमने जो कोरकू है इन कोरकू के बारे में सारी बातें आपको बता दी है। अब देखो भाई कोरकू, देखो बेटा आप लोगों में बहुत सारे बच्चे ये सोच रहे होंगे कि आप इनके बारे में वो क्यों नहीं बता रहे हैं, क्या पहनते हैं क्या नहीं पहनते हैं। तो जो वस्त्र और आभूषण है, वस्त्र आभूषण और इनके जो भोजन है, हम आपको एक साथ पढ़ाएंगे सभी जनजातियों का कि क्या वस्त्र पहनते हैं, कौन से आभूषण पहनते हैं, परेशान मत होइए। कोरकू का किससे संबंधित है सर? तो जो कोलेरियन समूह है, इस कोलेरियन समूह से आपके पास संबंधित है। इसका मतलब होता है लोगों का समूह, इसका मतलब होता है लोगों का समूह, मतलब एक समूह में रहने वाले आपके पास लोग, ठीक है, लोगों का समूह आपको देखने को मिलता है। इनका संकेंद्रण कहाँ देखने को मिलेगा सर? तो जो हमारा बैतूल है, इस बैतूल में इनका संकेंद्रण आपको देखने को मिल जाता है। बैतूल में ये ज्यादा आपको देखने को मिलते हैं और समगोत्री विवाह इनमें आपके पास प्रचलन में नहीं चलता है, याद रखिएगा, समगोत्री विवाह आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। ये जो सारी की सारी बातें हैं आपको कोरकू जनजाति में देखने को मिल जाती हैं। अब हम लोग बात करेंगे कोल जनजाति के बारे में। तो आप इसको नोट करिए थोड़ा सा, फिर हम लोग कोल जनजाति के बारे में कुछ बातें यहाँ पर समझते हैं। ऐसी उम्मीद है कि लगभग लगभग सारी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, किसी प्रकार की कोई दिक्कत आपको यहाँ पर नहीं होगी। देखो भाई, अगर हम लोग बात करते हैं कोल की, तो कोल जनजाति का जो निवास स्थान है, सबसे पहले निवास स्थान पर फोकस कीजिए। निवास स्थान आपको दिखाई देता है पूर्वी भाग। निवास स्थान आपको यहाँ पर दिखाई देता है सर पूर्वी भाग, जो पूर्वी क्षेत्र है इसमें आपके पास रहते हैं सतना, रीवा, सीधी, है ना। ये जो सतना है, रीवा है, सीधी है, शहडोल है, यहाँ जबलपुर में भी इनका निवास स्थान आपको देखने को मिल जाएगा। कोल का ये भौगोलिक वितरण है। उत्पत्ति मुंडारी के हो या होरो शब्द का अर्थ होता है मानव। तो ये आप लोग देख लीजिएगा कि हो या होरो शब्द से उत्पत्ति है, जिसका अर्थ होता है मानव समूह। ये सबरी से अपना संबंध बताते हैं, सबरी से।
ऐसे फैक्ट जनरली एग्जामिनर की नज़र में आ जाते हैं कि जैसे आप मेघनाथ के बारे में पढ़ेंगे, उससे संबंध किसका है, कोई अपने आप को जो रामायण है उससे संबंधित बताते हैं, भील जो है वो अपने आप को बताएंगे कि हमारा जो संबंध है वो तो रामायण काल से आपके पास चला आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके के सवाल हमसे पूछे जाते हैं। आपसे पूछा जा सकता है कि हो शब्द का संबंध किससे है या होरो शब्द का अर्थ किससे संबंधित है, कोल जनजाति से मानव कहलाते हैं। सबरी से संबंध बताते हैं, ऑस्ट्रिक परिवार से है। ऑस्ट्रिक परिवार की आपके पास ये शाखा है, यह ऑस्ट्रिक परिवार की आपके पास ये शाखा है, याद रखिएगा। उससे पहले प्रोटो ऑस्ट्रेलियाइड, कोलेरियन और ये आपके पास ऑस्ट्रिक परिवार से संबंधित हैं। रीवा, सतना, जबलपुर, सीधी और शहडोल। रीवा, सतना, जबलपुर, सीधी, इन क्षेत्रों में आपके पास पाई जाती है कोल जनजाति, याद रखिएगा। देखो ये दो बहुत पूछे जाते हैं, रोहिया और रोतेला। अभी तक तो भैया रोतेला पूछा गया है कि रोतेला किसकी उपजाति है, आप बताएंगे रोतेला उपजाति है हमारे कोल की। इसी के साथ में एक आप लोग रेवारिया पे फोकस कर सकते हैं और बढ़तिया पे फोकस कर सकते हैं। बाकी ये जो सारे हैं याद करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इतनी सारी उपजाति हैं, किस किस की याद करोगे। रोहिया, रोतेला और बढ़तिया, रोहिया, रोतेला, बढ़तिया और मवासी, ये हमारी कोल की उपजाति है, क्योंकि कभी कभार कोई एक उपजाति पेपर में आ जाती है, कभी कभार कोई एक उपजाति आपके पेपर में आ जाती है, तो आप इस पर प्लीज फोकस करिएगा कि रोहिया, रोतेला, रेवासिया और बढ़तिया किसकी उपजाति है सर, कोल की। ये भी कैसे होते हैं सर, ये भी पितृसत्तात्मक होते हैं, पिताजी के ऊपर पूरा डिपेंड होता है। कोल पंचायत को गोहिया कहते हैं, गोहिया कहलाती है। गोहिया क्या है सर, गोहिया एक पंचायत है, और पंचायत किसकी है सर, कोल जनजाति की। तो आपसे पूछा जाएगा, जैसे फालिया की हम लोग बात करते हैं, फालिया, फालिया क्या है, निवास स्थान है, किसका है, भील जनजाति का। कु क्या है, कु घर है, किसका सर, भील जनजाति का। उसी तरीके से गोहिया, गोहिया एक पंचायत है, इनकी पंचायत होती है और इस जनजाति में सारे के सारे जो फैसले लिए जाते हैं वो पंचायत के द्वारा लिए जाते हैं। पंचायत के द्वारा जो बोला जाता है उसी को एक्सेप्ट करते हैं और वही यहाँ पर सब कुछ आपके पास माना जाता है। तो गोहिया क्या है सर, कोल जो है इनकी पंचायत है। ये एक ऐसी जनजाति है जिसमें पर्दा प्रथा नहीं है। पर्दा प्रथा बेसली जनजातियों में देखने को नहीं मिलती है, लेकिन इसमें तो बिल्कुल ही आपको दिखाई नहीं देगी। महिलाओं को गहनों के साथ में गोदना मुख्य आभूषण है। देखिए आपके जो गोंड थे या आपके जो भील थे, गोंड भील, यहाँ गहने पहनती थी, लेकिन जो कोल जनजाति है ना, ये क्या करती है, गहनों के तौर पर गोदना करवाती है। मतलब जैसे इनको हाथ में कोई कड़ा पहनना है तो ये कड़ा पहनने की जगह क्या करेंगे, ये उसको गुदवा लेंगे इस तरीके से। गले में इनको कुछ पहनना है तो उसको इस तरीके से गुदवा लेंगे। तो विशेष गोदना प्रिय जनजाति कौन सी है सर? सबसे ज्यादा गोदना या आप इसको यहाँ पर कह देते हैं टैटू, सबसे ज्यादा जो बॉडी पर टैटू आपको दिखाई देते हैं सर वह कोल जनजाति के यहाँ पर दिखाई देते हैं। गोहिया किसकी पंचायत है सर? कोल की है। खान पान में शाकाहारी मांसाहारी सारी जनजाति आपको देखने को मिल जाती है, शाकाहारी मांसाहारी। ये भी आपके पास भैया कृषि पर डिपेंड करते हैं, श्रमिक के रूप में जीवन जीते हैं, पशुपालन और कारखानों में मजदूरी का कार्य आपके पास करते हैं। क्या करते हैं सर? समझिए। हिंदू रीति रिवाजों के समान विवाह करते हैं, जो हिंदू रीति रिवाज है उसी से ये शादी करते हैं, मतलब इनके पास कोई बहुत एक्स्ट्रा आपको देखने को नहीं मिलेंगे, कोई एक्स्ट्रा कल्चर आपको देखने को नहीं मिलता है। हिंदू जो रीति रिवाज है उसी हिंदू रीति रिवाज का ये पालन करते हैं और उसी से ये अपनी जो शादी होती है देखने को मिलेगी। ठीक है। दहका, दहका नृत्य का संबंध किससे है सर? कोल जनजाति से है दहका नृत्य। हरियाली अमावस्या और नाग पंचमी ये दोनों जो आपके पास हैं ये कोल से संबंधित है। इनसे ही सवाल बनते हैं, इनसे ही सवाल बनते हैं कि दहका किससे संबंधित है। दहका जो नृत्य है बेटा यह कोल से संबंधित है। ऐसी कौन सी जनजाति है, ऐसी कौन सी जनजाति है जो सारे विवाह हिंदू रीति रिवाजों से करती है, जैसे हमारे यहाँ पर होते हैं, इसी पैटर्न पर शादी करने वाली जो जनजाति है यह भी आपके पास सर कौन सी है? कोल है। हरियाली अमावस्या कहाँ मनाया जाता है? हरियाली अमावस्या कोल जनजाति मनाया जाता है। और नाग पंचमी किसमें फेमस है सर? ये भी कोल जनजाति में फेमस है। धार्मिक होते हैं बहुत ज्यादा, कट्टरपंथ होते हैं बिल्कुल। रीति रिवाजों के अनुसार हिंदी जो हिंदू रीति रिवाज है वैसा जीवन यापन करते हैं। सूर्य, चंद्र, इंद्र, पवन, गंगा ये सारे के सारे वही हैं। दूल्हा देव, बैरम देव और बड़े देव ये इनके प्रमुख देवता हैं। तो देवता कभी कभार आपसे कोई पूछ सकता है, देवता आपसे कभी कभार कोई पूछ सकता है, लेकिन कोल जो जनजाति है ये कोल जनजाति पूरे तरीके से जो हिंदू वर्ग है इस हिंदू वर्ग के आधार पर या हिंदू धर्म के आधार पर अपना जीवन यापन यहाँ पर करती है। ठीक है भाई, चलिए तो मध्य प्रदेश की तीसरी बड़ी जनजाति है, तीसरी बड़ी जनजाति। पहले नंबर पर आ जाते हैं भील, भील। दूसरे नंबर पर आपके पास यहाँ पर आ जाते हैं गोंड, सेकंड नंबर पर आ जाते हैं गोंड, और तीसरे नंबर पर आपके पास आ जाते हैं कोल। तीसरी बड़ी जनजाति है। पंचायत कहलाती है बेटा, पंचायत कहलाती है गोहिया, पंचायत कहलाती है गोहिया। और इस पंचायत का जो मुखिया है वो मुकद्दम कहलाता है। पंचायत के मुखिया को मुकद्दम कहते हैं।
ऋग्वेद, रामायण, मत्स्य पुराण, महाभारत, इन प्राचीन ग्रंथों में कोल जनजाति का आपको वर्णन देखने को मिलता है। तो कोल जनजाति काफी प्राचीन जनजाति है, काफी महत्वपूर्ण आपके पास है। ऑस्ट्रिक परिवार से आपके पास ये संबंधित है, है ना। जो ऑस्ट्रिक परिवार है, इस ऑस्ट्रिक परिवार से इनका संबंध आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, याद रखिएगा कोल जनजाति का। तो उत्पत्ति कहाँ से मानी जाती है सर? हो शब्द से, हो या होरू शब्द से इनका उत्पत्ति मानी गई है। ये जो अपना संबंध है ये सबरी से बताते हैं। किससे बताते हैं सर? ये सबरी से अपना संबंध बताते हैं। ऑस्ट्रिक परिवार से संबंधित है, ऑस्ट्रिक भाषा परिवार से संबंधित है। जो भौगोलिक वितरण है ये रीवा, सतना, जबलपुर, सीधी, शहडोल, इनमें आपको देखने को मिल जाता है, याद रखिएगा। चलो भाई, उपजाति, उपजाति आपके पास रोहिया, रेवारिया और भड़तिया याद रखना है। गोहिया इनकी पंचायत कहलाती है। गोदना प्रिय होते हैं, कृषि और पशुपालन पर जीवन यापन करते हैं। दहका नृत्य है, दहका नृत्य का संबंध कोल जनजाति से, हरियाली अमावस्या कोल में फेमस है, ठीक है। ये कुछ भगवान आपसे पूछेंगे, आप इनको बता दीजिएगा। तीसरी बड़ी जनजाति है, तीसरी बड़ी जनजाति मुकद्दम क्या है सर? मुकद्दम जो गोहिया पंचायत होती है, इस गोहिया पंचायत के मुखिया को आप लोग मुकद्दम के नाम से जानते हैं। इनका जो उल्लेख है ये ऋग्वेद, रामायण, मत्स्य पुराण, महाभारत आदि जो प्राचीन ग्रंथ हैं, इन आदि प्राचीन ग्रंथों में आपको आसानी से देखने को मिल जाता है, ठीक है भैया। चलिए आगे बढ़ते हैं, समझते हैं आगे की कहानी। अगरिया जनजाति, अगरिया जनजाति देखो भाई, ये बेसिकली लोहे का काम करते हैं। यह बेसिकली लोहे का कार्य करने वाली आपके पास जनजाति है। यह गोंड जो है, इन गोंड की आपके पास एक उपजाति है। जो गोंड है इनकी आपको एक उपजाति के तौर पर देखने को मिल जाती है। मुख्य कार्य क्या है सर? लोहा गलाना एवं लोहे के सामान को बनाना। लोहा गलाने का कार्य करते हैं और लोहे के सामान को बनाने का कार्य करते हैं। मंडला, डिंडोरी, बालाघाट, शहडोल, सीधी, इन क्षेत्रों में पाए जाते हैं। और जो लोहासुर है, ये लोहासुर, लोहासुर इनका, इनके प्रमुख देवता है। तो सवाल क्या बनेगा सर? लोहे का कार्य करने वाली जनजाति को क्या कहते हैं? अगरिया कहते हैं, अगरिया कहते हैं। लोहासुर इनके प्रमुख देवता है। और ये किसकी एक उपशाखा है? किसकी एक उपशाखा है? तो आप लोग बता देंगे। ये जो बेसिकली उपशाखा है हमारे गोंडों की, है ना। गोंड की उत्पत्ति किससे होती है सर? गोंड की उत्पत्ति होती है गोंड भाषा। गोंड शब्द है और गोंड किसका है सर? तेलुगु भाषा का शब्द है। और इसका मतलब क्या था? पर्वत निवासी, पर्वत निवासी। और ये क्या करते हैं सर? ये लोहे का काम करते हैं, लोहे को गलाने और उसके सामान बनाने का कार्य करते हैं। ये भी आपके पास पितृसत्तात्मक है। गुदने की प्रथा देखने को मिलेगी हर जनजाति में, वधु मूल्य प्रचलन में देखने को मिलेगा। कृषि औजार व लोहे की वस्तुएं बनाते हैं। मंगनी विवाह चलता है, विधवा विवाह रहेगा और राजी बाजी विवाह रहेगा। नृत्य, कर्मा और शैला, कर्मा और शैला, देखो कर्मा और शैला गोंड जनजाति से संबंधित है।
तो कर्मा और सैला अगरिया में भी देखने को मिलेंगे। होली, दशहरा, दिवाली तीनों पर्व मनाते हैं। होली, दशहरा, दिवाली मतलब हमारे जैसे जो सारे के सारे पर्व हैं हिंदू धर्म से ही संबंधित हैं हमारी सारी की सारी जनजाति। इस बात पे भी आप लोग थोड़ा सा फोकस करिएगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। देखो भाई, चलिए बात करते हैं अगरिया। तो जो अगरिया है ये क्या है सर? जो गोंड है, इस गोंड की एक उपजाति है। किसकी उपजाति है सर? गोंड की उपजाति है। किसका काम करते हैं? जो लोहा गलाने का काम करते हैं, लोहा गलाने का, लोहे को गलाते हैं और उससे औजार बनाते हैं, लोहे को गलाते हैं और उससे औजार बनाते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। यहां अगर हम लोग बात करें किस क्षेत्र में, तो दक्षिणी क्षेत्र है, वहां पर आपको देखने को मिलेगा और सारी की सारी बातें आपको कॉमन दिखाई दे जाती हैं हर एक जनजाति में। लोहासुर प्रमुख देवता है, लोहासुर प्रमुख देवता है। देवता को काली मुर्गी, अच्छा काली मुर्गी की भेंट कौन चढ़ाते हैं? काली मुर्गी कड़कनाथ। अब कड़कनाथ सर आपको कहाँ देखने को मिलता है? कड़कनाथ आपको देखने को मिलता है झाबुआ में। कड़कनाथ झाबुआ में देखने को मिलेगा। और सबसे महंगा आपके पास जो, सबसे महंगा आपके पास जो बेसिकली मुर्गा है वह आपके पास कड़कनाथ ही होता है, झाबुआ में देखने को मिलता है। इसको जीआई टैग मिला हुआ है। तो पूछा जा सकता है कि काली मुर्गी कौन चढ़ाते हैं? काली मुर्गी आपके पास चलाते हैं अगरिया अपने देवता को। जनजातीय लेखक बैरियर एल्विन ने अपनी पुस्तक द अगरिया में वर्णित किया है, ठीक है। इनके निवास स्थान को धधकती भट्टी माना जाता है। देखिए बैरियर, बैरियर जो एल्विन है, है ना, इनके द्वारा जनजातियों के ऊपर काफी सारी किताबें लिखी गई हैं और ये जनजातियों के वर्गीकरण के लिए भी जाने जाते हैं। तो जनजातियों का वर्गीकरण है वह भी इस इनके द्वारा ही आपके पास किया गया है। तो बैरियर एल्विन है ना, बैरियर एल्विन के द्वारा एक किताब लिखी गई है द बेगास। बेगास जो किताब है वो भी इन्हीं के द्वारा लिखा गया है। द अगरिया वो भी इन्हीं के द्वारा लिखी गई है। और इनकी निवास स्थान को धधकती भट्टी माना जाता है, क्योंकि भट्टी के आसपास किसका बेटा, जो आपके पास लोहासुर है, लोहासुर, तो ये भी भट्टी के आसपास ही रहते हैं अगरिया, ठीक है। ये भी भट्टी के आसपास आपको देखने को मिलते हैं, कौन से, हमारे अगरिया। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बात करते हैं पानी का जनजाति। देखिए पानी का पहले निवास देखिए, सीधी और शहडोल, सीधी और शहडोल दोनों क्षेत्रों में आपको देखने को मिल जाती हैं पानी का। ये द्रविड़ प्रजाति के, यह द्रविड़ समूह से संबंधित है। बुनकर जनजाति है मोस्टली, प्राय कबीरपंथी कहलाते हैं। तो आपसे पूछा जाएगा कि कौन सी जनजाति आपके पास कबीरपंथी कहलाती है, यही क्वेश्चन आता है बार बार। कौन सी जनजाति आपके पास कबीरपंथी कहलाती है, आप बताएंगे। पानी का जो जनजाति है ये अपने आप में कबीरपंथी कहलाती है। पानी का जो जनजाति है यह कबीरपंथी कहलाती है।
कौन से समूह से संबंधित है? आप बताएंगे जो द्रविड़ ग्रुप है इससे संबंधित है। क्या करते हैं? बुनकर जनजाति है, मतलब ये बुनने का काम करते हैं। सीधी, रीवा, शहडोल, उमरिया, इन जिलों में इनका विस्तार आपको देखने को मिलेगा। बेटा देखो सवाल दो ही बनते हैं पानिका से। पहला बनता है क्या कि किस प्रजाति के हैं, प्रजाति, तो प्रजाति आप लोग बता देंगे सर द्रविड़ प्रजाति के लोग हैं। फिर आपसे पूछेंगे कि कबीरपंथी कौन कहलाता है, आप कहेंगे जो कबीरपंथी हैं ये हमारी पानिका जनजाति कहलाती है। कहाँ पाए जाते हैं? जो पूर्वी भाग है, इस पूर्वी भाग में इनका निवास स्थान आपको देखने को मिलता है पानिका जनजाति का। कई गोत्र में बटे हुए हैं जिनको कुर कहा जाता है। कुर क्या है सर? ये गोत्र है। गोत्र किसका है? पानिका जनजाति का। तो कुर किसको कहते हैं सर? गोत्र को कहते हैं। किसके? पानिका जनजाति के। कपड़ा बुनने का कार्य करते हैं, कपड़ा बुनने का कार्य करते हैं। वही लमसेना विवाह, घुसपैठिया विवाह, देवर भाभी विवाह, विवाह के टाइप आपको बेटा सब में कॉमन देखने को मिलेंगे। सारी जनजातियों में आपको विवाह के प्रकार कॉमन देखने को मिलेंगे। तो ये हमारी जो पानिका जनजाति है, इस पानिका जनजाति में वही आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, चलिए सबसे विशेष क्या है सर? सबसे विशेष क्या है सर? विश्व में प्रथम कपड़ा बनाने वाली जनजाति यही है। हमारी जो जनजातियां हैं बेटा, ये जनजातियां जो पत्ते हैं पेड़ों के, आपके पास जो पत्ते हैं, इन पत्तों को आधार मानकर या पत्तों से अपने शरीर को ढकते थे, लेकिन लेकिन पानिका जनजाति ने कपड़ा बनाना स्टार्ट किया। तो कपड़ा बनाने वाली पहली जनजाति आपके पास यही है। कबीरपंथी पानिकाओं के धर्मगुरु को मंती कहते हैं। मंती, मंती इनके आपके पास धर्मगुरु हैं, याद रखिएगा। और ये कबीरपंथी संप्रदाय को मानने वाली जनजाति आपके पास कौन सी है सर? हम लोग कहते हैं यह आपके पास आपको पानिका जनजाति देखने को मिलती है। अब हम लोग बात करते हैं बंजारा। बंजारा देखो उत्पत्ति मूलतः राजस्थान से माने जाते हैं। एक घुमंतु है, एक घुमक्कड़ जनजाति है। निमाड़ और मालवा दोनों में देखने को मिलेगी। मंडला जिले में स्थायी रूप से रहते हैं। ये काम का क्वेश्चन है, ये काम का क्वेश्चन है कि जो बंजारा है, ये बंजारा कहाँ रहते हैं सर? तो ये जो मंडला आपके पास जिला है ना, इस मंडला जिले में स्थायी तौर पर रहते हैं। मंडला जिले में स्थायी तौर पर रहते हैं। ठीक है, मूलतः कहाँ से है सर? राजस्थान से है। कैसी है? घुमंतु है, घूमते हैं बंजारे, है ना, बंजारे जैसा जीवन, हम तो बंजारे जैसा जीवन जीते हैं। गांव के बाहर थोड़ी दूर पर निवास करते हैं, इसे टांडा कहा जाता है। बंजारे जैसे ये आपका गांव है, इस गांव से बाहर रहते हैं, गांव की तलहटी में, जो गांव की तलहटी है इसमें रहते हैं और इसको टांडा कहते हैं बेटा, याद रखिएगा। टांडे का प्रधान सरदार नायक होता है, प्रधान या सरदार आपके पास नायक होता है। महिलाएं स्वाभाविक रूप से अधिक श्रृंगार प्रिय हैं। सबसे ज्यादा श्रृंगार अगर कोई महिलाएं करती हैं तो बंजारा जनजाति के करती हैं। इंपॉर्टेंट व्यवसाय क्या है? पशुचारण।
जानवर जो होते हैं इनको लेकर ये घूमते रहते हैं और उनको चराते रहते हैं, मजदूरी का कार्य भी करते हैं। व्यापारिक कार्य करने वाले को बालद कहते हैं। बालद, बालद किससे संबंधित है? बालद बंजारे से संबंधित है, जो क्या करता है सर, ये व्यापारिक कार्य करने वाले होते हैं। टांडा क्या है? टांडा एक निवास स्थान है किसका? बंजारा जनजाति का। बंजारों की उत्पत्ति कहाँ से हुई है सर? राजस्थान से हुई है। मध्य प्रदेश में कहाँ पाए जाते हैं बंजारे? तो निमाड़ और जो मालवा वाला क्षेत्र है इसमें आपको बंजारे देखने को मिलते हैं। सौंदर्य प्रिय किस वर्ग की महिलाएं ज्यादा होती हैं आप बताते हैं, जो हमारे बेसिकली बंजारे हैं इनकी, ठीक है भाई, पशुचारण करते हैं, मजदूरी कार्य करते हैं। बालद किसको कहते हैं? व्यापारिक कार्य करने वाले बंजारे को। मंगनी विवाह होता है, नतारा विवाह, अपहरण विवाह, राजीबाजी, ये विवाह की पद्धतियां एक जैसी हैं। डंडा बोली, डंडा बोली इनका प्रमुख नृत्य है। गणगौर त्योहार को मनाते हैं, होली, दशहरा और दीपावली। तो गणगौर को मनाने वाली जनजाति आपके पास कौन सी है सर? ये हमारी बंजारा जनजाति है, याद रखिएगा। सिख धर्म का सर्वाधिक प्रभाव बंजारों पर देखने को मिलता है। जैसे पानी का कबीरपंथी है, कबीरपंथी है, तो आपसे कोई पूछेगा, आपसे कोई पूछेगा तो आप बता देंगे कि सिख धर्म का सर्वाधिक प्रभाव हमको बंजारा जो जनजाति है, इस बंजारा जनजाति में देखने को मिलता है। गुरु नानक और गुरु ग्रंथ साहिब को यही मानते हैं। गुरु नानक और गुरु ग्रंथ साहिब को मानने वाली जनजाति कौन सी है सर? आपकी बंजारा जनजाति है। ये भी अपने आप को राजपूतों का वंशज मानते हैं, राजपूतों का वंशज मानते हैं। और कंघी का आविष्कारक यही है। सबसे पहले जो कंघी है, ये कंघी का जो जन्म आपके पास किया गया, कंघी का जो निर्माण किया गया, वो इन्हीं के द्वारा आपके पास किया गया था, याद रखिएगा। किसने किया है सर? वो आपके पास हमारी बंजारा जनजाति है। तो देखो भाई, बंजारा, बंजारे जो आपके पास है सर, बंजारा जनजाति, ये राजस्थान से इसकी उत्पत्ति मानी जाती है, राजस्थान से। अगर हम लोग बात करते हैं आपका जो एमपी है, इस एमपी में निमाड़ वाला जो एरिया है, इस निमाड़ और निमाड़ के अलावा जो मालवा है, इस मालवा में आपको देखने को मिलते हैं, मालवा में आपको देखने को मिलते हैं। मंडला जिला इनका स्थायी निवास स्थान है, मंडला इनका स्थायी निवास स्थान है। एक घुमक्कड़ जनजाति आपके पास है, घुमक्कड़ जनजाति है, यह भी अपने आप को राजपूत का वंशज मानते हैं, ये भी जो है ये राजपूत का वंशज मानते हैं, याद रखिएगा। इसी के साथ में इन पर भी सिख धर्म का प्रभाव देखने को मिलता है, सिख धर्म का प्रभाव सर्वाधिक है। कंघी के निर्माता हैं, कंघी के निर्माता हैं, गांव के बाहर रहते हैं, गांव जो है इस गांव के बाहर निवास करते हैं, इसको टांडा कहते हैं। और जो महिलाएं हैं, ये महिलाएं आपके पास क्या होती हैं सर, ये आपको गोंदना प्रिय दिखाई देती है ना। महिलाएं आपके पास कैसी होती हैं सर, ये आपकी गोंदना प्रिय आपको, सॉरी श्रृंगार प्रिय आपको दिखाई देती है। अब हम लोग बात करेंगे पारधी जो जनजाति। क्लोज कर, क्लोज कर, क्लोज।
चलिए तो अब हम थोड़ा सा और आगे इस पर यहाँ पर बात करते हैं और इतना आपने लगभग यहाँ पर पढ़ लिया है। अब हमारी जो कहानी है, अब हम पारधी जो जनजाति है इसके बारे में और देखते हैं। देखिए ये जो सेशन होते हैं ये मैराथन सेशन ऐसे ही होते हैं, थोड़े लंबे लंबे होते हैं, आप में से बहुत ज़्यादा बच्चे इनको लेकर परेशान रहते हैं। तो आप लोग परेशान मत होइए, है ना, परेशान मत होइए किसी भी स्थिति में। आप सिर्फ जो पानी वगैरह पी लीजिए बस दो दो तीन सेकंड का टाइम लेकर, फिर हम लोग पारधी जनजाति के बारे में यहाँ पर आपसे बात करते हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो भाग गए होंगे शायद, मुझे नहीं पता कि कितना आप लोगों को समझ में आ रहा है कितना नहीं आ रहा है। I hope आप लोगों को सब कुछ समझ में यहाँ पर आ रहा होगा, ठीक है। क्या सारी की सारी बातें आपके यहाँ पर समझ में आ रही हैं, है ना, ऐसी उम्मीद होगी। चलिए देखिए, पारधी आप लोगों में से बहुत सारे बच्चों ने सुना होगा कि पारधी आपके पास जो समुदाय होता है, ये पारधी समुदाय हमको कहीं ना कहीं एक तरीके से ऐसी दृष्टि से देखा जाता है कि जो काफ़ी आपके पास ज़्यादा पिछड़ा है। तो पारधी पिछड़े क्यों है सर? उसके पीछे कारण है कि ये आपके पास एक जनजाति है। इनकी उत्पत्ति एक मराठी शब्द पारद से हुई है, मराठी शब्द पारद से हुई है और इसका मीनिंग होता है आखिट या शिकार करना। मतलब पारधी वो लोग आपके पास हैं जो प्राचीन काल में शिकार करके अपने जीवन को व्यतीत किया करते थे। आप समझ रहे हैं, मराठी आपके पास जो शब्द है इस पारद से इनकी उत्पत्ति हुई है। तो सर सवाल क्या बनेगा? सवाल ये बनेगा कि पारधी आपके पास जो हैं ये पारधी कहाँ से आए हैं? आप बताएंगे पारद से आए हैं। पारद, पारद कौन सी भाषा का शब्द है आप बताएंगे। पारद हमको देखने को मिलता है मराठी भाषा का शब्द और इस पारद का मीनिंग क्या है सर? पारद का मीनिंग आपके पास होता है शिकार करने वाला, वो लोग जो शिकार करते हैं, आखेट करते हैं या आपके पास हंटिंग करते हैं। क्लियर है भाई? इसमें पारधियों को शामिल किया जाता है और इसके साथ में बहेलियां, है ना। बहेलिया आपने देखा होगा कि बहेलिया आएगा, जाल बिछाएगा, आपको फंसना नहीं है। आपने एक कहानी सुनी होगी, कहावत आपने सुनी होगी जिसमें बोला जाता था कि बहेलिया आएगा, बहेलिया आके आपको जाल बिछाएगा और जाल में आपको फंसना नहीं है। ये वही वाला आपके पास बहेलिया है जो बेसिकली शिकार आपके पास करते हैं। तो पारधी कहाँ से आया है सर? ये आया है पारद से। पारद एक मराठी भाषा का शब्द है और इसका मीनिंग आपके पास होता है शिकार करना, हंटिंग करना। ये शिकार पे अपने जीवन को यहाँ पर आपके पास चलाते रहते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ आप इसको थोड़ा सा शेयर कर दीजिए, सारे बच्चों तक एक बार पहुँचा दीजिए। सब तक अगर ये पहुँच जाएगा, है ना, सारे बच्चों तक आपके पास ये पहुँच जाता है। अगर सारे बच्चों तक ये पहुँच जाता है तो सारे बच्चों तक ये पहुंच जाएगा तो वो इसका यहाँ पर बेनिफिट ले पाएंगे, है ना।
रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग सारे बच्चों तक ही पहुंच जाएगा तो वो इसका यहाँ पर बेनिफिट ले पाएंगे, समझ गए। चलिए, तो सर पारधी कहाँ पाए जाते हैं? भोपाल, रायसेन और सीहोर में। भोपाल, रायसेन और सीहोर में आपको ये देखने को मिलते हैं। इनमें गोसाई पारधी, चीता पारधी, भील पारधी, बंदरवाला पारधी, ये काफ़ी सारे आपके पास उपजातियां देखने को मिलती हैं। जहाँ भी पारधी रहेगा आप लोग यहाँ पर बता देंगे। ये देवी आराधक हैं, मतलब ये माता की पूजा करते हैं। माता मतलब ये लोग शक्ति की पूजा करते हैं। जैसे जितनी सारी जनजाति हैं ये ईश्वर को पूज रही हैं, लगभग सारी की सारी जनजाति हैं ये भगवान को पूजती हैं, भगवान को। लेकिन पारधी एक ऐसी जनजाति है जो देवी के उपासक है। तो सीधा सा एक सवाल पूछा जा सकता है कि सर देवी के उपासक कौन है, देवी की पूजा कौन रखते हैं? आप बताएंगे पारधी। ये चंदा देवी की मूर्ति को अपने पास रखते हैं, चंदा देवी की मूर्ति को रखते हैं। ये मुख्य रूप से आपके पास शिकार करते हैं और महिलाओं को शिकार की अनुमति नहीं होती है। तो सवाल आपसे यहाँ पर पूछा जा सकता है कि जो पारधी हैं, ये पारधी जो हैं आपके पास ये क्या करते हैं? शिकार करते हैं, कृषि करते हैं, कुछ और करते हैं? आप बताएंगे इनका जो जीवन है ये शिकार पर आधारित होता है। किसकी पूजा करते हैं? शक्ति की करते हैं। शक्ति की अगर हम लोग बात करते हैं मतलब आपके पास क्या है, देवी को आपके पास ये पूछते हैं और इसी के साथ में ये चंदा देवी की मूर्ति को अपने पास रखते हैं। जो चंदा देवी है इसकी मूर्ति को अपने पास रखेंगे और मुख्य रूप से ये लोग शिकार करते हैं, शिकार पे डिपेंड होते हैं। मुख्य व्यवसाय सर आपके पास क्या है? शिकार, आखेट करना। अन्य व्यवसाय मगर का तेल निकाल कर बेचना। अब आपसे कोई पूछ सकता है, आपसे कोई पूछ सकता है कि ऐसी कौन सी आपके पास जनजाति है, ऐसी कौन सी आपकी जनजाति है जो, जो क्या करती है, मगर का तेल निकालती है। जो मगर है इस मगर के तेल के व्यवसाय का काम करती है, आप बोलेंगे पारधी। पारधी यहाँ पर लिखा हो सकता है, पारधी, या पारधी के साथ में यहाँ पर बहेलिया भी लिखा सक सकता है। तो पारधी और बहेलिया दोनों एक ही ग्रुप में आते हैं। आपके पास जो पारधी हैं, जो बहेलिया हैं, ये एक ही ग्रुप में आपके पास आते हैं। या तो ये लोग शिकार करते हैं या फिर ये क्या करते हैं, मगर का तेल निकालते हैं। मगर, मगर का तेल निकालेंगे उसको मार्केट में ले जाके बेचते हैं। पशु पक्षियों को भी पकड़ते हैं और उनको बेचकर आय का आपके पास क्या करते हैं, साधन कमाते हैं। तो देखो भाई, ये आपकी एमपी की जितनी जनजाति थी ये हमने आपको यहाँ पर बता दी है। अब हम लोग इसके आगे बात करेंगे आपसे मध्य प्रदेश की आपदाग्रस्त जनजाति। मध्य प्रदेश की जो आपदाग्रस्त जनजाति है इसको हमने इसके साथ में नहीं पढ़ाया है। अब हम आपको पढ़ाएंगे कि जो आपदा है, आपदा मतलब जो कि डेंजर कैटेगरी में है, जो कहीं ना कहीं समाप्त होने की कगार पर हैं, अपने वजूद को तलाश कर रही हैं, बहुत ज़्यादा पिछड़ी हैं, बहुत ज़्यादा पीछे आपको देखने को मिलती हैं, ऐसी जनजातियों को आपदाग्रस्त या क्रिटिकल इन डेंजर आप यहाँ पर कहते हैं tribes. मतलब जो बहुत पिछड़ी हैं, बहुत ज़्यादा पिछड़ी हैं, जनजातियों में भी बहुत पीछे हैं, जो अपनी स्पेशल कल्चर के अलावा बाहर के किसी दूसरे कल्चर को एक्सेप्ट करते ही नहीं हैं। इनके समाप्त होने के चांसेस ज़्यादा हैं, याद रखिएगा। और आपसे कोई पूछेगा तो आप लोग बता सकते हैं कि यहाँ ये जो लोग हैं ये बहुत सारी बीमारियों से आपके पास ग्रसित होते हैं। तो इसको प्लीज़ यहाँ पर शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, जल्दी से आप इसको यहाँ पर शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, जल्दी से शेयर कर दीजिएगा सारे के सारे बच्चे, <clears throat> जल्दी से शेयर कर दीजिए एक बार, ठीक है। चलिए, तो ये क्या है, ये खेती की प्राचीन, इनके आपदाग्रस्त होने का मतलब क्या है, ये प्राचीन पद्धतियों को अपनाते हैं, ये कम साक्षर हैं, ये लिटरेसी रेट आपको यहाँ पर बहुत कम देखने को मिलती है, ये ओल्ड मेथड का पालन करते हैं, ओल्ड मेथड यूज करते हैं एग्रीकल्चर में। स्थिर एवं घटती जनसंख्या, ये एक स्टेबल है, यह आपके पास स्टेबल है, इनकी पॉपुलेशन मतलब बढ़ नहीं रही है, पॉपुलेशन इंक्रीज नहीं हो रही है। इसके अलावा ये डिक्रीज हो रही है, है ना, यहाँ पर डिक्रीज आपके पास हो रही है, मतलब फर्टिलिटी पावर यहाँ पर हमको कम देखने को मिल रही है। तो कोई भी आपके पास जनजाति है, इसको आपदाग्रस्त कब बोला जाएगा, इसको डेंजर कैटेगरी में कब माना जाएगा सर? तो आपदाग्रस्त मानने की कुछ शर्तें हैं। क्या शर्तें हैं सर? ये अभी भी ओल्ड पैटर्न को फॉलो करते हैं एग्रीकल्चर का, ओल्ड पैटर्न फॉलो करते हैं किसका, एग्रीकल्चर का, याद रखिएगा। ये लोग स्टेबल हैं, इनकी जो पॉपुलेशन है ना, ये स्टेबल पॉपुलेशन देखने को मिलती है, या इनकी पॉपुलेशन कम हो रही है, बढ़ना चाहिए। बेसिकली नियम क्या कहता है कि अगर आप आगे बढ़ रहे हैं, अगर आप बहुत आगे बढ़ते जा रहे हैं समय के साथ में, तो परिवार आपके पास बढ़ता है। जैसे दो लोग हैं, उनकी शादी हुई, उनके बच्चे होंगे, उनकी शादी होगी, उनके बच्चे, तो ये वृद्धि का नियम कहता है, ये वृद्धि आपको यहाँ पर दिखाई देती है। लेकिन हमारी जो आपदाग्रस्त जनजाति है, इनकी पॉपुलेशन या तो स्टेबल है या डिक्रीज है, हमको इंक्रीज नहीं हो रही है, ग्रोथ आपको नेगेटिव में देखने को मिल रही है। और इसी के साथ में जब भी हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, ये लिटरेट नहीं है, यहाँ पर लिटरेसी आपके पास जो रेट है ये बहुत कम आपको देखने को मिलेगी, कम साक्षर दिखाई देते हैं, आप इनको आपदाग्रस्त कहते हैं। तीन है, बैगा जनजाति आप सबको पता है, यह कहाँ पाई जाती है सर? साउथ ईस्ट में, दक्षिण पूर्व में पाई जाती है। बाहरिया जनजाति यह साउथ में पाई जाती है, पातालकोट छिंदवाड़ा, और सहरिया जनजाति ये नॉर्थ में पाई जाती है। ये तीन जनजाति आपके पास हैं जो कि आपदाग्रस्त हैं, जो कि आपके पास इंडेंजर्ड हैं, आपदाग्रस्त जनजातियों के तौर पर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं, याद रखिए। ठीक है भाई, उम्मीद है हर एक बच्चे को हर एक पॉइंट यहाँ पर समझ में आ रहा होगा। बेसिकली हम कभी भी स्लाइड से आपको नहीं पढ़ाते हैं, बट जनजाति वाला टॉपिक ऐसा है जिसमें ओनली फैक्ट है, इन फैक्टों को याद करने में परेशानी होती आपको, मैं बार बार लिखता आपको परेशानी होती, इसीलिए यहाँ पे हम लोग पीपीटी का यूज़ कर रहे हैं जिससे आपको ज़्यादा तकलीफ भी ना हो। और ये लेक्चर कम से कम आठ घंटे का होता, अगर लिख के हम इसको पढ़ाते तो ये आठ घंटे तक चलता। हमारी कोशिश यही रहेगी कि अपन इसको पाँच घंटे के अंदर अंदर ख़त्म करें। तो आपका सपोर्ट चाहिए, आप लोग सपोर्ट करते रहिए, ठीक है। आप लोग यहाँ पर सपोर्ट करते रहिए, आप इसको लाइक और शेयर कर दें। यहाँ डेढ़ सौ, दो सौ बच्चे लाइव होने चाहिए थे, बट कहीं ना कहीं स्थिति क्या है, कोई बात नहीं, आप लोग पढ़िए, मेरा काम पढ़ाना है, ठीक है। तो अब देखो एक क्वेश्चन बनेगा कि कितनी जनजाति आपदाग्रस्त है, आप बताएंगे तीन। डेंजर्ड इंडेंजर्ड कैटेगरी की कितनी tribes हैं, आप बताएंगे तीन। इनके मापदंड क्या होते हैं सर? ये इनके पैरामीटर होते हैं, इनके पैरामीटर हैं। कौन कौन सी है? बैगा, बैगा कहाँ पाई जाती है? साउथ ईस्ट में। बाहरिया, बाहरिया कहाँ पाई जाती है सर? साउथ में। और सहरिया कहाँ पाई जाती है सर? आपके पास नॉर्थ में। तो आपदाग्रस्त आपके पास जो जनजाति हैं, आप इनका एक बार यहाँ पर मैप देख लीजिए। जैसे ये हमारा प्यारा सा मध्य प्रदेश है और इस प्यारे से मध्य प्रदेश को जब भी आप लोग यहाँ पर देखते हैं, इस प्यारे से मध्य प्रदेश को जब भी आप लोग यहाँ पर देखते हैं तो इस तरीके से आपको देखने को मिलता है, इस तरीके से आपको दिखाई देगा। सबसे ऊपर यहाँ हमारे पास पाई जाती है सहरिया। सर यहाँ पर रहती है सहरिया, सहरिया उत्तरी मध्य प्रदेश में, यहाँ सॉरी हाँ उत्तरी मध्य प्रदेश में। यहाँ आपके पास पाई जाती है भारिया, छिंदवाड़ा में आपको देखने को मिलती है भारिया, और इसके जस्ट पास में यहाँ आपको देखने को मिलता है बैगा। तो ये आपके पास अति पिछड़ी है। आप इनको कैसे पहचानोगे सर? देखिए सरकार भी इनके डेवलपमेंट के, इनके विकास के लिए बहुत सारे काम करती है। जैसे आप फॉर्म डालते हैं तो वहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन कम मांगी जाती है, कम साक्षरता मांगी जाती है, इनकी फीस भी आपके पास कम लगती है, कॉलेज में इनको स्कॉलरशिप बहुत ज़्यादा मिलती है, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बैगा जनजाति, है ना। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करते हैं बैगा, बैगा। अब समझो, देखिए सबसे पहले इनका भौतिक वितरण देख लीजिए, कहाँ है सर? ये जो बालाघाट है, मंडला, डिंडौरी, शहडोल, सीधी, उमरिया, मतलब आपका जो पूरा का पूरा पूर्वी बेल्ट है, पूरा का पूरा जो पूर्वी क्षेत्र है, या हम लोग कह सकते हैं दक्षिण पूर्व, है ना, जो आपके पास दक्षिण पूर्व वाला जो क्षेत्र है, साउथ ईस्ट वाला हमारा जो पोर्शन है, इस साउथ ईस्ट वाले पोर्शन में आपको देखने को मिलती है हमारी बैगा जनजाति। यह मूल रूप से दक्षिण भारतीय जनजाति है। यह ओरिजिन में आपके पास कहाँ से है सर? सदर्न इंडिया से इसका ओरिजिन माना जाता है, याद रखिएगा। इसको आदिम जाति भी कहा जाता है। आदिम मतलब जो इंसानों का जो शिकार है, इंसानों का भी शिकार करके आपके पास खा जाते हैं। तो बैगा अभी भी आपके पास आदिम है। ये कच्चा मांस खा जाते हैं, जानवरों का शिकार करके इनको सीधा का सीधा खा सकते हैं, ये आदिम है। आदिम मतलब आदिम मतलब आप अब जब भी हम लोग बात करते हैं बहुत प्रिमिटिव आपके पास है, बहुत ज़्यादा पीछे आपको ये देखने को मिलते हैं। तो ऐसी कौन सी जनजाति है जिसका मूल निवास स्थान दक्षिण भारत है, जिसकी उत्पत्ति दक्षिण भारत में हुई है? आप बताएंगे बैगा है। आदिम जाति कहा जाता है और ऑस्ट्रिक समूह के आपके पास ये लोग हैं। भौगोलिक वितरण दक्षिण पूर्वी मध्य प्रदेश, साउथ ईस्ट एमपी, यहाँ के बालाघाट, शहडोल आदि जिले, बालाघाट, शहडोल, बालाघाट से लेकर शहडोल तक इनकी संख्या आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। मंडला जिले के 80 से ज़्यादा गांव हैं जिन्हें बैगा चक कहा जाता है। जो मंडला जिले के गांव हैं बैगा चक, यहाँ यहाँ आपको बैगा जनजाति का संकेंद्रण देखने को मिलेगा। आपसे कोई पूछेगा कि बैगा जनजाति का संकेंद्रण या बैगा जनजाति कहाँ पर आपके पास केंद्रीकृत है, आप बताते हैं बैगा चक। और बैगा चक सर कहाँ पर है? यह मंडला जिले में देखने को मिलता है। यहीं से इनको दिशा निर्देश दिए जाते हैं, यहीं से इनको गाइड किया जाता है कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। तो बैगा चक कहाँ पाए जाते हैं सर? मंडला जिले में पाए जाते हैं। ये कहाँ केंद्रित हैं? मंडला जिले में है। दक्षिण और पूर्वी क्षेत्र में इनकी अधिकता आपको देखने को मिलती है। बैगा चक का संबंध किससे है सर? आप बताएंगे बैगा जनजाति से। बैगा कैसी है सर? स्पेशल बैकवर्ड ट्राइब के अंतर्गत आप आती है, खत्म होने की कगार पर है। बिझाबर है ना, ये बहुत पूछा जाता है। बिझाबर, नरोतिया और भरोतिया, ये बिझाबर, नरोतिया, भरोतिया इनकी उपजाति है। नाहर, रायमैना और कठमैना याद करना है। देखो नरोतिया, भरोतिया, बिझाबर, नरोतिया, भरोतिया, बिझाबर, नरोतिया, भरोतिया, बिझाबर किसकी है सर? ये बैगा की है। इसी के साथ में नाहर, रायमैना और कठमैना, नाहर, रायमैना, कठमैना बैगा की उपजाति है। तो कैसे याद रखोगे सर? आप लिखिए यहाँ पर नरोतिया है ना, नरोतिया, नरोतिया के साथ में भरोतिया, तो नरोतिया भरोतिया सबको याद हो जाते हैं। नाहर आपको याद हो जाते हैं, नाहर। इसी के साथ में कठमैना आपको यहाँ पर याद हो जाते हैं। तो तीन चार नाम भी याद रख लोगे, नरोतिया, भरोतिया, नाहर, कठमैना और रायमैना, है ना, कठमैना और रायमैना, ये इनकी उपजाति हैं, ये इनकी सब ट्राइब हैं। क्या है आपको पता चल गया है, कहाँ की रहने वाली है बेसिकली आपको पता चल गया है, किन जिलों में फेमस है ये भी आपको पता चल गया है। ये बेसिकली पितृसत्तात्मक परिवार है। स्त्रियों की सामाजिक स्थिति पुरुषों के बाद आती है, ये सबको पता है। ज्वाइंट फैमिली आपको पास देखने को मिलती है। पंचायत व्यवस्था प्रचलित है, है ना, पंचायत सिस्टम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। जैसे आज आपके गांव में पंचायत है, यहाँ हमेशा आपके पास पंचायत चलती है, सारे के सारे फैसले आपके पास कौन लेता है? पंचायत ही लेती है। कृषि, कृषि कौन सी करते हैं सर? बेबार, पेंडू या झूम कृषि, ये बेसिकली आपके पास शिफ्टिंग कल्टीवेचर है। ये सब आपके पास क्या है सर? ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन का उदाहरण है। ये स्थानांतरित कृषि का आपके पास उदाहरण है। स्थानांतरित कृषि आप किसको कहते हैं? बेबार किससे संबंधित है? बैगा से। पेंडू किससे संबंधित है? आप बताएंगे बैगा से, ठीक है। किससे आपके पास सर ये ये बैगा से हैं, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए देखो यार, आ, पढ़ने पे ज़्यादा फोकस दीजिए। मैं इतनी देर से देख रहा हूँ आप लोग आपस में बातें करने ज़्यादा लगे हुए हैं। यहाँ लगातार अगर आपके लिए कोई मेहनत कर रहा है तो आपके दो ही दायित्व बनते हैं। एक तो इसको शेयर किया जाए दबा के, जितने बच्चों तक पहुंचा सकते हैं, और दूसरा शांति से हर एक चीज़ को नोट किया जाए। जब तक आप कमेंट करते हैं इतने में आप अपने नोट्स बना सकते हैं। तो प्लीज़ आपस की बातें किए बिना आप इसको शेयर कर दीजिए, सब तक पहुंचा दीजिए, जिससे सारे बच्चों का यहाँ पर भला हो जाए। सीखिए, अगर सीखने को मिलता है तो बाद में आपके कमेंट आप यहाँ पे करके बता सकते हैं। जैसे मान लीजिए अभी 100, ठीक है, एक सौ वन फोर्टी वन के आस, वन फोर्टी फाइव के आसपास आपके पास बच्चे लाइव हैं, ठीक है, तो 145 कमेंट कल तक आ जाने चाहिए। जैसे ही लेक्चर एंड होता है तब तो पता चलेगा कि आप लोग डेडिकेटेड हैं। अभी क्लास चल रही है, जल्दी से 500 है ना, ठीक है, <coughs> 500 लाइक इसको कर दीजिए। 200-300 लाइव यहाँ पर होने चाहिए थे बट नहीं है, कोई बात नहीं। तो देखो बेवार किस कृषि किससे संबंधित है सर? आप बताएंगे ये हमारे बैगा से संबंधित है। पोंडू कृषि, झूम कृषि, सर ये होते क्या है? ये शिफ्टिंग कल्टीवेचर है। करते क्या है? जैसे जो फॉरेस्ट होता है ये क्या करते हैं, ये फॉरेस्ट को जला देते हैं, जंगल को जला देते हैं और जलाने के बाद उसको खेत में कन्वर्ट करते हैं, खेत में यहाँ खेती करते हैं। जब इसका उपजाऊपन खत्म हो जाता है, जब इसका उपजाऊपन खत्म हो जाता है, ये कम पैदा बार यहाँ पर होने लगती है, ये क्या कर देते हैं, जगह चेंज कर देते हैं। तो बेबार, पोंडू या झूम आपके पास शिफ्टी शिफ्टिंग कल्टीवेचर है। बोडा प्रथा, खेतों में बैलों का प्रयोग दूसरे व्यक्तियों से लेकर करते हैं, उन्हें उपज का आधा भाग देना होता है। अब आप समझ जाइए इनकी स्थिति क्या होगी, ये कितने गरीब आपके पास होंगे, कितने गरीब आपके पास होंगे। तो एक सवाल पूछा जाता है, जैसे जो बोडा प्रथा है, ये बोडा प्रथा किसमें चलती है सर? ये बैगा जनजाति में आपको देखने को मिलती है, बैगा ट्राइब में। होता क्या है सर ये बोडा प्रथा, ये बैल उधार लेते हैं, ये बैल उधार लेते हैं खेती करने के लिए, और जो फसल निकलती है उस फसल का आधा भाग उस व्यक्ति को दे देते हैं जिससे इन्होंने बैल लिए हैं। हमने एक प्रथा और पढ़ा था, सेडोली प्रथा। सेडोली प्रथा किस जनजाति में देखने को मिलती है? आप इसका कमेंट करके आंसर जरूर बताइएगा। सेडोली प्रथा जिसमें जब किसी की डेथ हो जाती है, डेथ हो जाती है तो उसकी जो समाधि होती है उस पर जाके खंबा गाड़ देते हैं, उस पर एक डंडा गाड़ देते हैं, वो सेडोली प्रथा कहलाता है। ये आपके पास बोडा प्रथा है। बोडा प्रथा बैगा में देखने को मिलेगी, बैल उधार लेने की प्रथा को यहाँ पर कहते हैं। ये कला प्रिय जनजाति है, कला प्रिय जनजाति का मतलब आपके पास क्या होता है, ये पेंटिंग वगैरह आपके पास ज़्यादा करते हैं, ये पेंटिंग और आर्टिस्ट आपको यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिलेंगे। कुछ विवाह होते हैं, मंगनी विवाह आप सबको पता है, चढ़ विवाह, उठावा विवाह, चोर विवाह, लमसेना विवाह और उधारिया विवाह। मैं सारे विवाह के टाइप को आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं, तो आप लोग समझ ही सकते हैं। मगनी विवाह मतलब आपके पास वही होता है जो हम लोग सामान्यतः शादी करते हैं वही। चढ़ विवाह आपको पता है कि चढ़ विवाह बारात लेके जाते हैं। उठावा विवाह मतलब जो डोली है उस डोली में बैठकर जो लड़की आपको आ जाती है। चोर विवाह मतलब चोरी से शादी करना। और लमसेना विवाह का कारण मैंने आपको बता दिया था कि लड़के को लड़के को क्या करना पड़ता है, यहाँ पर घर जमाई बन के आपके पास रहना पड़ता है, घर जमाई बन के आपके पास रहना पड़ता है, याद रखिए। प्रमुख नृत्य क्या है सर? कर्मा, सैला, परदोहनी और फाग। आपसे पूछा जाएगा कि कर्मा किसका है, आप बताएंगे बैगा का। सैला किसका है, आप बताएंगे बैगा का। परधोनी किसका है, बैगा का। कर्मा, सैला, परधोनी और फाग, कर्मा, सैला, परधोनी, खाग इनके प्रमुख नृत्य हैं और ये भी गुदना प्रिय जनजाति है, याद रखिए। इनके प्रमुख देवता हैं जैसे ठाकुर देव। ठाकुर देव गांव की रक्षा करने वाले देवता हैं ठाकुर देव। बूढ़ा देव पीढ़ियों की रक्षा करने वाले देव हैं और दूल्हा देव बीमारियों से रक्षा करने वाले देव हैं। बूढ़ा देव इनके प्रमुख हैं, इनके इंपोर्टेंट हैं, इंपोर्टेंट और सबसे बड़े हैं, सबसे बड़े हैं। बेसिकली आपने देखा होगा कि ये साल के वृक्ष पर रहते हैं, जो साल का वृक्ष है इस पे आपके पास निवासरत रहते हैं और साल का वृक्ष इनके लिए बड़ा प्रिय होता है, साल का वृक्ष इनके लिए काफी प्रिय होता है, याद रखिएगा। तो विवाहों के नाम लगभग एक जैसे हैं, विवाहों के नाम लगभग एक जैसे हैं। आप सारी जनजातियों के जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप हो मैरिजेस के, आप उनको एक बार लिख लीजिएगा एक जगह, ताकि याद करने में तकलीफ नहीं होगी। अदरवाइज हर एक जनजाति में एक कॉमन प्रकार आपको देखने को मिलेगा मैरिजेस का। लोक नृत्य क्या है सर? कर्मा सैला। कर्मा सैला बैगा से संबंधित है, कर्मा सैला कोई दिक्कत नहीं है। परधोनी और फाग, परधोनी और फाग ये भी बैगा से संबंधित है। प्रमुख देवता ठाकुर देव। ठाकुर देव ये गांव के देवता हैं, गांव मतलब गांव की रक्षा करने वाले, जो विलेज होता है इस विलेज की सुरक्षा करने वाले। बूढ़ा देव इनके आ, कह सकते हैं कि पीढ़ियों वाले, मतलब सबसे इंपॉर्टेंट देवता हैं। और दूल्हा देव ये बीमारियों से रक्षा करते हैं, ये बीमारियों से रक्षा करते हैं, याद रखिएगा। मृतकों को दफनाया जाता है, समझना, मृतकों को दफनाया जाता है, किंतु बुजुर्ग बुजुर्ग व्यक्तियों को सम्मान स्वरूप दाह संस्कार किया जाता है। अब समझो, जैसे किसी की असमय डेथ हो जाती है, मतलब जैसे एक एवरेज एज की हम लोग बात करते हैं, मान लीजिए एवरेज एज आपके पास साठ साल है, इससे पहले अगर डेथ होती है तो ये दफना देते हैं। दफनाना मतलब कब्र बनाना। और जो बुजुर्ग होते हैं, जो बहुत बुजुर्ग होते हैं, सीनियर हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा जी लेते हैं, उनको जलाते हैं। तो पूछा जाता है ऐसी कौन सी जनजाति है, ऐसी कौन सी जनजाति है जहां मृतकों को दफनाया जाता है? आपके पास बैगा जनजाति है।
क्या बैगा जनजाति में सभी को दफनाते हैं? नहीं सर, जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं इनको हम लोग क्या कर देते हैं, दाह संस्कार किया जाता है, इनको यहाँ पर जलाया जाता है। बूढ़ा देव किसके हैं सर? इंपोर्टेंट देवता है। ठाकुर देव गांव के देवता हैं और दूल्हा देव बीमारियों से रक्षा करते हैं। चलिए, द बैगा पुस्तक के लेखक बैरियर एल्विन है। द बैगा पुस्तक के लेखक बैरियर एल्विन है। सुअर पूजक हैं, ये सुअर की पूजा करते हैं। तो पूछा जाता है जो सुअर है, है ना, ये किसके लिए महत्वपूर्ण है? बैगाओं के लिए। बारह वर्ष में एक बार बैगा जन सुअर बलि समारोह का आयोजन करते हैं। तो पूछा जाएगा कि बैगा जो अपना त्योहार मनाते हैं, एक ऐसा त्योहार जिसमें अपने प्रिय पशु सुअर की ये बलि देते हैं, ये कितने वर्ष में मनाया जाता है? आप बताएंगे बारह वर्ष में। कब मनाते हैं सर ये? ये बारह वर्ष में मनाते हैं, याद रखिएगा। ठीक है भैया। तो बैगा जनजाति के बारे में लगभग लगभग सारी बातें मैंने आपके यहाँ पर बता दी हैं कि बैगा कहाँ से आए हैं, कहाँ से इनकी उत्पत्ति हुई है, प्रमुख देवता कौन है, द बैगा नामक पुस्तक किसने लिखी है, किसको पूछते हैं, है ना, बडोली प्रथा आपके पास क्या है। यही सवाल है, यही सवाल है, किस क्षेत्र में आपके पास ये पाई जाती है, किस क्षेत्र में आपके पास ये पाई जाती है, याद रखिएगा। ठीक है, अ, बच्चा पार्टी जरा शेयर कर दीजिए, सारे बच्चों तक पहुंचा दीजिए। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? अरे आप लोग तो भागने लगे हो यार, भाई मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है और आप लोग भाग रहे हैं, कैसे काम चलेगा? पाँच सौ लाइक का मिनिमम टारगेट आपके पास है ना। अभी जाना नहीं है किसी को, अभी जाना नहीं है, इसको शेयर कर दीजिए। सारे के सारे बच्चे कम से कम दो सौ लाइव तो ले आइए जाने से पहले, ठीक है, जाने से पहले दो सौ लाइव तो लेके आ जाइए। मैं जैसे जैसे बोल रहा हूँ हेलो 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 भैया, कितनी देर और, बस ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटे। सर प्लीज़ इंग्लिश में भी लेक्चर्स लीजिए आप। शिवांगी बेटा देखो जितना पॉसिबल होता है ना वो सारा का सारा ट्रांसलेट कर देते हैं। अब थोड़ा सा आपको मैनेज करना पड़ेगा, ये कंटेंट आपको इंग्लिश में मिल जाएगा, पीडीएफ मिल जाएगा। मैं मोस्टली पीडीएफ पढ़ाता नहीं हूँ, मैं बोर्ड से पढ़ाता हूँ। वो तो पीडीएफ क्या है, जनजाति में इतने सारे फैक्ट हैं इसलिए पहली बार पढ़ाना पड़ रहा है, ठीक है, परेशान मत होइए। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, हो जाएंगे पाँच सौ। अरे वो कौन सी बड़ी बात है, ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। तो अब देखो बैरियर एल्विन ने द बैगा पुस्तक किसने लिखी है सर? ये लिखिए, द बैगा पुस्तक के लेखक बैरियर एल्विन है। ये स्वर का त्योहार भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए, तो अगर हम लोग बैगाओं को एक बार समराइज करते हैं, बैगा को हम लोग यहाँ पर समराइज करते हैं, तो आप ऐसे देखते हैं, ये एक दक्षिण भारत की आपके पास जनजाति है। कहाँ के सर ये? मूलतः दक्षिण भारत की आपके पास है। यह भी आपके पास जो ऑस्ट्रिक परिवार है, इस ऑस्ट्रिक परिवार से आपके पास संबंधित है, ठीक है। बैगा यह पिछड़ी जनजाति है, यह पिछड़ी जनजाति है, बहुत ज़्यादा बैकवर्ड है, इसलिए सरकार ने इनको यहाँ पर संरक्षण दिया है।
सुअर की पूजा करते हैं। किसकी पूजा करते हैं सर? ये सुअर की आपके पास पूजा करते हैं। बडौली प्रथा देखने को मिलती है, बैल उधार लेकर आते हैं, बडौली प्रथा। पोंडू या बेबार कृषि आपके पास करते हैं। सैला की हम लोग बात करते हैं, सैला और कर्मा, सैला, कर्मा और फाग, ये नृत्य यहाँ पर करते हैं। तो इस तरीके की चीजें आप लोग थोड़ा सा देख लीजिएगा। अब हम लोग बात करते हैं भारिया। देखो भारिया जनजाति है ना, भारिया जनजाति का निवास स्थान है आपके पास पातालकोट। ये ज़्यादा जो फेमस है ना भारिया ट्राइब, ये पातालकोट के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। पातालकोट, सॉरी, जो पातालकोट आपके पास एरिया है। संगीता वर्मा आपको कुछ ज़्यादा ही, सॉरी अभिषेक को बहुत ज़्यादा हंसी आ रही है ना, पीडीएफ से ही पढ़ाई करिए। पीडीएफ, पीडीएफ से क्या समझ में आता है मुझे आज तक समझ में नहीं आया। जनजाति वाला आपके पास लेक्चर है, इसलिए आप लोगों को पीडीएफ देखने को मिल रहा है, अदरवाइज हम बोर्ड वाले टीचर हैं भाई। चलिए, ये पातालकोट है ना बेटा, ये पातालकोट की आपके पास मूल निवासी है। इनका जो जन्म स्थान माना जाता है ये पातालकोट माना जाता है। पातालकोट सर कहाँ पड़ता है? यह पड़ता है छिंदवाड़ा जिले में। जो छिंदवाड़ा आपके पास डिस्ट्रिक्ट है, इस छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में यहाँ आपको पातालकोट देखने को मिलेगा। यही इनका मूल निवास स्थान है। अच्छा, एक बात याद रखिएगा, जो जबलपुर है यहाँ इनकी पॉपुलेशन ज़्यादा है। आपसे कोई पूछेगा कि जो भारिया जनजाति है इनकी जो पॉपुलेशन है ये मैक्सिमम पॉपुलेशन कहाँ पर है, आप बताएंगे इनकी जो मैक्सिमम पॉपुलेशन है वह जबलपुर में है। लेकिन ये कहाँ पर सेंट्रलाइज है, कहाँ पर आपके पास ये केंद्रीकृत है, आप बताते हैं ये है पातालकोट। पातालकोट तो देखो बेटा वैसे भी आपके पास फेमस है, पातालकोट भारिया जनजाति के लिए फेमस है। और पातालकोट एक धनुषाकार आपके पास जगह है, धनुषाकार आपके पास जगह है और यहीं पर ये निवास करते हैं बहुत गहराई में, ये ऊपर नहीं आते हैं, आजकल आने लगे हैं। सवाल पे ध्यान दीजिए, इनकी जो पॉपुलेशन है, इनकी जो संख्या है, ये संख्या जबलपुर में अधिक है, लेकिन ये संकेंद्रित कहाँ पर है सर? छिंदवाड़ा में। ठीक है, चलिए, ये भी गोंड जनजाति की एक शाखा है। स्वभाव से मेहनती होते हैं, बहुत हार्ड वर्किंग होते हैं, सहिष्णु होते हैं और संकोची होते हैं। बाहरिया शब्द का अर्थ होता है बाहर ढोने वाला, बाहर ढोने वाला। ये लोग बाहर ढोने का काम करते थे। द्रविड़ियन अर्थात कोलेरियन परिवार से हैं। किस परिवार से संबंधित है सर आप बताएंगे? ये द्रविड़ फैमिली का हिस्सा है और द्रविड़ फैमिली का मतलब क्या है, जो कोलेरियन आपके पास समूह है इससे संबंधित है। पातालकोट इंपोर्टेंट है, छिंदवाड़ा, सिवनी, मंडला, जबलपुर में आपको देखने को मिल जाते हैं।
देखो ये भी पितृसत्तात्मक और रूढ़िवादी समाज में है। इनमें भी आपको समगोत्री विवाह देखने को नहीं मिलेगा, यहाँ भी समगोत्री विवाह नहीं होता है। मुखिया को पटेल कहते हैं, मुखिया जो होता है ना इसको पटेल कहते हैं। तो पटेल शब्द सामान्यतः जो भारिया है, इस भारिया जनजाति के जो मुखिया होते हैं, इस मुखिया के लिए प्रयोग किया जाता था पटेल, ठीक है। भूमिका पाडियार और कोटवार, ये इनके महत्वपूर्ण भूमिका में ये दो लोग आपको देखने को मिलते हैं, पाडियार और कोटवार। जड़ी बूटियों का संग्रह करते हैं, अस्थायी खेती करते हैं दाहिया, वर्तमान में स्थायी खेती करने लगे हैं और बांस की सामग्री बनाते हैं। इनको जंगलियों का भी जंगली कहा जाता है। ये आधुनिक सभ्यता से पूरी तरह अपरिचित हैं। ये 70 मीटर आपके पास गहरी खाई है और कहाँ पाई जाती है सर? पातालकोट। पातालकोट आपको छिंदवाड़ा में देखने को मिल जाता है। पातालकोट आपको कहाँ देखने को मिलेगा? छिंदवाड़ा में देखने को मिल जाता है, ठीक है भाई। चलिए, I hope Bharia के बारे में आपको पता चल गया होगा सारी बातें कि भारिया आपके पास क्या है। इनमें भी देखो मंगनी विवाह चल रहा है, लमसेना, राजीबाजी, विधवा विवाह देखने को मिल रहा है, सेम है, कॉमन है। बढ़म, सैलम, सैला, कर्मा, तो बढ़म अकेला याद रखना है। देखिए जो गोंडों की शाखा है, जो गोंड जनजाति है, इस गोंड की बहुत सारी शाखा आपको देखने को मिलती है। इन गोंड की शाखाओं में सारे के सारे डांस आपको एक जैसे देखने को मिलेंगे, चाहे भले वो सैला हो, कर्मा हो। अब बढ़म सिर्फ भारिया में देखने को मिलेगा। बिदरी पर्व मनाते हैं, नवा खानी मनाते हैं, जतारा, दिवाली और होली ये आपके पास कॉमन है। गोठ लीला है ना, गोठ लीला की हम लोग बात करते हैं, रामनवमी, पांडव कथा, लांगुरिया फाग, रसिया। तो देखो कला संस्कृति को याद करना आसान नहीं है, आप इसको धीरे धीरे पढ़ते रहेंगे, धीरे धीरे पढ़ते रहेंगे। तो ये देख लीजिए बस कि जतारा त्योहार किसमें मनाया जाता है। जतारा मनाया जाता है हमारी जो भारिया है इसमें। बढ़म नृत्य किससे संबंधित है? तो बढ़म नृत्य आपके पास भारिया से संबंधित है। बिदरी पर्व किसमें मनाया जाता है सर? बिदरी पर्व मनाया जाता है भारिया जनजाति में। गोठ लीला और लांगुरिया, गोठ लीला और लांगुरिया कहाँ पर फेमस है सर? ये भारिया में है, याद रखिए, ठीक है भाई। तो बढ़म नृत्य याद करना है, बिदरी और जतारा पर्व याद करना है, गोठ लीला और लांगुरिया आपको लोक कथाएं याद करनी है भारिया जनजाति संबंधित। हिंदुओं से प्रभावित है, वही बूढ़ा देव, दूल्हा देव, नागदेव आ गए। जादू भूत प्रेत पर अधिक विश्वास करते हैं, जादू टोना और भूत प्रेत पर। भारिया महासम्मेलन 2018 छिंदवाड़ा में हुआ है, पातालकोट में। अपने काम के प्रति बहुत ईमानदार है, भोले भाले होते हैं, याद रखिएगा। तो भारिया जनजाति से देखो सवाल क्या बनेंगे सर, इनसे वही सवाल बनता है, कहाँ पाए जाते हैं? पातालकोट। पातालकोट कहाँ है सर? छिंदवाड़ा में।
ये यहाँ पर केंद्रीकृत है, यहाँ इनका मूल स्थान है, लेकिन इनकी पॉपुलेशन कहाँ ज़्यादा देखने को मिलती है? इनकी पॉपुलेशन जो जबलपुर है, इस जबलपुर में आपको ज़्यादा देखने को मिलती है, ठीक है, जबलपुर में आपको ज़्यादा देखने को मिलती है, याद रखिएगा, ठीक है। ये जबलपुर में इनकी संख्या आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। बाहरिया महासम्मेलन 2018 में छिंदवाड़ा के पातालकोट में आपके पास संपन्न हुआ था। तो बाहरिया का मतलब क्या होता है सर? इसका मतलब होता है बाहर ढोने वाला, बाहर ढोने वाला। ये कहाँ से मूल है आप बताते हैं? ये मूल आपके पास है पातालकोट, जो पातालकोट है यहां से ये मूल है। इनकी पॉपुलेशन ज्यादा कहां पर पाई जाती है आप बताएंगे? पॉपुलेशन ज्यादा पाई जाती है जबलपुर में, इनकी पॉपुलेशन ज्यादा पाई जाती है जबलपुर में, ठीक है। ये किसकी शाखा है? ये गोंड जो है इनकी शाखा है। बढ़म नृत्य इसमें होता है, बढ़म की हम लोग बात करते हैं। बिदरी पर्व ये मनाते हैं, गोठ ये मनाते हैं, है ना। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको याद रखना है। और बाहरिया महासम्मेलन 2018 का जो छिंदवाड़ा है, इस छिंदवाड़ा के पातालकोट में आपके पास संपन्न हुआ है। अब हम लोग बात करते हैं सहरिया। सहरिया, सहरिया ये सबसे अति पिछड़ी है। अगर आपसे कोई पूछता है ना कि बैगा, सहरिया और बाहरिया में बहुत ज्यादा पिछड़े कौन है सर, वो सहरिया है। देखिए सहरिया का मतलब आपके पास होता है ये शेर के संग रहने वाले, है ना, शेर के संग रहने वाले, इसका बेसिकली मतलब आपके पास यही होता है सहरिया जनजाति का। या आप लोग कह सकते हैं कि शहर में रहने वाले लोग, है ना, पहले शहर में रहने वाले लोग इनका मतलब निकाला जाता था, लेकिन शेर के संग रहने वाले लोग। ये जो एरिया है, ये जो बेल्ट है, रायसेन, विदिशा, गुना, शिवपुरी, इस एरिया में ये संकेंद्रित है। इस एरिया में आपके पास ये संकेंद्रित है। सिर्फ नॉर्थ एमपी में आपको ज्यादा देखने को मिलता है। ये अत्यंत पिछड़ी जनजाति है, अत्यंत पिछड़ी। इसको आप जनजातियों की भी जनजाति कह सकते हैं। तो जनजातियों की जनजाति आप इसी को कह सकते हैं, मतलब इनमें ये सबसे ज्यादा पीछे हैं। सहरिया का अर्थ क्या है सर? शेर के साथ रहने वाले लोग, और कोलेरियन परिवार की आपके पास ये जाति है, कोलेरियन परिवार की आपके पास ये जाति है। पहली चीज तो कहाँ पाई जाएंगी सर? उत्तरी एमपी में पाई जाती हैं। कहाँ पाई जाएंगी सर? ये उत्तरी एमपी में आपके पास पाई जाती हैं, याद रखिएगा, ठीक है। उत्तरी एमपी में आपके पास यहाँ पर पाई जाती है। अत्यंत पिछड़ी है। सहरिया का मीनिंग क्या है सर? शेर के साथ रहने वाला जो समूह है, आप इसको यहाँ पर सहरिया कहते हैं। किस भाषा परिवार से संबंधित है? तो कोलेरियन भाषा परिवार से संबंधित है। भौगोलिक वितरण कहाँ है? उत्तर पश्चिमी क्षेत्र, ये पूरा का पूरा देखिए पश्चिमी, उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में नदन और ये वाला जो बेल्ट है आप इसको कह सकते हैं, तो उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में रहती है। गुना, शिवपुरी, ग्वालियर, यहाँ इनका संकेंद्रण है। यहाँ सबसे ज्यादा पाए जाते हैं। विदिशा, रायसेन, बुंदेलखंड में भी इनकी कुछ संख्या देखने को मिल जाती है। तो इसका मीनिंग याद रखिएगा, शेर के संग में रहने वाले जनजातियों का जनजाति इनको कह देते हैं। ये बहुत पिछड़ी है, बहुत ही ज्यादा पीछे है बेटा। ये कोलेरियन परिवार की शाखा है, कोलेरियन परिवार के पास ये शाखा है। पितृसत्तात्मक समाज होता है, फैमिली फादर के ऊपर ही डिपेंड रहेगी। परिवार का जो मुखिया है ये पटेल कहलाता है, परिवार का मुखिया पटेल कहलाता है। परिवार की इकाई कुटुंब कहलाती है, कुटुंब कहलाती है और निवास स्थान सहराना कहलाता है। देखिए आपसे पूछा जाएगा कि जो सहरिया है, इन सहरिया में परिवार की सबसे छोटी इकाई क्या है? कुटुंब। कुटुंब मतलब हम लोगों के घर परिवार के लोग। एक मिनट रुकना, पानी देखें जरा। ठीक है, चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखिए फालतू की बातों पर प्लीज आप लोग बहस ना करें, आपस में ना लड़ें, जाति धर्म इसके नाम पर अपना काम पढ़ना है। सवाल क्या बनेगा सर? सवाल बनेगा सहरिया के जो परिवार का मुखिया होता है पटेल कहलाता है। कुटुंब इकाई किससे संबंधित है? सहरिया जनजाति से। और सहराना किसका निवास स्थान है? सहराना निवास स्थान आपके पास है सहरिया का। ठीक है, आप बताइए फालिया क्या है? सारे के सारे बच्चे बताइए फालिया क्या है। अगर आपने क्लास को बहुत अच्छे से देखा है तो फालिया का संबंध किससे है? फालिया का संबंध किससे है बताइए जरा। ठीक है, फालिया का संबंध किससे है? सारे के सारे बच्चे बताए जरा एक बार। हमने फालिया आपको पढ़ाया हुआ है, फालिया का संबंध किससे है बताएं। कृषि, वन उपज संग्रह व मजदूरी द्वारा जीवन जीते हैं। जड़ी बूटियों की पहचान करने में निपुण होते हैं। परंपरागत रूप से शिल्प कार्य और शिकार करना इनका काम है। तो परिवार बेटा पितृसत्तात्मक है, पटेल मुखिया है, ये बातें आप लोग थोड़ी सी देख लीजिएगा। लहंगी नृत्य सहरिया करते हैं और दुलदुल घोड़ी नृत्य भी सहरिया के द्वारा किया जाता है। लहंगी, लहंगी किसमें संबंधित है सर? सहरिया में। दुलदुल घोड़ी किसमें संबंधित है? सहरिया में। लोकगीत गाते हैं, पहेलियां, लोक संगीत प्रमुख आपको देखने को मिलेंगे। 2017 में सहरिया विकास सम्मेलन अशोकनगर जिले में संपन्न हुआ था। माधव राष्ट्रीय उद्यान के आसपास यह जनजाति पाई जाती है। सर्वाधिक कुपोषित जनजाति आपके पास यही है, सर्वाधिक कुपोषित जनजाति आपके पास यही है। और सहरिया, सहरिया जनजाति संग्रहालय श्योपुर में है। हमारी जो जनजाति है, इन जनजातियों में सबसे ज्यादा कुपोषित आपके पास यही है, क्योंकि सबसे ज्यादा जो शराब है, इस शराब की लत इसी जनजाति को लगी हुई है।
बहुत छोटी हाइट पाई जाती है, कम हाइट के पाए जाएंगे, दुबले पतले होते हैं, बहुत दुबले पतले होते हैं ये लोग। शराब का सेवन बहुत ज़्यादा अधिक करते हैं, इसके कारण सामाजिक और आर्थिक तौर पर भी बहुत ज़्यादा पिछड़े हैं, बहुत ज़्यादा पीछे आपको ये दिखाई देते हैं। तो प्लीज़ कुछ बातों को आप बेहतर तरीके से, है ना, कुछ बहुत बेहतर तरीके से आप इनको पढ़ें, क्योंकि सवाल आपके पेपर में आते हैं, सवाल हमारे क्वेश्चन पेपर में यहाँ से बनते रहते हैं, आप इस बात पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है भाई। तो देखो हमने यहाँ पर क्या देखा, बाहरिया सम्मेलन। तो हमने बाहरिया सम्मेलन की आपसे बात की, ये 2018 में हुआ है सर, कहाँ पर? ये हुआ है छिंदवाड़ा में। हमने यहाँ पर बात की आप लोगों से सहरिया सम्मेलन, सहरिया सम्मेलन 2017 में हुआ है सर, कहाँ पर? अशोकनगर में, अशोकनगर में, याद रखिएगा। ऐसे क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं। आपका आदिवासी संग्रहालय, सॉरी आपका जो जनजाति संग्रहालय है, ये जनजाति संग्रहालय सर कहाँ पर है? ये भोपाल में है, भोपाल में है। लेकिन आपसे कोई पूछेगा कि सहरिया, सहरिया जो जनजाति है इसका संग्रहालय कहाँ पर है? आप बताएंगे श्योपुर में है। देखिए इसी तरीके के सवाल बनते हैं प्रीलिम्स में, ऐसे ही सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं, आप इस पर थोड़ा सा फोकस करिएगा। चलो, ये प्रमुख जनजातियां जो हैं, इंपॉर्टेंट जनजातियां हमने आपको बता दी हैं। अब हम लोग देखते हैं कि हमारी जनजातियों की क्या प्रमुख समस्याएं हैं, कौन-कौन सी समस्याओं से आपके पास ये जूझ रही हैं। देखो भाई, देखो परंपरागत खेती करना, ये ट्रेडिशनल खेती करते हैं अभी भी, बंधक मजदूर बन के रहते हैं, बेरोजगारी, अनएम्प्लॉयमेंट, ये ट्रेडिशनल मेथड को अपनाते हैं। इनकी मेन प्रॉब्लम क्या है, ये ट्रेडिशनल मेथड को अपनाते हैं, आज भी हल बैल को यूज करते हैं। ये आपके पास बंधक मजदूर होते हैं, है ना। ये बंधक मजदूर जैसे ये लगभग स्लेव्स की तरह आपके पास रहते हैं, जैसे गुलाम रहते थे ना, ये उस तरीके से रहते हैं। ये बेरोजगारी बहुत ज़्यादा पाई जाती है, अनएम्प्लॉयमेंट, भूमि की उर्वरता में कमी। ये क्या करते हैं, पेंडू या बेबार कृषि करते हैं, पेंडू या बेबार कृषि करते हैं। पेंडू और बेबार कृषि की जब भी हम लोग आपसे यहाँ पर बात करते हैं, पेंडू और बेबार कृषि की जब भी हम लोग आपसे यहाँ पर बात करते हैं, इसमें क्या होता है, भूमि की उर्वरता कम हो जाती है, सिंचाई के ज्ञान का अभाव है, ऋण से बहुत ज्यादा ग्रस्त है। ये सारी की सारी जनजातियां, पशुओं की गुणवत्ता ना होना, कैसे ही पशुओं को लेकर घूमते हैं, नशे की लत है, वन उपज का सही मूल्य नहीं मिलना, ये वन उपज करते हैं, किसी को भी बेच देते हैं, सिर्फ इनको जो शराब है वो मिल जाए, काम खत्म। भूमि के स्वामी आपके पास नहीं होते हैं, प्राकृतिक आपदाएं और अशिक्षा। आपसे कोई पूछेगा कि जो हमारी जनजाति हैं, इन जनजाति की, है ना, इन जनजातियों की प्रमुख समस्याएं कौन-कौन सी हैं, आप हमको बता दीजिए, आप बता देंगे ये प्रमुख समस्याएं आपको देखने को मिलती हैं। ठीक है भाई, ये कुछ और समस्याएं आपको देखने को मिल रही हैं।
देखिए, वनों के बीच जनजातियों की छोटी छोटी बस्तियां गांव पाए जाते हैं। अधिकतर खेत ढलवा अथवा ऊंची नीची भूमि पर पाए जाते हैं। क्या होता है सर, क्या होता है भूमि की उर्वरता, उर्वरता का मतलब ये वनों के बीच पाए जाते हैं। तो या तो ये ढलान वाली जगह पर खेत बनाएंगे या पथरीली जगह पर खेत बनाएंगे। ढलान वाली जगह पर भी पानी नहीं रुकता है, पथरीली जगह पर भी पानी नहीं रुकता है, तो कहां से ये क्या करके उसमें खेती का उत्पादन कर सकते हैं, तो उत्पादन आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो सबसे ज्यादा सर कहां पर है? झाबुआ, छिंदवाड़ा, मंडला और बैतूल में ये बहुत ज्यादा समस्या आपको देखने को मिलती है, याद रखिएगा, ठीक है भाई। चलो, ये फिर आपको सिंचाई की आपको देखने को मिलता है। भूस्वामी आपके पास नहीं होते हैं, ये परंपरागत कृषि है, गुणवत्ता नहीं है आपके पास पशुओं में, और ऋणग्रस्तता इनकी बहुत सारी आपके पास है। अब हम लोग बात करते हैं जनजातीय नृत्य। बैगा जनजाति द्वारा, है ना, जो जनजातीय नृत्य की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं। कर्मा जो नृत्य है बेटा किससे संबंधित है? बैगा से। परधोनी किससे है बेटा? बैगा से है। रीना का संबंध किससे है? बैगा से। बिमला का संबंध किससे है? बैगा से। और सजनी दीवानी, सजनी दीवानी, ये क्षेत्र दिए गए हैं। बैगा जनजाति के प्रमुख नृत्य कौन कौन से हैं सर? कर्मा है, परधोनी है, रीना है। कर्मा, परधोनी, रीना, बिमला। कर्मा, परधोनी, रीना, बिमला, ये बैगा जनजाति के नृत्य हैं। ये क्षेत्र आप लोग देख लीजिए, मंडला बालाघाट, मंडला बालाघाट, मंडला बालाघाट, बस सजनी दीवानी मंडला बालाघाट डिंडौरी में आपको देखने को मिल जाता है। कर्मा, परधोनी, कर्मा, परधोनी, रीना, बिमला, कर्मा, परधोनी, रीना, बिमला, ये आपको याद रहेंगे। ये क्या है सर? ये हमारी बैगा जनजाति के नृत्य हैं, जनजातीय नृत्य, ठीक है। कर्मा किसका है सर? बैगा से। परधोनी किससे है? बैगा से। रीना किससे है? बैगा से। बिमला किससे है? बैगा से। और सजनी दीवानी किससे है सर? बैगा से। चलिए, कोरकू जनजाति, एक तो ये चटकोरा नृत्य करते हैं, चटकोरा, और एक ढंडाल करते हैं, ढंडाल। तो चटकोरा बार बार पूछा जाता है सर, चटकोरा का संबंध किससे है? कोरकू जनजाति से। और ढंडाल का संबंध किससे है सर? कोरकू जनजाति से। कोरकू जनजाति का संकेंद्रण बैतूल में देखने को मिलता है, बैतूल में देखने को मिलता है, याद रखिएगा। कोरकू जनजाति का कौन कौन से नृत्य करते हैं सर? ये चटकोरा और ढंडाल नृत्य करते हैं, चटकोरा और ढंडाल। तो चटकोरा ढंडाल, चटकोरा ढंडाल कोरकू जनजाति से संबंधित नृत्य हैं। बाहरिया, एक तो बढ़म करते हैं और सैतम, बढ़म और सैतम ये इनके फेमस है, मैंने आपको पहले ही बताया था। बाहरिया जनजाति छिंदवाड़ा, जबलपुर, छिंदवाड़ा में आपके पास ये सेंट्रलाइज है, यहाँ पर सेंट्रलाइज है, और जबलपुर में इनकी जो पॉपुलेशन है, ये पॉपुलेशन आपको अधिकतम देखने को मिलती है। इनकी जो पॉपुलेशन है ये आपको अधिकतम देखने को मिलेगी कहाँ पर? हमारे जबलपुर में। चटकोरा का संबंध किससे है? चटकोरा का संबंध किससे है? ठीक है, चटकोरा का संबंध किससे है? ठीक है, क्या परेशानी है आप लोगों को, मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा कि ऐसी क्या तकलीफ है, किस समस्या से आप लोग जूझ रहे हैं पढ़ने की बजाय। ठीक है बेटा, गोंड जनजाति या हम लोग बैगा की बात करते हैं, गोंड, बैगा या हम लोग बात करते हैं बंजारा, इनमें आपको सेम नृत्य देखने को मिल जाते हैं। कोरकू में चटकारा, चटकोरा और ढंडाल, और भारिया में भड़म और सैतम आपको देखने को मिल जाता है। अब देखिए ये गोंड में सब कुछ आ जाएगा। कर्मा है, सैला है, गेंडी है और गोंचो है। कर्मा, सैला, गेंडी, गोंचो, बेटा ये फेमस फेमस है, याद रखना। हमने वहां पे सारे पढ़े हैं, हमने वहां पे सारे पढ़े हैं, लेकिन यहां हम लोग पढ़ रहे हैं वो जो पेपर में पूछे गए हैं। गोंड जनजाति का अभी तक कर्मा पूछा जाता है, सैला पूछा जाता है, गेंडी और गोंचो। तो गेंडी और गोंचो गोंड से संबंधित है, कोई बात नहीं। इधर भी आपके पास गोंड, इधर भी गेंडी, इधर भी गोंचो। सैला और कर्मा, देखो सैला और कर्मा आपको इधर भी दिखाई देंगे, है ना। ये कर्मा आपको यहाँ भी दिखाई दे जाएगा बैगा में, और आपके पास जो सैला कर्मा है ये आपको गोंड में भी दिखाई दे जाएगा। तो दोनों जनजाति कभी एक साथ नहीं आएंगी, दोनों जनजाति कभी एक साथ नहीं आएंगी, एक एक जनजाति आपके पास आएगी, याद रखिएगा। ठीक है भाई, ये नृत्य है, ये नृत्य है, लिखते चलिए, ऐसे लिख लीजिए। जो गोंड है, इस गोंड में क्या है सर? कर्मा, कर्मा के बाद कौन सा सर? सैला, सैला के बाद कौन सा? जो गेंडी, और गेंडी के बाद कौन सा सर? गोंचो। ये क्या है? नृत्य है। मुड़िया, मुड़िया जनजाति में आपके पास गौर और पंडवानी, गौर नृत्य है और पांडवानी है। गौर और पांडवानी किसमें है सर? मुड़िया जनजाति में है। सहरिया, रागनी नृत्य करते हैं, लहंगी करते हैं, लहंगी और दुलदुल घोड़ी। देखिए दुलदुल घोड़ी बेहतरीन नृत्य होता है, बेहतरीन नृत्य आपके पास होता है। जब बारात जाती है, जब बारात जाती है तो बारात के समय पर एक घोड़ी बनाई जाती है, एक नकली घोड़ी बनाई जाती है और उसको लड़के के पिताजी को बिठाला जाता है, ससुर जी को बिठाला जाता है, लड़के के पिताजी को, और वो घोड़ी फिर चलती है तो वो गिर जाते हैं। दुलदुल घोड़ी की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है। लहंगी, लहंगी, रागनी और दुलदुल घोड़ी, ये सहरिया जनजाति के नृत्य हैं। ये सहरिया जनजाति के आपके पास डांस यहाँ पर दिखाई देंगे, सहरिया जनजाति के डांस आपको दिखाई दे जाते हैं, ठीक है। चलिए, परधोनी, परधोनी सर क्या है? परधोनी बैगा आदिवासियों के द्वारा विवाह के अवसर पर बारात आगमन के लिए किए जाने वाला लोक नृत्य है। आपसे कोई पूछेगा कि परधोनी कौन से करते हैं? परधोनी नृत्य करती है बैगा जनजाति। कब करती है? बारात के आगमन के समय पर। परधोनी का संबंध किससे है? बैगा जनजाति से है। कब यह नृत्य किया जाता है? यह नृत्य आपके पास किया जाता है बारात आगमन पर।
बारात के आगमन पर। इसका उद्देश्य क्या है? प्रसन्नता की अभिव्यक्ति। नृत्य में वर पक्ष की ओर से एक हाथी बनाकर चलाया जाता है। यह एक अनुष्ठान के रूप में होता है। यह बैगा जीवन चक्र का एक अटूट हिस्सा माना जाता है। शादी हमारे जीवन की बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा बताते हैं हमारे परिवार। तो सेम कहानी बैगा वाले लोग बोल रहे हैं भैया कि परधोनी जो परधोनी जो नृत्य है, ये शादी के अवसर पर बारात के स्वागत के लिए किया जाता है और बैगा नृत्य में वर पक्ष की ओर से एक हाथी बनाकर चलाया जाता है और ये महत्वपूर्ण आपके पास अनुष्ठान है। कर्मा, मंडला के आसपास के क्षेत्र में गोंड और बैगा, देखो बेटा दोनों लिखा हुआ है, गोंड और बैगा आदिवासियों का प्रमुख नृत्य है। कर्मा नृत्य कर्म देवता को प्रसन्न करने के लिए किया जाता है। कर्म कर्म की प्रेरणा देने वाला नृत्य है, जो ग्रामीण आदिवासियों के कठोर वन्य जीवन, ग्रामांचलों की कृषि संस्कृति एवं श्रम पर आधारित है। वर्षा ऋतु को छोड़कर सभी ऋतुओं में आपके पास ये किया जाता है। इसमें पुरुष और स्त्री दोनों भाग लेते हैं। कर्मा वास्तव में जीवन चक्र की कलात्मक अभिव्यक्ति है। समझो, परधोनी ओनली बैगा कब कर रहे हैं सर? शादी के अवसर पर, शादी या विवाह के अवसर पर कर रहे हैं। कर्मा मंडला के आसपास के क्षेत्रों में गोंड और बैगा दोनों कर रहे हैं। परधोनी ओनली बैगा करता है बारात के समय पर। कर्मा मंडला के आसपास गोंड और बैगा दोनों करते हैं, पूरे समय करते हैं, सिर्फ बरसात के समय नहीं करते। आपसे ये भी पूछा जा सकता है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। देखो भैया ट्रिक मत चलाओ, है ना, ट्रिक मत चलाओ, ट्रिक मत चलाओ, क्योंकि सबसे ज़्यादा अगर मुझे नफरत है तो वो है ट्रिक से, और दूसरी बात नफरत है पीडीएफ से। आपको ये दोनों ही पसंद आती हैं। जीवन में जब भी आपने शॉर्ट ट्रिक अपनाओगे तब असफल होने की संभावना बहुत ज़्यादा है। 2020 के पेपर के पहले बाढ़ आ गई थी यूट्यूब पर ट्रिक की। एक बच्चा मुझे ऐसा बता दे कि हमने कहीं से भी ट्रिक पढ़ी हो और पेपर में एक सवाल हम सॉल्व कर पाए हो। एक बच्चा बता दे कि हमने ऐसा किया है तो मैं उसको मान जाऊंगा। देखो, जब हम लोग बहुत ज़्यादा मीठा खाते हैं ना तो अच्छा लगता है, लेकिन बाद में डायबिटीज़ और कैविटी जैसी प्रॉब्लम हो सकती है। जब हम बहुत ज़्यादा तीखा खाते हैं तो अच्छा लगता है जिसको पसंद हो, लेकिन बाद में क्या-क्या होता है आप बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। सेम कहानी पढ़ाई के साथ है। हम लोग जो पढ़ रहे हैं ना वो कड़वी दवाई है, कड़वी दवाई खराब लग सकती है अभी, लेकिन बाद में पेपर में नंबर दिलाएगी। ये मीठी नहीं है। लगातार चार घंटे, लगातार पाँच घंटे लेक्चर लेना आसान नहीं है। आप समझो, ये डेडिकेशन है, डेडिकेशन नहीं दिखाई देगा आपको कहीं भी, कहीं भी दिखाई नहीं दे सकता आपको। पाँच घंटे लोग बैठ के नहीं पढ़ा सकते हैं कि बैठ के पढ़ा दें। यहाँ लगातार आपके लिए पाँच पाँच घंटे की क्लासेस प्रोवाइड कराई जाती हैं और शॉर्टकट नहीं है। आप समझिए, किसी चीज को इतनी बार पढ़ लीजिए कि भूलने की जरूरत ही नहीं पड़े। आपके फादर साहब, आपके माताजी, आपके भाई, आपके बहन, आपके दोस्त, मामा, बुआ, फूफा, इनके नाम याद करने के लिए ट्रिक की जरूरत पड़ती है क्या? कभी नहीं पड़ती मेरे दोस्त। क्यों नहीं पड़ती? क्योंकि हम उनसे परिचित हैं।
हम उनको अपना मानते हैं। ये पढ़ाई के साथ भी सेम फंडा है, जिसको जितना प्यार दोगे, इसको जितना अपना मानोगे, जितना समय दोगे, ये पढ़ाई आपकी हो जाएगी। तो ना ही किसी ट्रक की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही किसी ट्रक की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही किसी रेल की ज़रूरत पड़ेगी। आप बेसिक फंडों के साथ पढ़ते चले जाएंगे, पेपर आपका सॉल्व हो जाएगा। ये जो ट्रक है ना, ये प्रीलिम्स में काम आ सकता है। मेंस में क्या लिखोगे बताओ? मेंस में आपसे एक पांच, मान लीजिए फाइव मार्कर का सवाल आ गया, क्या लिख के आ पाएंगे? तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इनसे बचें। ये नशा है, नशा। जिस तरीके से बॉलीवुड को बर्बाद कर दिया नशे ने, उसी तरीके से ये चीज़ें आपको बर्बाद करेंगी, है ना। इसी तरीके से ये चीज़ें आपके पास, ठीक है। नहीं नहीं बेटा अभिषेक, मैं आपसे ऐसा नहीं कह रहा हूँ, आपसे ऐसा नहीं कह रहा हूँ, प्लीज़ ऐसा मत बोलिए, मुझे दुख होगा। मैं आपको टारगेट नहीं कर रहा हूँ, प्लीज़ आपको टारगेट नहीं कर रहा हूँ। बहुत सारे बच्चे इस जाल में उलझे हुए हैं। मैं सबसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, सबसे, कि मेहनत कीजिए मंजिल को पाने के लिए, मेहनत कीजिए मंजिल को पाने के लिए। जीनों पे अगर आप चलते हैं, अक्सर जब हम छोटे थे तो एक एक जीने को हम एक कदम रखते थे पहले जीने पे, फिर दूसरे पे दूसरा कदम रखते थे, तब जाके पिछला पैर उठाते थे। आज हम उस जगह से चलकर सीख कर आए हैं, तब एक छलांग में दो तीन जीने लांग जाते थे। क्या बचपन में कभी हम ऐसा कर सकते थे क्या कि पहले जीने से आखिर तीसरे जीने पर? आज भी कोई भी व्यक्ति दो से ज्यादा तीसरा जीना नहीं लांग सकता है, सीधा चौथे पे पैर रखोगे तो फिसल के नीचे चले आओगे। सेम कहानी बेटा ट्रिक वालों लोगों की है, आपको बर्बाद करने के अलावा कुछ नहीं किया है इस समाज ने। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, if you are preparing for civil services like UPSC and other state PSC, focus on proper study method, proper study material, तो डेफिनेटली आपके यहाँ पर सक्सेस मिलेगी। क्योंकि आसान रास्ते बेटा हर कोई चुन लेता है, कठिन रास्तों को चुनना बहुत ज़्यादा टफ है, बहुत ज़्यादा टफ है, बहुत ज़्यादा टफ है, याद रखिएगा, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, कुछ बच्चों को बुरा लग गया होगा और यही बच्चे आगे जाके कुछ टीचरों से बोलेंगे तो उनको ही बुरा लग जाएगा, कोई तकलीफ नहीं है। चलो, तो परधोनी आपको पता चल गया, कर्मा आपको पता चल गया है। दशहरा, दशहरा बैगा आदिवासी दशहरा त्यौहार नहीं मनाते हैं, किंतु विजयदशमी प्रारंभ होने के कारण इस नृत्य का नाम दशहरा नृत्य पड़ा है। ध्यान रखना बेटा, दशहरा नृत्य है, ये बैगा लोग नहीं मनाते। बैगा क्यों नहीं मनाते सर? क्योंकि ये मेघनाथ को अपना आराध्य मानते हैं। बैगा क्या करते हैं, ये मेघनाथ को अपना आराध्य मानते हैं, इसीलिए ये ये आपके पास विजयदशमी नहीं मनाते हैं, याद रखिए। लेकिन दशहरा नृत्य है सर, क्यों? क्योंकि ये विजयादशमी से प्रारंभ होता है, विजयादशमी से ही प्रारंभ होता है, इसीलिए इसका नाम आपके पास दशहरा नृत्य पड़ा है। और इसका संबंध किससे है सर? बैगा जनजाति से।
एक तरह से दशहरा नृत्य बैगा आदिवासियों के सामाजिक व्यवहार से संबंधित कोई मतलब नहीं। हुलकी, हुलकी पाटा एक नृत्य है, मुरिया आदिवासियों में प्रचलित है, ठीक है, याद रखिएगा। इसमें लड़के लड़कियां दोनों भाग लेते हैं, लड़के लड़कियां दोनों भाग लेते हैं, याद रखिएगा। इसमें गाया जाता है राजा रानी कैसे रहते हैं, ऊंचा लड़का किस काम का आदि, मतलब ये इनके आपके पास क्या है सर, कुछ बोल हैं, याद रखिएगा। भगोरिया, भगोरिया देखो भाई झाबुआ से इसकी शुरुआत मानी जाती है। भगोरिया आपके पास जो है ना, इसकी शुरुआत झाबुआ से मानी जाती है। और अलीराजपुर क्षेत्र में देखो ये कहां पर होता है सर, शुरुआत झाबुआ से हुई है, आज भी झाबुआ में देखने को मिलेगा, लेकिन अब अलीराजपुर में भी आपके पास भील जनजाति पाई जाती है, तो अलीराजपुर में भी आपको ये देखने को मिल जाता है। अलीराजपुर में भी भील जनजाति पाई जाती है, वहां भी ये देखने को मिलेगा। लेकिन पूछा जाता है भगोरिया होता कहाँ है सर, ये झाबुआ में होता है। ये बेसिकली जो भील हैं, इन भीलों का आपके पास नृत्य है, होली के अवसर पर सामान्यतः किया जाता है और ये पंद्रह दिन तक आपके पास चलता है, फिफ्टीन डेज तक आपके पास चलता है। भगोरिया हाटों का आयोजन फागुन के महीने में होली से पूर्व आपके पास होता है। भगोरिया हाट केवल हाट न होकर युवक युवतियों के मिलन के मेले हैं। यहाँ एक दूसरे के संपर्क में आते हैं, आकर्षित होते हैं और जीवन के सूत्र में बंधने के लिए भाग जाते हैं, इसीलिए इसका नाम भगोरिया पड़ा। देख लो भाई, अगर ऐसा कुछ है, घर वाले नहीं मान रहे हैं तो जा सकते हैं झाबुआ, लेकिन वहां जाने के पहले, वहां जाने के बाद आपको पहले भीली कल्चर को एक्सेप्ट करना पड़ेगा। किसी दूसरी कास्ट, किसी दूसरे रिलीजन के लोगों के लिए अलाउ नहीं है, only for Bhil, only for Bhil जनजाति के लिए। अगर आपकी फैमिली नहीं मान रही है तो आप लोग जा सकते हैं झाबुआ, लेकिन जाने के बाद, जाने के बाद है ना, जाने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, जाने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, पहले भील कल्चर को एक्सेप्ट करना पड़ेगा, तब जाकर है ना, तब जाकर आपके पास ये होंगे। भैया सबको गाइड कर रहे हैं, देखो ऐसा नहीं, मेरा पर्पस किसी एक को गाइड करना नहीं है, मेरा पर्पस सबको गाइड करना है। मैं कभी ऐसे संबंध बनाता ही नहीं हूँ कि ये एक बच्चा मेरा है या ये दो बच्चे मेरे हैं। आपने जर्नी देखा होगा क्लास में लोग कहते हैं हमारे बच्चे, हमारे बच्चे, हमारे बच्चे, सारे बच्चे अपने हैं। आप लोग पढ़ने वाले हैं, आपकी एज जो भी है, आप मेरे लिए सभी इक्वल हैं, सभी इक्वल हैं, एक नहीं है कि एक इंपॉर्टेंट हो। आज तक किसी भी प्लस, प्लस क्लास में, यूट्यूब सेशन पे, किसी भी स्पेशल क्लास में एक बच्चे को हमने स्पेशल अटेंशन कभी, अटेंशन कभी नहीं दिया, सब इक्वल ही है, सब इक्वल ही है, ध्यान रखिए, ठीक है भाई। चलिए भगोरिया में ये सारी चीजें आपके यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। थापटी, ये कोरकुओं का एक पारंपरिक लोक नृत्य है, याद रखिएगा। चैत्र वैशाख महीने में होता है। कोरकू स्त्री पुरुष समूह में इस नृत्य को करते हैं, ये आपसे कोई पूछ सकता है। यहाँ पर ढोलक बजाई जाती है, ढोलक बजाई जाती है, याद रखिएगा। ढंडाल यह भी कोरकू आदिवासियों के द्वारा किया जाता है और ये ज्येष्ठ जेठ आषाढ़ में, देखो ढंडाल जेत्र आषाढ़ में और थापटी चैत्र बैसाख में यहाँ छोटे छोटे डंडों से प्रहार किया जाता है। जैसे आपने देखा होगा ना, गुजरात में जो डांडिया होता है, डांडिया, उसी तरीके का ढंडाल होता है और कोरकू जनजाति आपके पास यहाँ पर करती है। सैला, यह शुद्धता जनजातियों का नृत्य है, सभी जनजाति करती हैं। यह आपसी प्रेम एवं भाईचारे का प्रतीक है। सैला का अर्थ होता है डंडा, डंडा। सैला शिखरों पर रहने वाले लोगों के द्वारा किए जाने के कारण इसका नाम सैला पड़ा है। शिखर मतलब पर्वतों पर रहने वाले लोगों के द्वारा। यह नृत्य दशहरे से आरंभ होकर पूरी शरद ऋतु तक चलता है। देखो सैला लगभग सारी जनजातियां करती हैं। ये प्रेम और भाईचारे का प्रतीक है। जो ऊपर रहते हैं, जो शिखर पर रहने वाले लोग हैं, सामान्यतः उनके द्वारा किया जाता है। आदि देव को प्रसन्न करने हेतु, आदि देव को प्रसन्न करने हेतु सैला नृत्य का आयोजन किया जाता है। यह नृत्य केवल पुरुषों के द्वारा किया जाता है। ये सवाल बनेगा, ये सवाल बनेगा कि जो सैला नृत्य है इसमें महिला पुरुष दोनों पार्टिसिपेट कर सकते हैं? नहीं, इसमें ओनली पुरुष पार्टिसिपेट करते हैं। एक जनजाति, लगभग सभी जनजाति इसको यहाँ पर कर देती हैं, याद रखिएगा। इसमें नर्तक सादी वेशभूषा में डंडा लेकर पैरों में घुंघरू बांधकर गोल गोल घेरा बनाकर नाचते हैं। मांदर इसका प्रमुख वाद्य यंत्र है, मांदर, इस पर फोकस याद रखना। ग्रामों को सांस्कृतिक रूप से जोड़ने के लिए इस नृत्य की अहम भूमिका दिखाई देती है। भड़म, ठीक है, बढ़नी या भंगम नृत्य भी कहते हैं। बाहरिया जनजाति करती है विवाह के अवसर पर, तो कोई दिक्कत नहीं है, भड़म आपको पहले से पता है, ठीक है। अटारी यह बघेलखंड की भूमिया बैगाओं का नृत्य है। यह वर्तुलाकार होता है, एक पुरुष के कंधे पर दो आदमी होते हैं, मतलब आपस में एक जो पुरुष है इसके ऊपर दूसरे पुरुष आपके पास खड़े होते हैं और फिर नृत्य आपके पास ये करते रहते हैं। सरहुल ये उरांव जनजाति से संबंधित है। उरांव जनजाति चैत्र मास की पूर्णिमा पर साल वृक्ष की पूजा का आयोजन किया जाता है। सरहुल बेटा किससे संबंधित है? यह उरांव जनजाति से संबंधित है। चैत्र महीने में होता है और चैत्र महीने की पूर्णिमा पर साल वृक्ष की पूजा की जाती है, ठीक है। इसी के आसपास एक नृत्य करते हैं, याद रखना। उरांव युवक युवती प्रौढ़ उमंग और उल्लास से हिस्सा लेते हैं, छोड़ो बस ये मांदर और माज झांझ को याद रख लेना, ये सरहुल में बजाए जाते हैं, है ना, बजाए जाते हैं। सैतम ये भारिया महिलाओं के द्वारा किया जाने वाला आपके पास नृत्य है, ठीक है भैया। चलिए अब जनजातीय विवाह आपके पास आ गए हैं। आप मुझे एक मिनट का समय दीजिए, है ना, एक मिनट का समय दीजिए कि मैं बस पानी ले लूँ, है ना, थोड़ा सा पानी ले लूँ, फिर जनजातीय नृत्य आपके यहाँ पर पढ़ाऊंगा। तो एक मिनट आई होप आप लोग वेट कर लेंगे, तब तक आप इसको लाइक और शेयर कर दीजिए, है ना, तब तक आप इसको लाइक और शेयर कर दीजिए। पानी ले लूँ सारे बच्चे, कोई तकलीफ तो नहीं है? आज 600 लाइक करके जाएंगे, है ना, आज 600 लाइक करके जाएंगे। और जनजाति समझ में आ रही है तो बताइए, अगर जनजाति समझ में आ रही है तो बताइए, बेहतर तरीके से आ रही है, एक ही क्लास में आ रही है, है ना। चलिए पानी ले लेता हूं मैं।
देखिए, आप लोगों के डेडिकेशन को भी मानना पड़ेगा कि पाँच घंटे, चार घंटे होने वाले हैं, हो गए हैं चार घंटे सॉरी, और आप लोग लगातार लगातार सौ प्लस बच्चे लाइव हैं। ये आपका भी डेडिकेशन है। और चार घंटे की क्लास में mppsc की कैटेगरी की अगर हम लोग बात करते हैं, यहाँ लगातार इतने बच्चे लाइव रहना, है ना, इतने बच्चे लाइव रहना और 600 के आसपास एक ही एक ही बार में लाइव पहुंचना, ये आप लोगों का भी डेडिकेशन है, आप लोगों का यहाँ पर ट्रस्ट है, ठीक है। इसको कैसे तोड़ सकते हैं हम? देखिए बच्चा पार्टी, एक जनवरी को, एक जनवरी को करंट अफेयर्स का मैराथन सेशन लेंगे। एक जनवरी को जो करंट अफेयर्स है, इस करंट अफेयर्स का एक मैराथन सेशन यहाँ पर आपके लिए लेंगे, जिसमें मेरी पूरी कोशिश यही रहेगी कि सारा का सारा करंट अफेयर्स आपको कवर कर सकूं, सारा का सारा करंट अफेयर्स आपके लिए कवर कर सकूं। और अब लगातार आपको दो जनवरी से लगातार क्लास मिलेंगी, दिन में कम से कम दो क्लास मैं यहाँ पर लूंगा प्रीलिम्स को टारगेट करते हुए। अनअकैडमी प्लस पर भी मैं आपको पढ़ाता हूँ। अनअकैडमी प्लस पर बेटा देखो मेंस की बहुत अच्छी तैयारी होती है। प्लस पे आने के लिए आप लोग GAURAVLIVE कोड का भी यूज करेंगे ना, जो GAURAVLIVE मेरा कोड है, इस GAURAVLIVE कोड से आपको टेन परसेंट ऑफ मिलता है। कोई बच्चा अगर प्लस क्लासेस लेना चाहता है, प्लस क्लासेस लेना चाहता है तो इस कोड के थ्रू आ सकता है। गौरव मेरा नाम है, L I V live, GAURAVLIVE को अप्लाई करोगे टेन परसेंट ऑफ मिलेगा। mppsc mains paper one, paper two, paper three, paper four, इन चारों पेपर को तैयार करने के लिए प्लस पे आपको लाइव और रिकॉर्डेड क्लासेस देखने को मिलती हैं, तो आप लोग वहां पर आ सकते हैं, वहां पर आके आप मेरे साथ पढ़ाई कर सकते हैं। चलिए अब देखो, सभी जनजातियों में सामान्यतः एकल विवाह है, है ना, एकल विवाह आपको देखने को मिलेंगे, मोनो मोनोपोली आप जिसको यहाँ पर कहते हैं। बहुपति विवाह पोलोगैमी आपको यहाँ पर कम देखने को मिलती है, है ना, देखने को मिलेंगे लेकिन कम है। और बहुपत्नी विवाह भी देखने को मिल जाते हैं पर आपके पास कम पाए जाते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। भारत की जनजातियों की तरह ही मध्य प्रदेश की जनजाति में भी साथी अथवा वैवाहिक जीवन संबंध चुनने की प्रथा प्रचलित है। हमारी जनजातियां बहुत आगे हैं बेटा, बहुत आगे हैं।
हम लोगों में हमारे माँ बाप रिश्ते डिसाइड करते हैं किसके साथ रहेंगे, जो कि पढ़े लिखे वेल लिटरेट सोसाइटी मानी जाती है। हमारी जनजाति जो कि इलिटरेट है, जो पढ़े लिखे नहीं है, उनमें अपने लाइफ पार्टनर को चुनने की आज़ादी होती है, वो चुन सकते हैं और उसी के साथ वो शादी करते हैं। हम उनको इलिटरेट कहते हैं, हम लोग उनको पिछड़ा कहते हैं। आप समझिए कितना डिफरेंस है, कितना डिफरेंस है, आप याद रखिएगा, है ना, कितना डिफरेंस है याद रखिएगा। हाँ, सर mppsc के लिए भी करवा देना। हाँ भैया, एमपी पुलिस के लिए भी करवा देंगे, बिल्कुल करवा देंगे, परेशान मत हो। एक दिन पूरा करंट अफेयर्स, पूरी <coughs> पूरी mp gk। मैं 5 जनवरी, आप डेट लिख लीजिए, 5 जनवरी, 5 जनवरी को हम लगभग लगभग 200 एमसीक्यू कराएंगे आपको, 200 एमसीक्यू mp gk के, और जो पुलिस कांस्टेबल को डेडिकेटेड रहेंगे। आप बस ये डेट याद कर लीजिए। चलो, तो सेवा विवाह देखो क्या होता है। वर अपनी वधू प्राप्त करने के उद्देश्य से कन्या के घर में कुछ समय तक के लिए रहता है, तब वधू पक्ष प्रसन्न होकर अपनी कन्या को सौंप देता है, याद रखिएगा। दरअसल यह प्रथा वहां प्रचलित है जहां वधू का मूल्य आपके पास अधिक होता है, अतः जो युवक वधू मूल्य चुकाने में असमर्थ होते हैं वे सेवा के रूप में वधू का मूल्य यहाँ पर अदा करते हैं। यह प्रथा गोंड एवं बैगा जनजातियों में है। मैंने आपको बताया था, देखो सेवा का मतलब क्या है। सेवा का मतलब होता है जो लड़का है, लड़का जो वधू वर है, ये वधू के पक्ष में लड़की के घर जाकर रहता है, उनके सारे कार्य करता है, घर के और खेती के कार्य करते हैं, रहते ये पति पत्नी की तरह ही हैं। और जब लड़की के पिता को लगता है कि हाँ ये एक लायक इंसान है, समझदार इंसान है, फिर ये विदा कर देते हैं कि जाओ अपने घर में जाके रहना। तो सेवा विवाह का मतलब यही होता है कि लड़के को कुछ समय तक लड़की के घर जाके रहना पड़ता है, वर को जो वधू है उसके घर पे जाके रहना पड़ेगा। पैसा लिया जाता है, अगर कोई पैसा नहीं चुका पाता है, कोई पैसा नहीं चुका पा रहा है, तो वो कुछ समय तक आके घर पे काम कर सकता है। और लड़की के पिता को जब लगेगा कि हाँ अब भेज देना चाहिए, तो ये आपके पास क्या होते हैं, भेज देते हैं, ठीक है, भेज देते हैं, याद रखिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। तो सेवा विवाह का मतलब आपको पता चल गया है क्या होता है सेवा विवाह, किसमें जनजाति में, गोंड और बैगा जनजाति में। हरण विवाह, युवक द्वारा युवती को उसके माता पिता की इच्छा के विरुद्ध हरण कर लिया जाता है। इसके बाद दोनों पक्ष युवक युवती को परिणय सूत्र में बांध दिया जाता है। गोंड एवं भील जनजाति में प्रचलित है। देखो होता क्या है हरण विवाह में, हरण विवाह का मतलब सीधी सी बात है, जैसे हमारे यहाँ पर इसको बहुत गलत माना जाता है, लड़का और जो लड़की होते हैं ना, लड़का और लड़की, वर और वधू, ये घर वालों को बिना बताए घर छोड़कर चले जाते हैं।
उसके बाद फिर ये गांव के बाहर आकर रहने लगते हैं, जो गांव है इस गांव के बाहर आकर रहने लगते हैं। फिर इनकी शादी करा दी जाती है और शादी कराने के बाद इनको दोबारा जो ग्राम है वहां पर आने की परमिशन दे दी जाती है। तो हरण विवाह एक तो गोंड जनजाति में देखने को मिलेगा, एक भील में देखने को मिलता है। परीक्षा विवाह, इस विवाह में पुरुष को देखिए परीक्षा विवाह आप लोगों ने जैसे रामायण देखी होगी, वहां पर स्वयंवर हुआ था, आपने महाभारत देखी होगी, वहां पर भी स्वयंवर हुआ था। ये उसी तरीके का है कि जो वधु पुरुष को वधु प्राप्त करने के लिए अपनी वीरता, साहस और पौरुष का परिचय देना होता है। यदि वह किसी कार्य को पूरा करता है तो लड़की से उसके यहाँ पर शादी हो जाती है। मध्य प्रदेश के भीलों में गोल गधेड़ों उत्सव के दौरान परीक्षा विवाह के तहत साहसी युवक को अपनी पत्नी को चुनने का अधिकार दिया जाता है। देखो गोल गधेड़ों में यही है, एक टास्क दिया जाता है और इसमें टास्क बेटा होता क्या है, बेसिकली कोई भी टास्क वो दे देते हैं कि नदी को पार करके जाना है, पेड़ पे चढ़ना है, लड़की को उठा के भागना है, कुश्ती करना है, कुछ भी करना है। परीक्षा विवाह मतलब एक तरीके से चैलेंज करते हैं लड़के को, अगर आप लायक हैं, अगर आप लायक हैं तो आप इसको यहां पर करिए। ठीक है, क्लियर भाई, आगे बढ़ते हैं। तो हरण विवाह गोंड एवं भील में और परीक्षा विवाह आपको भीलों में बेसिकली देखने को मिल जाता है, याद रखिए। क्रय विवाह, वर पक्ष कन्या के माता पिता को वधू का मूल्य देता है और यह बहुत ज्यादा आपको देखने को मिलती है। गोंड, भील और बैगा तीनों में पाई जाती है क्रय विवाह। सह पलायन विवाह, इसमें युवक एवं युवतियों को स्वेच्छा से विवाह के लिए गांव से दूर पलायन कर जाते हैं, क्योंकि नियमों की कठोरता के कारण उनके अपने गांव में रहकर विवाह करना संभव नहीं होता। और ऐसे विवाह झाबुआ के भीलों में आपको देखने को मिलते हैं। सह पलायन मतलब शादी की नहीं है ना, शादी की नहीं और साथ में रहने लगते हैं। अब गांव वाले लोग रहने नहीं देते तो क्या करते हैं, ये गांव छोड़कर बाहर चले जाते हैं, बाहर वहां जाकर शादी कराते हैं और शादी करके आने के बाद अपने घर में रहने लगते हैं। किसमें देखने को मिलेगा सर? भीलों में और कहां पर? झाबुआ जिले में। विनिमय, विनिमय के अंतर्गत एक परिवार के भाई और बहन का विवाह दूसरे परिवार के एक बहन और उसके साथ यहां पर कर दिया जाता है। यह विवाह मित व्यय का तरीका है। देखो जनजाति कितनी अच्छी है, पैसे भी बचाने का रोक रहे हैं, है ना। इसमें क्या है कि वधु मूल्य बचा लिया जाता है। हमने आपको हमारी लड़की दे दी, आप हमारी लड़की। हमारा बॉलीवुड इसी से इंस्पायर है, बॉलीवुड की सारी मूवी इसी इसी विवाह से आपके पास इंस्पायर है, विनिमय विवाह से। आपने देखा होगा अक्सर एक दूसरे की लड़की से शादी कर दी जाती है हमारी बॉलीवुड की फिल्मों में। हमारी जनजाति बड़ी टेक्निकल है, बहुत ही शानदार है ये लोग, याद रखिएगा। यह लगभग सभी जनजातियों में पाई जाती है। वधु मूल्य, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, आप सबको पता है। घोटुल प्रथा क्या है? घोटुल एक प्रकार के युवा गृह होते हैं या क्लब होते हैं, जहां माड़िया या मुड़िया तथा अन्य जनजातियों में सामाजिक परंपराओं के निर्वाह तथा युवा पीढ़ी के सॉरी, देखिए घोटुल आपके पास क्या है सर, ये घर हैं, ये घर होते हैं जनजातियों में। ये घर से थोड़े, गांव से थोड़े बाहर होते हैं। यहाँ पर युवक युवतियां जाके संग में बैठते हैं, वार्तालाप करते हैं, याद रखिएगा। इसमें विवाहित लोग प्रवेश निषेध होता है, मैरिड लोग इसमें आपके पास नहीं जा सकते हैं। सभी अविवाहित मिलकर गांव से बाहर घोटुल घर का निर्माण करते हैं। इसमें एक हॉल होता है, एक नृत्यशाला होती है, एक चबूतरा होता है तथा कुछ खुला क्षेत्र होता है। इसमें शामिल होने वाले युवाओं को चैलिक अथवा चैलिक और युवती को मोटियारी कहा जाता है। चैलिक युवा और युवती मोटियारी कहलाती है। दिन भर कार्य करने के बाद शाम को घोटुल में जाते हैं नृत्य के साथ। आपके पास जो बेसिकली आप कह सकते हैं कि बिना शादी किए लड़का लड़की एक साथ रहना चाहते हैं तो वो घोटुल में जा सकते हैं। ये युवा गृह होते हैं। जैसे आपको क्लब देखने को मिलता है ना, क्लब पब आपने देखा होगा, कौन देख रहा है, चले जाते हैं पब में, पार्टी करके आते हैं, मस्ती करके आते हैं। सब कुछ हमारी जनजातियों ने दिया है, अपना कुछ भी नहीं है बच्चा पार्टी। सब कुछ किसको दिया है सर? ये दिया है हमारी जनजातियों ने। आज आपके पास जो क्लब है ये भी अपने नहीं है, ये जनजातियों ने आपके पास दिए। चलिए जितने बच्चे लाइव हैं जल्दी से सारे लाइक कर दें, जल्दी से सारे लाइक कर दें, ठीक है। चलिए, पवित्रता बनाए रखने के लिए नियम कठोर होते हैं। युवक युवती एक दूसरे विवाह करना तय कर लेते हैं, जैसे मोटिया, ये सारी बात है। भगोरिया ये भीलों का पारंपरिक पर्व है जो मध्य प्रदेश के झाबुआ, अलीराजपुर, धार, खरगोन में आपके पास आयोजित किया जाता है। यहाँ पर भी आपके पास शादी कर लेते हैं। देखिए इसके तीन भाग होते हैं भगोरिया के बेटा, देखो कितने भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं। आप देखिए इनको। सबसे पहले गुलालिया। भगोरिया पर्व के प्रारंभिक दो दिनों में गुलालिया का आयोजन किया जाता है, जिसमें विवाह हेतु इच्छुक युवक युवती, युवक अपनी पसंद की युवती को गुलाल लगाकर अपने प्रेम का प्रदर्शन करते हैं। यदि युवती उस युवक को गुलाल लगा देती है तो सहमति मान ली जाती है। भगोरिया में तीन चरण होते हैं। सबसे पहले गुलालिया होता है। गुलालिया आप ट्राई करके मत देखना, क्योंकि आप में गुलाल के साथ एक बढ़िया अच्छा खासा ये भी पड़ सकता है। आप ट्राई मत करना, ये भीलों में चलता है, वहां अलाउ है, वहां परमिशन है। लड़का किसी भी लड़की को लगा सकता है। अगर लड़की को लड़का पसंद नहीं है तो वो गुलाल नहीं लगाएगी, और अगर गुलाल लगा दी तो वो भी उसको पसंद करती है। आप ट्राई मत करना, पहले ही मैं यहाँ पर आपको डिस्क्लेमर दे रहा हूँ, ओनली भीलों के लिए है, आपके साथ कुछ भी गलत हो सकता है, ध्यान रखना। तो सबसे पहले गुलालिया होता है, ये गलत नहीं करते, बस गुलाल लगाते हैं लड़का लड़की के, युवक युवती को, याद रखिएगा। अगर युवती उसको पसंद करती है तो वापस उसको गुलाल लगा देती है, तो सहमति मान ली जाती है। गोल गधेड़ो, गुलालिया के बाद तीन दिनों तक गोल गधेड़ो उत्सव मनाया जाता है। इसमें युवता युवकों के समूह को चारों ओर से घेरे रहती हैं तथा पुरुष अपनी पसंद की युवती को लेकर वहां से भाग जाता है। यदि दोनों पकड़े नहीं जाते हैं तो उनका विवाह संपन्न करा दिया जाता है। देखो क्या है, जैसे ये लड़के हैं, इनके चारों तरफ लड़कियां रहती हैं। जैसे ये मान लो ए है और ये यहाँ पर आपके पास सी है, ये इसको पसंद करता है, दोनों को भागना है। अब भागने की शर्त क्या है, लड़का लड़की को उठा के भागेगा। अगर घर वालों से बच गए तो तो शादी करा दिए जाएंगे, अगर पकड़े गए तो फिर अगले साल तक भगोरिया आने तक इंतजार करो। तो ये सबसे बड़ा रिस्क होता है, ये सबसे बड़ा रिस्क होता है। अगर पकड़ लिया गया ना फिर एक साल इंतजार करेंगे, और पकड़ने के बाद बढ़िया कुटाई होती है, बेहतरीन वाली, मतलब वैसे नहीं, एक पर्व के तौर पर यहाँ पर बढ़िया कुटाई की जाती है। ठीक है, चलिए, तो पहले गुलालिया है, फिर गोल गधेड़ो है, फिर उजाड़िया है। उजाड़िया जनजातीय लोग पर्व के अंतिम दो दिनों में मेले से अपनी आवश्यकता की वस्तुएं खरीदते हैं और मेला उजड़ जाता है, इसीलिए इसको यहाँ पर उजाड़िया कहा जाता है। तो सबसे पहले बेटा गुलालिया है ना, गुलालिया, गुलालिया के बाद आपके पास आता है गोल गधेड़ो, गोल गधेड़ो आपके पास यहाँ पर आता है गोल गधेड़ो, और उसके बाद आता है उजाड़िया। ये भगोरिया के आपके पास तीन चरण हैं, आप इनको थोड़ा सा देख लीजिएगा। चलो अब जनजातियों की कुछ योजनाएं और पढ़ना है। दस मिनट का और आप लोगों को यहाँ पर साथ चाहिए बेटा, एक से ज़्यादा को नहीं लगा सकते हैं, सिर्फ आप एक, एक को ही लगा सकते हैं, ठीक है, सिर्फ एक को ही लगा सकते हैं। जल्दी सारे बच्चे लाइक कर दो जिससे 600 लाइक हो जाएं। एक बार करना जरा सारे के सारे, एक बार सारे के सारे बच्चे लाइक करो, 600 लाइक हो पा रहे हैं क्या? तो भाई कैसा लगा आज जनजाति पढ़ के, सच बताना। क्या YouTube पर ये कंटेंट है जनजातियों का? नहीं है, ध्यान रखना। पीपीटी यूज करना मेरी मजबूरी है, नहीं तो हर एक चीज आपको यहाँ पर और बेहतर तरीके से मुंह जबानी याद होती, क्योंकि बोर्ड पे लिखना और उसको एक्सप्लेन करना अपने आप में एक कला है। पीपीटी इसलिए लेकर आया हूं, ठीक है। चलिए, आ रहा है समझ में? बेहतरीन, बहुत बढ़िया। जल्दी 600 लाइक और कर दूं, फिर आपको जनजाति पढ़ाते हैं, फिर आपको जनजाति पढ़ाते हैं। दो तारीख को इसी तरीके से पंचायती राज पढ़ेंगे, पाँच एक घंटे, दो तीन घंटे, चार घंटे की क्लास तो वैसे ही रहती है, मैं पढ़ाऊंगा तो पाँच छः घंटे तो नॉर्मल हो जाता है किसी भी टॉपिक को पढ़ाना। अच्छा, ये चीज़ आपने यहाँ पर देखा होगा है ना, ये चीज़ आपने यहाँ पर देखा होगा, कि किसी टॉपिक को जनरली लोग बाग एक डेढ़ घंटे में ख़त्म कर देते हैं और अपन को उसी टॉपिक को पढ़ने में पाँच घंटे लगते हैं। कारण क्या है बेटा? कारण ये है, देखो मसाला तो कोई भी दे जा सकता है मसाला, पर उसका हर एक चीज़ आपके पास तक आने में थोड़ी सी मेहनत लगती है, मेहनत लगती है। इसीलिए अपने पढ़ाने का तरीका थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सा अलग है। टाइमिंग बेटा आपके पास यही रहेगी, है ना? टाइमिंग आपके पास यही रहेगी आठ बजे से। कोई भी मैराथन सेशन आपके पास एट पी एम से होगा, जिसको हम एक बजे तक आसानी से चला सकते हैं। पाँच घंटे, पाँच घंटे आपके पास सफिशिएंट है। जरूरत पड़ेगी तो एक आध दस बारह घंटे का सेशन और ले लेंगे। ये देखो आ गए ये पीडीएफ वाले, ये पीडीएफ वाले नहीं मानेंगे चाहे आप कुछ भी कर लो। बर्बाद कर दिया है मारसा ने पीडीएफ दे देकर, पीडीएफ दे देकर। मजबूरी मुझे भी पीडीएफ पढ़ाना पड़ा। मैं कहा पाँच घंटे की मेहनत खराब नहीं करना है मुझे, जनजातियाँ पढ़ानी है इसलिए पीडीएफ है, ठीक है। चलो भाई, अब ये व्यक्तित्व है, मैं सोच रहा हूँ कि जो व्यक्तित्व है ना, अच्छा बेटा ये योजनाएं तो रह गई आपके पास, कहाँ गई योजनाएं आप देख लीजिए। अरे कहाँ जा रहे हो भाई? एकलव्य आदर्श योजना बेटा किससे संबंधित है? जनजातियों से। आवासीय विद्यालय यहाँ पर मिलते हैं। सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत सरकार यहाँ पर पैसा देती है प्रीलिम्स के लिए पचास हजार रुपये। कन्या शिक्षा परिसर योजना, छात्र गृह योजना, महर्षि की वाल्मीकि प्रोत्साहन योजना और राजीव गांधी। ये मैं आपको पढ़ाऊंगा किसी दिन स्कीम के अंतर्गत, इनकी सारी जानकारी आपको उपलब्ध करा दूंगा। तो देखो जनजातीय व्यक्तित्व इस क्लास में पढ़ेंगे तो थोड़ा सा लंबा चला जाएगा। जो पर्सनालिटीज हैं इनका एक सेपरेट लेक्चर लेंगे, इसमें ऐतिहासिक, साहित्यिक और जनजातीय, राजनीतिक सभी प्रकार की पर्सनालिटी एक ही क्लास में आपको पढ़ा देंगे। तो क्या बोलते हो आप लोग, है ना? क्या बोलते हैं आप लोग? ये ज़्यादा सही है ना? ये ज़्यादा सही है, सारी जनजाति एक ही क्लास में। आज जनजातियों का काम तमाम अपन ने कर दिया है, लगभग लगभग चार घंटे सत्रह मिनट की आपके पास क्लास हो गई है। सारी पर्सनालिटी एक ही क्लास में, राजनीतिक, ऐतिहासिक और जनजातीय, सारी की सारी। बताइए क्या बोलते हैं, सही है? सही है, है ना? चलो तो बस थोड़ा सा समय दे दें मुझे आप लोग, दो मिनट का समय यहाँ पर दे दें, जिससे क्या है, जिससे क्या है हम आपके लिए थोड़ा सा प्रमोशन यहाँ पर कर दें, क्योंकि प्रमोशन करना आपके लिए ज़रूरी होता है। देखो भाई ये अपना टेलीग्राम चैनल है गौरव शर्मा mppsc, आप इसको ज्वाइन कर लीजिए गौरव शर्मा mppsc को, फाइल और लिंक आपको मिल जाती हैं। और ये है आपके पास जादू, GAURAVLIVE को अप्लाई करोगे तो टेन परसेंट आपको ऑफ मिलता है, दस प्रतिशत, दस प्रतिशत। और ये फीस है दो साल की सोलह हज़ार रुपये, एक साल की ग्यारह हज़ार रुपये। जो भी आप लेना चाहते हैं कोर्स लीजिए, GAURAVLIVE को अप्लाई कीजिए, टेन परसेंट आपको ऑफ मिलेगा, दस प्रतिशत ऑफ मिलेगा, ठीक है। ये फीस इतनी आपके लिए पड़ जाती है।
पेपर वन से लेके, पेपर वन से लेके पेपर फोर तक कंप्लीट मेंस सॉल्यूशन आपको मिलेगा। इससे ही और ज़्यादा डिटेल में, मतलब इससे कम कभी नहीं, इससे और ज़्यादा डिटेल में आपको पढ़ने को मिलेगा, आंसर राइटिंग आपको मिलेगी और कंप्लीट गाइडेंस आपको यहाँ पर मिलेगा। ठीक है भाई, चलिए तो जल्दी से छह लाइक और रह गए, सारे के सारे बच्चे छह लाइक और कर दो, सारे के सारे बच्चे छह लाइक और कर दो। तो आज हमने देखो कमाल कर दिया है। कमाल क्या कर दिया है सर, चार घंटे बीस मिनट, मात्र चार घंटे बीस मिनट में आप लोगों ने जनजाति सारी पढ़ ली। देखो एक आध दो फैक्ट आपके पास रह गए होंगे, एक आध दो फैक्ट रह गए होंगे, वो तो हमेशा रह जाते हैं ना, एक आध दो फैक्ट रह गए होंगे, हमेशा रह जाते हैं, तो आप उनको प्लीज़ कवर कर लीजिएगा। एक आध दिन में इनके एमसीक्यू करा दूंगा आप लोगों को जनजाति के, तो आपकी पूरी टेंशन खत्म हो जाएगी। इनके प्रमुख त्यौहार सब कुछ उसमें शामिल कर लेंगे, तो वहां से आपका ये काम हो जाएगा। तो बताइए, ठीक है भैया, सारी स्कीम देखो, मेरा एक सिंपल फंडा क्या है कि एक क्लास में सब कुछ कवर करो। जैसे स्कीम आएंगी ना, वो स्कीम अलग होंगी, महिलाओं से संबंधित अलग, एसटी से संबंधित अलग, एससी से संबंधित अलग, किसानों से संबंधित अलग, बालिकाओं से अलग। वो एक क्लास सिर्फ सिर्फ स्कीम के लिए। पढ़ाता तो मैं पर्सनालिटी आज भी पढ़ा सकता हूँ, एक घंटा पढ़ाने की कैपेसिटी और है, पढ़ा सकता हूँ एक घंटे तक, बट नहीं, पर्सनालिटीज सेपरेट सारी की सारी। ठीक है, चलिए, क्या हो गया भैया राहुल, इतने क्यों गुस्से में हो, रो क्यों रहे हो? जल्दी से छह लाइक और कर दो भाई। बेटा एमसीक्यू की क्लास में इतनी जल्दी लेके नहीं आता, एक कोई एक कोई हटा के और चला गया। नहीं बेटा, नहीं होगी, नहीं होगी, नहीं होगी, परेशान मत होइए, है ना, कुछ भी बंद नहीं होगा। आपका दो जनवरी से प्रॉपर स्टार्ट हो जाएगा, प्रॉपर स्टार्ट हो जाएगा। बेटा मैराथन सेशन होते हैं आठ बजे, मैराथन सेशन होते हैं आठ बजे, मैराथन सेशन होते हैं आठ बजे, और जो सेशन होते हैं वो दस बजे। मैं टाइमिंग, मेरी क्लास की टाइमिंग दो जनवरी को अनाउंस करूंगा, प्रीलिम्स के लिए टारगेट करके, है ना, प्रीलिम्स के लिए टारगेट करके जो मेरी क्लासेस होंगी दो जनवरी को अनाउंस करूंगा उनकी टाइमिंग, आप परेशान मत होइए। दो लाइक और चाहिए, ठीक है, दो लाइक, एक लाइक और चाहिए, बस एक लाइक और, जल्दी से कर दो, छह सौ लाइक हो जाएंगे, है ना। चलिए तो बच्चा पार्टी, बस एक काम आपको करना है, एक काम आप लोगों को करना है, मैं सेशन जैसे ही एंड करूंगा, आप आज नहीं कल आकर आपके जो भी फीडबैक हों, जो भी आपके विचार हों, प्लीज आप हमें जरूर बताइएगा। भैया प्रीलिम्स के लिए जितना पॉसिबल है मैं आपको यहाँ पर, हाँ दो जनवरी को टाइमिंग फिक्स हो जाएगी, उससे एक मिनट इधर उधर क्लास नहीं होगी, बिना गैप के क्लासेस होंगी, क्योंकि एक जनवरी को मुझे मैराथन सेशन लेना है करंट अफेयर्स का, एक जनवरी को, है ना, एक जनवरी को मैराथन सेशन लेना है करंट अफेयर्स का, और उसके बाद फिर हम अपनी क्लासेस को स्टार्ट कर देंगे।
prelims mostly बेटा यहाँ से हो जाएगा, मेंस आपको प्लस में पढ़ना पड़ता है। मेंस यहाँ पे इसलिए नहीं पढ़ाता हूँ बेटा, इंडियन जियो पढ़ा रहा था मैं अभी मेंस के लिए, उसकी हालत ये है कि 200-300 व्यू आते हैं, आप समझ रहे हो। ये प्रीलिम्स के लिए क्लास ली है, इस पे 600 लाइक हैं, कर दिए बेटा, 607 हो गए, 607 हो गए, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। सचिन भैया मॉडर्न हिस्ट्री भी पढ़ाएंगे, जियो भी पढ़ाएंगे, पॉलिटी पढ़ाएंगे, प्रीलिम्स के लिए सब कुछ पढ़ाएंगे, मेंस के लिए आपको प्लस पे आना पड़ेगा, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सारे लोगों का। अगर आपको अच्छा लगता है तो इस पर आपका फीडबैक जरूर दें। 1 जनवरी को मैराथन सेशन रहेगा, है ना। कल हुआ, कल हुआ पॉसिबल तो हम, देखिए आज शायद 29 तारीख हो गई है ना, 29 हो गई है, तो 29 और 30 को हम लोग 2 दिन क्लास नहीं लेंगे क्योंकि मुझे करंट अफेयर्स की स्लाइड बनानी है। हुआ पॉसिबल तो 10 बजे आप लोग लाइव आ जाइएगा। मैराथन सेशन हमेशा 8 बजे से होगा, है ना। टाइमिंग भैया, टाइमिंग आपको पता चल जाएगी, टाइमिंग आपको पता चल जाएगी 2 जनवरी को। 2 जनवरी को मेरी क्लासेस की टाइमिंग आपको पता चल जाएगी, आप उस दिन आके देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, thank you very much for discussion, have a nice time, good day. खुश रहिए, मस्त रहिए। आपके फीडबैक जरूर दे दीजिएगा इस लेक्चर के लिए। 5 घंटे लगातार आप लोगों के लिए डेडिकेशन है, तो आपका डेडिकेशन भी यहाँ पर थोड़ा सा चाहिए। चलिए, हैव अ नाइस टाइम।